हलो फ्रेंड्स हमारी किसी फ्रेंड ने बोलाए कि अपकल समीकरंड से रिएकर्ट कुछ पढ़ाईए तो हम यह अपकल समीकरंड का टॉपिक ले रहते हैं अपकल समीकरंड अब हमें डिप्रेंशल रिक्वेशन के लिए एक समीकरंड वगत जो सुवतं तर चरूंड जो आस्रत भी हो सकते हैं स्वतन चर्व आस्रत कि अपकल गुणा की रूप में परिवास्त होगा तो इसको अपकल समीकन कहते हैं जैसे कि हमें पास कोई समीकन ले लेते हैं बाइव एक्स डी वाय एक्स बेश। बराबर ब्रकुशन है। यह इ gi y के रैस्पेक्ट में आश्रत है। अब आते हैं डिफ्रेंसल उक्वेशन के जो फॉर्म होते हैं वो कितनी प्रकार के होते है डिफ्रेंसल उक्वेशन डिफ्रेंसल उक्वेशन दो प्रकार के होते है डिफ्रेंसल उक्वेशन जो फश्ट होते है वो ओर्डिनरी डिफ्रेंसल उक्वेशन ओर्डिनरी ordinary differential equation and second होती है वो होती है partial differential equation अब यह ordinary differential equation का हम जहाँ जहाँ जो इस differential equation पढ़ेंगे वो है वो differential equation पढ़ने के लिए हमें इसमें अपने चर होँगे नहीं एक चर आशी होगा एक चर तो तुअ मतलब पार्शल डिपेंडेंट होती है यह इनदीपेंडेंट होती है पार्शल डिपेंडेंट होती है वाक्सल इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें किवल एक ही चर स्वतंत्र है एक ही स्वतंत्र के साफ पर अपकरन होता है जैसे dy upon dh निकालते हैं तो हम जिसमें y के अलाबा जो भी अगर z आ रहा है एक कोई भी a b c d कुछ भी आ रहा है जए y के अलाबा जो भी आ रहा है वह हम सब तो पॉंस्टेंट लेकिस लेंगे और जब कि पार्सल डिफ्रेंशल उक्वेशन में ऐसा नहीं होता है अगर जैसे dy upon dx उसो लिखती है नहीं उसो लिखती है यानि कि अगर इसमें z भी कहीं y बराबर ये आ जाता है x, y, z कुछ आ जाता है या y बराबर z आ जाता है जब इसस डिफ्रेंशल उक्वेशन x के रिस्पेक में करते हैं तो डेल y upon del x एम डेल z upon del y डेल x जब कि अगर हम यहीं ordinary differential equation में इसको कर रहे होते हैं तो इसको dy upon dx निकाल देते हैं और इसको constant मानके इसको 0 कर देते हैं यह फरक होता है ordinary differential equation और partial differential equation अब आता है पार्शल डिफ्रेंशल उक्वेशन में कुछ डेफिनिशन जिन में आता है order and degree order and degree of a partial differential equation partial ordinary differential equation of a differential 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 equation अब हम सबसे पहले जाता है order and degree अब order कितने order का है मतलब कि order के लिए हम सबसे चेक करते है equation में कि वो dy upon dx लिखा हुआ है तो एक order one order का है d square y upon dx square लिखा हुआ है two order का है d q upon dx square लिखा हुआ है x q लिखा हुआ है 3 order का है मतलब जो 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 सबसे बड़ा होता है वो उतने order का होता है अब जरूर नहीं है अगर जैसे कहीं equation वाजा है d q upon y dx q plus d square y upon dx square equal to zero अगर इससे पूछे हम यह कितने order का है तो कहीं लोग यह कहींगे नहीं इसमें 2 भी आ रहा है 3 भी आ रहा है हम क्या करें जो भी जैदा होगा ज्यादा वो इतने order का difference equation होगा अब हम आते है इसके degree पे degree क्या होती है अब degree के लिए हम simply देखते हैं जो भी highest order का होता है उसकी घात है highest order जो भी होता है अब हम कुछ example लेते हैं जो मैं हम देखते हैं order and degree निकालते हैं ले लिए हमने जो कि difference equation ले लिए d square y upon dx square plus x dy upon dx cube बराबर sin x यह ले लिए हमने अब इसमें हमने देखना है इसमें order क्या है और degree क्या है सबसे पहले order देखते हैं order देखने के लिए सबसे ज़्यादा बार difference equation से कितनी बार हुआ है दो बार हुआ है तो इसका order क्या हो गया बराबर 2 अब देखते हैं इसकी degree degree यहां पर इसकी 3 x का मतलब यह है 3 degree का हो गया degree हम उसके देखते है जिसका order highest order रवाल टर्म हो highest order रवाल टर्म यह है d square y upon dx square तो इसका degree क्या है इसकी 1 तो यह equation ते अपने पास है order 2 हम degree 1 की equation है अब कहीं बार दूसर देखते हैं यह को लाजाता है जैसे यह दिया d square y upon dx square plus 5 dy upon dx plus sumaclon of y of dx वरावर x q यह दिया हुआ है अब हम इसका order निकालने के लिए हम देखते हैं क्या कर सकते हैं हम इसका order क्योंकि है sumaclon का sign है तो हम इसका order सीधा नहीं दे सकते हैं अगर जैसे को बटे में संक्या हो जैसे अगर इसके dy upon dx होता तो हमसे सीधा नहीं देते हैं उसको गुणा कर लेते हैं अब इसमें हम यह करते हैं सबसे पर इंट्रीटर करते हैं दोन तरफ तो यह हो जादा d q y upon dx cube plus 5 d square y upon dx square plus अब इसका जो हम करेंगे तो यह समा के लिए नट जाया क्योंकि इस पर वो नहीं दे रही इस limit नहीं दे रही हम सीधे हटा सकते हैं इसको और यह जाता y equal to 3 x square अब हम देखते हैं इसका order order कितने order का है अब यहां से यह देखते हैं अब डिगरी देखते हैं डिगरी हम इसी की डिगरी देखते हैं वह है दो तो टू order 3 डिगरी का अब पास समय के लिए हम अब तक पड़ चुके हैं linear differential equation of second order जो कि इसका standard form होता है d square y upon dx square plus p dy upon dx plus qy equal to r यह होता है जिसमें अगर हम इसको solve करने की तरीके में पड़ाथा जो हमने प्राणी बीडियो थी उसमें यह पड़ाथा अगर जैसे y बरावर u b एक solution है y बरावर u b एक solution है और अगर इसमें से इस यह गयाता है मानने लो u गयाता है u बरावर u बरावर e की पावर x होगा तो बन प्लस P प्लस Q इक्वकल टुचीरो कोज़़ अग़र माइनस P फ्लस Q इक्वकल टुचीरो है तो इस condition में अपने पास he यू बेडर एक्ति की पावर माईनासे होगा अगर एम इसकोट minutes P emissions. Q 00. तो बैshe特別 माईनस हो शुल अब्ले यू वरावर तो यह बेखायर एससाहं मतलब की यूवराबर एक्सक्वार एक्सक्वार घू है तो यू बॉलाबर हम एक्सक्वार मान सकते है मतलब की यह दोनों स्वारी कर रहोंगे दोनों सोल्यूशन होंगे सोल्यूशन दुनों को मल्टिप्लाई होगा टोटल सोल्यूशन होगा अगर जैसे M कुष्टक M-1 प्लस P M X एक्वल टू क्यू सोल्यूशन है तो यहां पर यू बराबर हम से एक्वल लग से और वी बराबर गयाद करते हैं जर जो हमने कल पड़ेते हैं तो कि यह पुरानी वीडियों पड़ेते हैं आपको इस पुरानी आप लिंक डिस्क्रप्शन में मिल जाएगी आज हम Stewora पढ़ना आज को परना है वहाँ प्रिभा को उठाना मतलब कि अपर सोलुशन करते हैं तो उसमें कई बार प्रिभा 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 का ऊटा एं या पर इसको कहे सकते हैं डिमुव दा फस् सामान रूप में कैसे बदलेंगे यह सभी मेधर से समाज आता हैं अब अपने पास इतको समझने के लिए अपने पास स्टेंडर्ड फॉर्म होती है वह होती है कि d2y upon dx square कि प्लस P dy upon dx plus Qy equal to r यह अपने पास त्रथ पॉर्म होती है प्रेंट ये अपने पास इस्टेंडर होता है अब इसका हमने पूर्ण हल ग्याद करना होता है यह कब ग्याद कहा जा सकता है इसको ग्याद करने के लिए माना कि हमने मान लेते हैं यह वराबर यूवी इस कम्प्लिट सॉलुशन यह हमने मान लिया इसमें कि यूवी कम्प्लिट सॉलुशन इसका तो अब इससे क्या जाएगा अपने पास ने इसका यह यह बिह एकोiben़ किस्वेश्ट द сюжफ्वेश्ट करणे पिएप्यसे कर दीस का इसकंब एकोई में इकोईशन फ़िए एकोन तू and d square u upon dx square equal to यहार आता अपने पास v d square v u u d square v upon dx square plus dv upon dx du upon dx plus v d square u upon dx square and friends du upon dx को छोड़के dv upon dx वीका करेंगे तो dv upon dx से जाएगो जो कि यह ही आएगा इसलिए इसको हम 2 बार लग देते हैं 2 यह आगया अब यह जो अपने पास यह को दो और तीन एक क्वेशन आई हैं plus v d square u upon dx square plus p u dv upon dx plus v du upon dx plus qy equal to r अब यह वराबर u v sorry y वराबर u v equal to r यह आगया अपने पास कि क्यू यू वी है यह equal to r आगया है अब हम इसमें से देखते हैं इसमें हम इसको इस्ता लिख सकते हैं u d square v upon dx square plus u dv upon dx यह common ले लिया हमने तो यहां से और यहां से तो यह आगया p plus 2 upon u यहां से 2, 2 तो है u common लिया तो u का नीचे डिवाइड करना पड़ेगा 2 upon u dv upon dx plus v d square u upon dx square plus p du upon dx plus q u equal to r यहां गया क्योंकि b को में लेदर q u b यहां गया अपने पास यह आ गया है condition अब हमें इसमें से प्रितम पर में से dv upon dx का ब्लोपन करना हैं तो ऐसा करने के लिए हम u का चैन इस परकार करेंगे मतलब हम dv upon dx का इसको उटाना है तो इसके लिए हम इसके u का चैन इस परकार करेंगे कि यह आजाए अपने पास p plus 2 upon u dv upon dx equal to 0 आजाए यहां आने पर यह अगर 0 आजाएगा अने पास तो यह इसमें से 0 हट जाएगा तो यह अगर 0 आजाए इसमें से तो इसको हम लिख सकते हैं दी यू सोरी सोरी डी यू है डी यू यह यह आजाएगा अपने पास है पी अपन टू पी अपन टू टू का डिवाड कर दिया है dx equal to minus 1 upon u of du यह आजाए अपने पास तो यह आजाए अपने पास इसका हम इंटिग्रेशन करते हैं अब इसका इंटिग्रेशन करने के लिए हम क्या करते हैं यह तो आजाएगा अपने पास minus log u इसका integration equal to इसका पी अटी अलग अलगा पर लिए पी हाव का है एक्स काई फ़लन है तो यह आजाएगा पी पी बाइटू डी एक्स अब इस माइनस को में दे जाते हैं इसको प्लस कर देते हैं इस माइनस कर दिया यह ले गए हम माइनस को इदर तो आपने पास यू वराबर आगया माइनस बन बाइटू माइनस बन बाइटू इंटिग्रेशन पी ओफ डी एक्स यह आगया अपने पास यू बराबर इसको एक्क्वेशन नंबर चार दे देते हैं लूडेशन यह लाए उपने पास अब समीकंड से इससे नहीं यह तो जीरो कर दिया प्रूपर बचाह इसमें इसमें बने माइन बचाह वह बचाहए ऐज्यों दी स्क्ट्राइए रिवन डी एच स्क्ट्राइए स्क्क्राइर प्लस यह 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 और अपने अचीनि लगा नीचे जाए अपने पास्ट दी स्क्क्राइए अपने प्लस में प्लस के Kiodeievous एक्वल टू आर ये बच्चा है अपने पास अब इसको सोलिशन करने के लिए सबसे पहले इसको यू से डिवाइड कर देते हैं तो डी स्क्वार यू अपॉन डी एक्स स्क्वार प्लस वी अपॉन यू डी स्क्वार यू अपॉन डी एक्स स्क्वार प्लस डी यू अपॉन डी एक्स प्लस क्यू व्यू एक्वल टू आर अपॉन यू यह आगया अपने पास बस अपने पश्यायां पर अ पॉप्लिए अपने पास यहां पर की अज़रा देगा यहां से इससे अगर हम करें तो यहां पर यहां पर दिएक्स ब्रावर लिख सकते हैं तो यहां पर अपने 2 u minus p u upon 2 लिख सकते हैं इसको यह तो यहां पर d u upon dx की यहां पर value लोग देंगे हम इसकी तो यहां आएगा अपने पास d square u upon dx square equal to इदर ले गए हम r minus u upon u minus u upon v तो ही d square u upon dx square plus p यह value हमने यहां रख दी minus p by 2 minus p by 2 u यह value रख दी हमने plus q u यह आ गया अपने पास अब हम इसको और solve करते हैं तो यह पने पास आजाता है r upon u minus u upon v d square u upon dx square को का लिक सक्टम इसको का लिक सक्टम dp upon dx माइनस यह p square upon 2 u plus q u यह आ गया अपने पास इसको हम question number 5 देते हैं इस question को और हम अब निकालते हैं जब के अपने पास minus p बराबर du upon dx बराबर क्या था minus p upon 2 u तो d square u upon dx square बराबर क्या जाएगा अपने पास और इसको अब निकालते हैं dp upon dx बराबर क्या जाएगा यह आजाएगा अपने पास minus py2 को छोड़के du upon dx minus y2 dp upon dx यह आगा अपने पास तो इसकी value हम यहां पर इसमें रख सकते हैं इसकी value यहां v है यहां d square v है तो यहां रहेगा डी डी square v d square v upon dx square अब यहां यहीं पर रख रहे हैं इस value यहां पर रख रहे हैं इस equation में plus u upon v dot अब d square v upon dx square की value रख नहीं है हमें तो d square v upon dx square की value यहां से रख सकते हैं minus p यहां minus p upon 2 du upon dx minus u upon 2 dp upon dx यह आगा अपने पास minus minus p square u upon 2 minus p square इसका multiply रख रहे हैं u plus q u equal to r upon u अब यहां पर हम du upon dx value रख सकते हैं du upon dx की value जो अपने पास थी वह अपने पास minus py2 u तो इस रखने पर याद आगा है हमने पास d square v upon dx square plus u upon v p p square upon 2 क्योंकि minus minus u dp upon dx minus p square u upon 2 plus q u equal to r upon u यह आगा अपने पास तो यह अपने पी माइनस और प्लस कर जाएगा अपने पास अब हम b का अंदर multiply कर देंगे और फिर समय हाई यह गलती कि यह यह अपने पास वी अपन यू था तो यह वी अपन यू ही रहेगा वी अपन यू वी अपन यू वी अपन यू वी अपन यू और यह भी वी अपन यू यू यह रहेगा अब खेंसम यू का अंदर multiply करेंगे तो यह आगा अपने पास d square v upon dx x square plus v u का अंदर multiply करेंगे तो u से u का अंदर multiply क्या है बन अपन u का तो यह बन अपन u बन रह जाएगा यह तो कट गया है इसमें से यह रहेगा minus 1 upon 2 dp upon dx plus q यह रह गया यह रह गया equal to r upon u यह है अपने पास यह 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 रह गया d square b upon dx square plus v upon u यह रह जाएगा अपने पास यह यहां से यह कटेगा नहीं पूरतर से इसमें रह जाएगा यह यह 1y4 minus 1y2 minus 1y4 p square u यह रह गया minus u by 2 dp upon dx q u equal to q r upon u यह रह गया अपने पास अब अपने इसमें u का अंदर multiply कर दिया है तो u का अंदर multiply करने पर आएगा अपने पास d square v upon dx square plus v यह रह गया minus 1 upon 4p square minus dp upon dx plus q equal to r upon u यह हो गया अपने पास अपने यू यू बराबर हम क्या लिख सकते हैं यू बराबर हमें यह निका रहा था यू बराबर एक्सपॉंसेबर minus 1y2 e power px x-1y2 integration of px यह लिख सकते हैं तो हम यह value रख देंगे यह रह गया अपने पास d square v upon dx square sorry d square v upon dx x square plus v इसको rearrange कर लेते हैं q को हम आगे ले आते हैं q को आगे ले आए 4p square minus यह 2 रह गया थे नीचे बनवाई 2 dp upon dx यह आगे बनवाई इक्वल टू r एक्सपॉंसेब और यू अपने नीच से है तो उपर जाने पर negative sign positive में हो जाएगा क्योंकि यह यह negative में था यह उपर जाएगा तो positive में हो जाएगा एक्सपॉंसेब बनवाई 2 p of dx यह आ गया है इसको में और फॉर्म में लिखना चाहिए तो इसको लिख सकते हैं d square v upon dx square i dot v plus i dot v equal to s where i बराबर अपने पर q minus 1 by 4p square minus 1 by 2 dp upon dx and s बराबर r x upon 1 by 2p dx यह अपने पास x बराबर r upon u यह लिख सकते हैं अब यह आ जाएता है अपने पास तो हम इन सूत्रों के help से अपने जो भी question होते हैं आगे बोड़ा solve करेंगे इसके लिए हम कुछ example लेते हैं y x plus 4 x square minus 1 y equal to minus 3 e power x square dot sand sand 2 x मतलब यह है minus 3 e की power x square sand 2 x यह दिया हुआ है अपने जो standard form थी उससे compare करने पर अपने पास आजाता है यह से standard form अपने पास यह थी d square y upon dx square plus p dy upon dx plus qy equal to r इसे इसमें p qr की जो comparison करते हैं तो इसमें p वरावर आजाता है अपने पास minus 4 x q बरावर 4 x square minus 1 and r बरावर आजाता है r बरावर आजाता है r बरावर आजाता है अपने पास minus 3 e की power x square sand 2 x पहले हम पास पहले हमने पढ़े थे पिछली ग्लास में 1 plus p plus q u equal to 0 1 plus p p plus q x equal to 0 जो भी हमने conditions पढ़े थे उसके according solve हो जाता है तो यह अच्छी बात है अगर इस solve नहीं होता है तो उस condition में u निकालने के लिए u निकालते है वो अपने पास solution होता है y बरावर u v जहां पे हम u क्या होता है u होता है अपने पास formula unit के था उसमें u बरावर आयता अपने पास है x.7 minus 1y2 p.dx यह आयता अपने पास है तो यह आगा है x.7 minus 1y2 p क्या अपने पास minus 4x है minus 4x minus minus plus होता है 4x of dx यह इसका x square है integration पर x square यह दाएगा x square by 2 तो 2,2 फूर हो जाएगा यह दाएगा अपने पास e की पावर x square यह आगए अपने पास u बरावर आगए अपने पास अपने पास समीकर्ण का solution होता है होता है d square v upon dx square मान लेत मान लेते हैं y बरावर u v है तब हमने जो निकाला था वो निकाला था हमने इस फूर्म से condition निखा लेते वो निकाला थे d square v upon dx square plus iv equal to s जहां पर हमने i निकाला था वो था अपने पास q minus 1y 4 p square minus 1y 2 dp upon dx यह निकाला था हमने तो अब इससे यह निकाल दिया q क्या था q क्या है q4 q 4x square minus 1 4x square minus 1 minus 1y 4 p square क्या है p यह रहा तो इससे square हो जाएगा अपने पास 16x square यह आगा अपने पास minus 1y 2 dp upon dx तो dp upon dx मतलब इसका हमने integration करना है minus minus press हो जाएगा और dp upon to dx तो यह 4 हो जाएगा constant तो इस condition में इसको हम solve करते हैं तो यह तब 4x square minus 1 minus यह आगा अपने पास 4x square plus 2 equal to 1 आ गया यह है आई बराबर अपने पास बना चुका है विसमें आई बराबर बन यह आ चुका है अपने पास अपने पास आप यह पर आवर बना चुका है तो नकालते हैं s s बराबर क्या होता है s बराबर होता है r x possible of 1 y to p of dx x यह होता है तो यह आगया अपने पास r क्या है r अपने पास minus 3 यह रहा r minus 3 e की पावर x square send 2 x minus 3 e की पावर x square send 2 x यह है यह x पुन से बना बाए 2 p क्या था अपने पास p है minus 4 x यह आगया minus 4 x integration of minus 4 x dx यह आगया तो यह आगया 3 e की पावर x square send 2 x e की पावर minus x square क्योंकि इसका integration करेंगे तो यह पने पास minus x square यह रहागा x possible का मतलब e ही होता है e की पावर x square यह आगया अपने पास e की पावर x square यह 0 हो जाए इसका multiply करेंगे पर तो यह हो जाएगा माइनस 3 send 2 x यह आगया तो अब इस condition में पास solution आगया था वह इसका according लिखना है वह इसका according लिखना है plus iv i barbv1 v equal to minus 3 send 2 x अब फ्रेंट्स आपने सबसे पहले पढ़ी थी यह अचरा गुदांको बाली रहके दरकस्ता करने पर लाद चुक्छी है अब इसको में यह क्या लिख सकते हैं d2 plus 1 v equal to minus 3 and 2x अब इसको solution करने के लिए सबसे पहले मैं इसका cf निकालते हैं cf निकालने के लिए हमें साइक समीखंड की जरूत होती है जो साइक समीखंड होता है वो होता है अपने पास m2 plus 1 d की जगे m रगतो तो m बराबर आगा है plus minus i उटा अब दो cf क्या आगा है अपने पास cf आगया है c1 cos x plus c2 sin x यह आगा है पने पास cf अब पी निकालते हैं पी आई क्या होता है अपने पास हमने पहले पढ़ चुके है बन अपन fd और qx ही होता है तो यह हो गया बन अपन fd क्या होगा है अपने पास सब्सक्राइब प्लस बन और qx-3 sin 2x अब यह पर इस पर माइनस इसको पर जिरू नहीं हो रहा तो हम चीदे अप्लाई कर देंगे इसको सब्सक्राइब तो माइनस 3 माइनस 4 प्लस 1 sin 2x एक्वल तो अगया सब्सक्राइब अपने पास है सी वन कोशेक्स प्लस सी टू सैन एक्स बदर सी एफ प्लस पी यह लिखते हैं तो सी एफ यह हो गया पिया हो गया प्लस सैन 2x और अपने पास यू बराबर क्या था है वो था अपने पास एक्वल एक्स स्क्वार यू बराबर हम यहां निकल चुके यू बराबर और इक पावर एक्सक्राइब और सोलशन क्या मंके लड़ते हैं या इटव्ट अपने पास शुलिशन आ गया सी वन कोशेक्स प्लस सी टू सान एक्स प्लस से साइन टू एक्स मल्टिप्लाई एक पावर एक्स स्क्वार यह आ गए अपने पाइस का सॉलिशन हेलो फ्रेंड्स आपका हमार चैनल में स्वागत है आज हम पढ़ेंगे लिनियर डिफेंशल एक्वेशन ऑप सेकंड नोडर मतलब कि दूतिया कोटी के रेकर अपकल सम्मी करना इसके एस्टेंडर फॉर्म होता है वह होता है दे स्क्वार वाइपन डी एक्स स्क्वार प्लस ativey upon mismos क्यू एक्विक्वा टू आर जहां पर सब्सक्राइब कोई नहीं हो ठाए ऐक्स व सकते मिया एक्स वाईएक्स फ्लन ओंगे या कोंस्टैंट्र तो अलब इसके लावा और कुछ नहीं को सकता अर्फ सम्पहले सब्सक्रुपढ़न बहुत पड़ते रो सकते हैं जिन्य डिफेंशल उक्वेशन वेन वन इंटेगरल और दा कॉंप्लिमेंटर फंक्षन इस नोन यानि कि रहके अपकर समिकंड का पूर्ण हल गयाद करना जबकि पूरक फलन का पूरक फलन में बिदमान एक समाके उन गयाद हो मतलब कि हमें सी एक सॉलुईशन उसमें गयाद होगा दूसरा में गयाद करना है उस तरह के अब एक हमें कैसे गयाद करना है एक गयाद करने के लिए हमें उसमें रेच्छन भी यूज करने होगी जैसे कि य बराबर एकस कब बन सकता है इसका सॉलुईशन य बराबर एकस कब बन सकता है हम ऐसे उसको सॉलुईशन करके द यह जीरो हो जाए अगर यह जीरो हो गए तो इस कंडिशन में y ब्राबर यह आर इसको सोलूशन आ जाएगा अब जैसे हम कुछ एप्रोर्टेंट रूल्स पढ़ते हैं जैसे की ब्राइबर आज सिये ब्राइबर e की पावर x होगा अगर बन प्लस प्लस q जो p और q x से फंक्शन होंगे या इसको स्टेट होंगे बन प्लस प्लस q उकल टूब 0 है तो ब्राइबर इकी पावर इसका solution होगा उस condition में y ब्राबर e की पावर x.b इसका solution लेके चलेंगे अब यदि बन माइनस p प्लस q इसका solution है तो y ब्राबर e की पावर minus x होगा अगर by m square plus pm plus q इसका solution है तो y ब्राबर e की पावर mx cf होगा अगर इसका solution है तो y ब्राबर x cf होगा by ब्राबर x square cf कब होगा अगर 2 plus 2p x plus q x square equal to 0 यह ब्राबर x c power m जी तर y ब्राबर x power m कब solution होगा यह m कुष्टक m plus m minus 1 m कुष्टक m minus 1 plus 2p m plus q x q equal to 0 यह condition जाए तो यह अपना cf होगा इस condition में ब्राबर x power m v v जो हमने ग्याद करना होगा उसे method पढ़ेंगे वो solution मान लेंगे अब इसको देखतें कैसे निकालते हैं अगर हमें हमारे पास एक इस तरह से ग्याद कर लेते हैं तो दूसरा कैसे निकालते है वो पढ़ते हैं अब चुक्कि बाई बराबर यू इसका पूरक फलन है पूरक फलन निकाला हैं तो यहां पे बाई बराबर यू लिख देंगे तो यह आ जाएगा डी स्क्वार यू अपॉन डी एक्स स्क्वार प्लस पी डी यू अपॉन डी एक्स प्लस क्यू क्यू यू इक्वल टू जी ओ यह आ जाएगा इसको हमा कुषिण नंबर टू दे देते हैं कुषिण नंबर टू अब हम मान लेते हैं माना वाई वराबर यू वी इसका तो कम्प्लीट सॉलिउशन है यह है वाई वराबर यू वी एजी complete solution यह माल लिया हमने यू अपने पास पहले से गयात होगा व अपने पास को गयात करना है यह करना है तो अब इस से हम सबसे पहले हम निकालते हैं दी बाइ अपॉन दी एक्स क्योंकि आपने पास एक क्वेस्टन है उसके लिए अगर तो इसको साटिस्पाइड करना चाहिए तो इसके लिए दी बाइपॉन दी एक्स प्लस वी दी आपॉन दी एक्स मतलब हमने पहले यू का डिपेंस्टन के वी को छोड़ कर इसके बाद V को छोड़का धिए U का differentiation कर दिया अब यह आगया अपने पास अब इसके बाद हम नकालते हैंÖ ती स्कुरय एपून टी एक्स स्कुरय वह निकालने के लिए टी स्कुरय आपून डी एक्स इसकुरय इसका ड इसका differentiation कर देते हैं हम इसका कर देते हैं, तो हमने U को छोड़ दिया D Sumdler , इस पर U का कर कर देंगे, तो Du V upon dx को छोड़ा में प्लस इस वार हमने V को छोड़ दिया तो V D square U upon dx square प्लस इस वार du upon dx को छोड़ दियो और डी एक्स du upon dx ये आ गया तो इसको मैं क्या लग लिख सकते हैं इसको मैं लिख सकते हैं यूदिए इप चल्स कूर गीजिकर्पों को अब उर्ट हैं ते इपने पास है equation number first यह d2y upon ds2 plus p dy upon dx plus qy equal to r इसमें रख देते हैं इसी value अब हम यह value रखते हैं तो यह value रखते हैं तो देखते हैं सबसे पहले हम d2y upon dx2 की value रखते हैं तो यह आजाता है अपने पास u d2u upon dx2 यहां पर हम लिख लेते हैं इसको हम equation number 3 देते हैं इन दोनों कम्बाइंड करके put value of 3 in 1 यह कर दिया हमने तो हमने value रख दी तो यह आगए अपने पास u d2u upon dx2 u d2 v upon dx2 plus 2 dv upon dx.du upon dx plus v यहां यू है यह u d2u upon dx2 v d2u upon dx2 यह आगया value plus plus इसमें क्या अपने पास p dy upon dx value यहां से रख देते हैं तो यहां से रखने पर वो आ गया अपने पास यू dv upon dx plus v du upon dx plus q अब हमने यहां पर क्या माना था वाई बराबर यू भी तो यू भी एक्वल टू और यह आगया अपने पास यह आगया अब इसको हम आगे solve करते हैं अब ही आगया इसके पास हमें आगे solve करते हैं तो इसको लिख सकते हैं u d square v upon dx square plus dv upon dx dv upon dx sorry dv square v upon dx square dv upon dx तो अंदर आगया इसके पास यहां से में comment लिया है 2 du upon dx और यहां से हमने dv upon dx कोमन ले लिया तो प्लस p u यहां प्लस अब यहां पे v कोमन ले लिया हमने तो यह आगया है d square u upon dx square plus v कोमन ले लिया p du upon dx x plus q of u equal to r यह आगया अपने पास यह आगया तो अपने पास यह क्या होगा d square u upon equation number first यह इसे जीरो हो जाएगा मतलब q u इस तरह से यह q dot u आया हमने q इसमें v कोमन ले आया तो q dot u आया है अपने पास यह 0 हो जाएगा अपने पास यह 0 हो गया तो अपने पास जो बच गया वह अपने पास यू d square v upon dx square plus dv upon dx to du upon dx plus pu equal to r यह बच गया अपने पास जब यह बच गया अपने पास तो हम इसको और हम लिखना चाहे तो यह लिख सकते हैं u कर डवाइड कर दिया d square v upon dx square plus dv upon dx u कर डवाइड कर तो 2 upon u du upon dx plus p equal to r upon u यह आ गया equation number 4 देदो इसको equation number हमने 3 देदी अजमान ले लो यह हो गया अब हम लिख देते हैं dv upon dx प्रावरम कोई p मान लेते हैं क्योंकि dv upon dx प्रावर हम p मान लेंगे कोई small p मान आ हमने d square v upon d तो यह आगा अपने पास small p let dv upon dx प्रावर कोई small p मान लेंगे मान लेंगे small p तो यह आगा अपने पास d square v upon dp upon dx plus यह आगा अपने पास अपने पास अब जब यह आगा अपने पास तो इसको हम आगे करते हैं यह आपने पास dp upon dx plus यह आपने पास किस फोर्म आ गया आपने पास यह देखते हैं इसको dp upon dx dot अभी small p यहाँ पर capital p कपन से नहीं यहाँ पर समाकलन p plus 2u du upon dx dx यह इसको हम और लिख सकते हैं xp समाकलन of p dx plus 2u upon du यह आगया तो इसको लिख सकते हैं xp सेवल p dx plus 2 log u तो यह आगया यह पराबर u square e की पाबर p dot dx यह इसको हम equation number 5 दिया है अब इसमें हम देशे इसमें इसमें यहाँ पर equation number 5 का यूज करें semi card 5 का हल होगा अब इसको हल निकालने के लिए वो कर यह इसको solution कब होगा अब solution होगा यह हमारे पास यह आई यह पाच चुका है अब इसका solution निकालते हैं तो solution होता है अपने पास small p u square e की power p of dx equal to r upon u dot u square e की power p of dx plus c1 यह इसका solution होता है यह इसको हम लिख सकते हैं p बराबर 1 upon u square e की power minus r u dot p dx integration of integration of इसे u से यह कीव बच गए ru e की power p dx of dx plus c1 upon u square e की power minus iota p of dx equation number 6 देदी हमने इसको अब हम इसमें p बराबर dv upon dx रख लें क्योंकि p बराबर अपने पास dv upon dx था तो वह हो c1 upon u square e की power minus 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 iota p dx अब हम इसको solve करें तो इसको solve करने पर अपने पास तो v वराबर आता है v वराबर इसको solve करने पे अपने पास solution आता है वह आता है small इसको solve करने पर आएगा क्योंकि हम जैसे dv upon dx equal to p है तो यह v बराबर अपने पर यही तो आया बराबर प्लस ds कोई भी कॉंस्निट हो और c2 हो आगया अब हम बराबर यह इस method से हम इसके solution निकाल सकते हैं अब हम इसके कुछ example लेंगे उससे पहले हम देखेंगे कि निरेशन बेदी द्वारा solution के इससे निकालते हैं मतलब to find the integrate देखते हैं सबसे इससे पहले इसके लिए हमार पास जो equation को हम जो equation को इसमें आरवरा पर जीरो माल लेते हैं d square y upon dx square plus p dy upon dx plus qy equal to 0 अब हमने जो e की पावर mx वाला solution निकाला जैसे हम y बराबर e की पावर mx लेके चले तो y बराबर वह हमने निकाला था इसमें by बराबर mx लेके देते हैं m square e की पावर mx plus p e की पावर mx dot m plus q e की पावर mx तो m square plus p mp plus q e की पावर mx equal to 0 यह 0 होगा नहीं तो हमने यह ही तो लिया था m square plus p m plus q equal to 0 हमने इस condition में यह निकाला था ऐसे ही बागी की जो भी हमने फोर्मूले थे वह निकाला लेते हैं by boraबर x, x boraबर हमने solve किया था, by boraबर x square solve किया था और जो से बने पास से solution आया थे, वह यह आया थे इसे निकालेते हैं हम कुछ solution निकालते हैं इन वेसे इसे जवे में में हाब कैसे सब्सक्राइब जीए में हमें एकमाला बनेंपराइब this यो दक आ पूछा गया है इस तरह कई भाए question पूछा गया है, यह हम example लेते हैं, यह example लेने के लिए हम solve करते हैं, solution के लिए हम सबसे पहले देखते हैं, जो d square y upon dx square है, इसका जो multiply में, इसका जो multiplication हो रहा है, वो 1 होना चाहिए, तो इसके लिए हम दोनों तब x square भाग देते हैं, d square y upon dx square, minus x square भाग दिया plus 1 upon x plus 2 upon x square, y equal to x e की पावर x ही आ गया, अब यहाँ, p बराबर क्या अपने पास, p बराबर आ गया अपने पास, minus 1 plus 2 upon x, and q बराबर क्या आ गया, 1 upon x plus 2 upon x square, अब यह हम दे सकते हैं, p plus q, इसमें अगर x multiply करते हैं, तो यह ही आ जाते हैं, तो यह आ गया, अपने पास, 1 plus, p plus qx equal to 0, यह condition satisfy हो रही है, अपने पास, p plus qx बराबर 0, तो इसका जो एक solution होगा, वो होगा, अपने पास, by बराबर x, so, cf इसका होगा, cf होगा, by बराबर x, यह होगा, अब हम मान लेते हैं, let, by बराबर vx, as a complete solution, यह मान लिया, हमने, by बराबर vx solution मान लिया, तो हमारे पास, अब हमें क्यात करना है, इसका य, y की value गयाद के लिए, v की value क्या है, अब v की value जो आएगी, उसको हम बाद में, इसमें रख देंगा, य बराबर vx, जो v आएगी, v into x होगा, वो उसका solution हो जाएगा, अब जैसे यहाँ पे, इसके लिए हमें क्या जरूरी है, d square y upon dx square जरूरी है, dy upon dx जरूरी है, तो dy upon dx निकालते हैं, तो हो आजाता है, अपने पास v, क्योंकि x का तो बनी आजाएगा, plus x को छोड़के, dv upon dx, यह question number इसको first देते हैं, इसको हम 2 देते हैं, इसको 3, इसको 4, अब d square y upon dx square निकाला, तो यह आगा है, अपने पास, dv upon dx, plus x को छोड़के, d square v upon dx square, और इसको इसको इस पार हमने, dv upon dx को छोड़ दिया, तो x का तो वही बना जाएगा, यह मैंनों, dv upon dx आएगा, उसको यहां रख दिया, 2dv upon dx, plus x d square v upon dx square, अब यह मान हम equation number first में रख देते हैं, एक, दो और यह तीन मान, 3, 4, 5, यह 5, put 3, 4, and 5 in equation first, यह क्या हमने, put 3, 4, 5 in equation first, तो यह रखने पर अपने पास आगया, यह रखा, तो यह देगा अपने पास, x d square v upon dx square, plus 2dv upon dx, minus 1 plus 2 upon x, v plus x dv upon dx, plus, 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 यह क्या बना बना, upon x, plus, 2 upon x square, और यह रखाता अपने पास, vx, equal to r, यह अपने पास आगया, जब यह आगया अपने पास, तो हम इससे आगर solution करते हैं, इसको हम solve करते हैं, तो यह तो रहेगा, x d square v upon dx square, plus 2dv upon dx, इसका v का अंदर multiply किया, तो minus v plus 2v upon x, इस बार इसका multiply किया, हमने, यह minus sin आएगा, minus, x dv upon dx, plus, minus, sorry, minus, 2 upon x, dot x, dv upon dx, plus, इसका अंदर multiply किया, तो यह आगया v, यह x x कर जाएगा, plus, 2 upon x, v, equal to r, अब हम देते हैं, क्या क्या कट सकते हैं, यह 2 upon x, v minus 2v upon x, यह कट गया, v से v कट गया, तो अपने पास यह बचा क्या, यह 2x से x कट गया, तो 2dv upon dx बच गया, यह बच गया, यह अपने पास minus 2dv upon dx और 2dv upon dx यह कट गया, तो अपने पास बच गया, x d square v upon dx square, minus x dv upon dx equal to r यह बच गया अपने पास अब हमने x के इस में divide कर दिया तो x के divide करने पास पर अपने पास क्या जाता है d square v upon dx square minus x dv upon x कर दिया और r बराबर क्या था अपने पास यह r लिखा है हमने r बराबर था अपने पास r बराबर x e की पाबर x यह अपने पास तो r बराबर x e की पाबर x लिखा है हमने यहाँ पर x e की पाबर x चाहिए तो इसके divide किया तो यह आगए e की पाबर x यह होगए अपने पास अब हमने मान लिया let dv upon dx बराबर p मान लिया हमने तो यह अपने पास आगया d square v upon dx square बराबर आगया dp upon dx तो यह आगया अपने पास dp upon dx minus minus p equal to e की पाबर x यह आगया अपने पास अब इसका हम if निकालते हैं क्योंकि यह गदवला है तो इसका हम if निकालते हैं if आता है e की पाबर sumacron of p dx तो यहाँ पर p क्या है यहाँ पर मतलब वो एक सी फॉर्म में होता तो हम यहाँ पर इसका constant क्या अब हो है e की पाबर minus 1 minus 1 of dx बराबर e की पाबर minus x यह आगया इसका cf अब if आगया इसका यह आइएफ अब इसका हम निकालते हैं solution तो p solution होता है p e की पाबर minus x जोगी अपने आइएफ होता है मतलब जो solution होता है तो प a i f बराबर kसमा क्रीव क्यों बराबर बराबर होता है समा क्रीव क्या है आपने पास e की पावर x equals e की पावर minus x दो तो यह आगया आपने पास p e की पावर minus x equal to, यह तो बन हो जाएगा, तो ये x plus 7 और यग यागए P बराबर, एकस e की पावर x plus 7 e की पावर x पर पी बराबर क्या है, P बराबर माना है होपके, तहत बराब बिक, तह हम आए, P, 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 P. याँ माना है हमने, याँ माना है, dv upon dx परावर p माना है तो यह आगे अपने पास dv upon dx बराबर आगे अपने पास x e की पावर x plus c1 e की पावर x v बराबर हम integration कर देते हैं integration x e की पावर x plus c1 e की पावर x x e की पावर x का क्या होता x minus 1 e की पावर x plus c1 e की पावर x plus c2 है वह सोल्यूशन देना होता है वो हमने इस फोर्म में देना होता है तो solution देना होता, वो हमें देना होता है अपने पास, y बराबर श्रुम में हमें solution माना था, वो माना था हमने vx, y बराबर vx, ये हमें solution माना था, y बराबर vx, तो y बराबर vx से solution देना होता हमें, V बराबर अपने पास यह आ चुका है X-1 X-1 E की पावर X प्लस C1 E की पावर X प्लस C2 और V इन्टू X यह अपने पास जो solution है यह आ गया इसको हम और भी हम solution जैसे X का अंदर multiply कर दें इसे कर सकते हैं लेकिर हमें इसे कंडिक जरुत नहीं है हम यही पर इसका आँ सब छोड़ देते हैं अब यह हम next example लेते हैं यह example पूछा है राइस्तान इंविश्टी इन तीन में पूछा है 12 पूछा है 13 में पूछा हो क्यू बराबर क्या है माइनस बन प्लस कोटेक्स यह है अब यहां पर देखते हैं बन प्लस पी प्लस क्यू इकूल टू जीरू हो रहा है इन पास माइनस कोटेक्स क्यू क्या है क्यू क्यू प्लस कोटेक्स एकल टू जीरू हो रहा है यह condition कब positivo होती है सब्थके का बन प्लस क्यू बन प्लस कीव चूड कब होता है जब cf बराबर ने पास y बराबर e की पावर x हूँ ये हूँ तब ये होता है तो हमने मान लिया इसके cf आगा आपने पास है y बराबर v e की पावर x इस complete solution ये हमने मान लिया है इस complete solution है तो हम इसके लिए सबसे पहले dy are dx निकालेंगे dy upon dx निकाला तो यह आगा अपने पास v e की पावर x plus e की पावर x dv upon dx d square y upon dx निकाला तो यह आगा अपने पास v e की पावर x plus e की पावर x d square v upon dx square प्लस एकी पावर एकस डी वी अपॉन डी एकस तू क्योंकि यह वार हमने इसको छोड़के इसका क्या तब भी तब भी आए गए गए वार एकस डी वी अपून डी एकस और इस तरह से दो बार आ जाए गए यह आगया अपने पास तो अभी एक क्वेशन नंबर फैस्ट में आपके देख देखेस जो गिवन फैसन में इसका सॉलुसन डख देते हैं तो यह रखने पर अपने पास रहता है we of ee की पावर x plus e ती स्क्वरờ d एपॉन dx स्क्वर प्लस 2e की पावर साथ dv एपॉन dx मइनस कॉट x dyपॉन dx मैंनेs कॉट माइनस कोट एक्स नहीं कोट माइनस कोट एक्स दी बाइ अपॉन दी एक्स यह अपने पास VE की पावर X प्लस E की पावर X DV अपॉन DX यह आ गया प्लस माइनस बन माइनस कोट एक्स यह वर वरावर क्या अपने पास e4 x अपने hairs x a इसमें से इसम इसके एहां से ले सकते हैं के इसे आपने पास जाएगा तो यह कटने बाद अपने पास Kreuz plus d square v upon dx square plus 2 dv upon dx minus cot x dot v plus 1 power x गया तो minus और minus का अंदर multiply minus cot x dv upon dx minus v e की power x minus minus plus हो जाएगा यह गर cot x v e की power x तो पहले ही गया अपने पास से common लेके cot x b e की power cot x आ गया यह आगया अपने पास अब देखते हैं इसमें क्या क्या कट जाता है इसमें से कट जाता है अपने पास v से v गया v cortex से v cortex गया तो अपने पास बचाया वह बचाया d square v upon dx square plus 2 minus cot x 2 minus cot x dv upon dx यह equal to sin x था equal to sin x यह बचाया अपने पास अब इसको इसके लिए सबसे पहले solution करने के लिए कुछ d by upon dx बरावर कुछ मान लेते हैं जैसे dv upon dx बरावर p मान लिया हमने अब हम आइएफ निकालते हैं इसका आइएफ निकालते हैं तो वह आजाता है आइएफ वाजाता है इंटेग्रेशन ओफ यह की पावर two minus cortex of dx तो यह आगए अपने पास e की पावर two x अब minus cortex integration क्या होता है log sin x log sin x यह हो जाता है तो इसको हम और क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हम e की पावर two x dot यह इसको हम लिख सकते हैं बन अपन sin x यह आ गया क्योंकि यह log sin inverse में पहुँच जाएगा इसे यह कट जाएगा इसको इसको तरश कर सकते हैं e की पावर two x dot e की पावर log बन अपन sin x यह लिख सकते हैं तो यह इसके इससी इक पैस बन अपन एकस आजाएगा आप आपने पास यह आ गया अब P क्या है, P तो अपने पार I F है, E की पावर 2X dot sin X equal to I F E की पावर 2X sin X, और Q X क्या है, sin X, तो यह sin X, sin X, sin X गया, यह E की पावर 2X, यह आगया, प्लस C1, तो P वरा, P E की पावर 2X अपन, sin X equal to आगया अपने पास, 1 बाइ 2 E की पावर 2X, इंटेगरेशन करने पर यह यह आए, इसका, प्लस C1, यह आगया, तो P वरावर अपने पास आगया, sin X, इसका इदर multiply किया, sin X upon E की पावर माइनस 2X का, तो यह आगया, E की पावर माइनस 2X, तो यह sin 1 upon 2, sin X plus sin X dot E की पावर माइनस 2X, तो इसको इसको बरावर किया, db upon dx equal to 1 upon 2, sin X plus sin X E की पावर माइनस 2X, यह आगया, तो P वरावर किया गया, बन अपून 2, integration sin x plus sin x dot e की पावर minus 2x, ये आगया integration, तो एकने पास ये आगया, वी वराबर आगया, बन अपून 2, sin x का integration minus cos x, minus cos x plus integration of sin x dot e की पावर minus 2x, इसको हम equation number, कोई भी equation देते हैं, जिस 3 देते हैं, equation number 3, क्योंकि अपने पास इसका integration सिंपल इसी दे नहीं आता, तो इसका integration हमें निकालना पड़ेगा, इसका integration निकालने के लिए हम let i बराबर, let i बराबर मान लेते हैं, sin x, e की पावर minus 2x, ये निकल ले लिए हमने, अब हमने इसको solve करने के लिए first dot second rule लगा दिया, लगाएंगे first dot second rule लगाने के लिए हमने सबसे पहले, क्या क्या है, हमने sin x हो छोड़ दिया, sin x हो छोड़ दिया, तो sin x integration of e की पावर minus 2x का जाएगा अपने पास, minus 2, e की पावर minus 2x, minus, हमने इसको sin x हो छोड़ा तो यहां इसका differentiation हो जाएगा, cos x, यह हो जाएगा, और e की पावर minus 2x का तो minus 2, तो e की पावर minus 2x, पूर minus minus plus हो जाएगा, पूर 2, यह आ गया, equal to minus sin x by 2, e की पावर minus 2x plus, इस पार फिर से हमने 1.2 rule लगा दिया, तो इसमें cos x को छोड़ दिया, हमने cos x by 2 को छोड़ दिया, integration of e की पावर minus 2x, minus dy dx of cos x integration, e की पावर minus 2x of dx, यह लगा दिया, तो यह आ गया, आपने पास, minus sin x by 2, e की पावर minus 2x, minus, यह होगा यह बना पून 4, e की पावर minus 2x, cos x minus, यह बना पावर 2 तो है ही बाहर, minus minus plus होजाएगा, i plus बना पून 4, यह अपने पास, cos x का फिरसे integration होगा, sin होजाएगा, minus sin, sin x, e की पावर minus 2x, यह यह क्या अपने पास, i है, इस होगा, i लिख सकते हैं, integration में ही, तो यह आ गया, अपने पास, इस होगा दल ले आए, तो i plus 1 by 4i equal to 5 by 4i equal to minus sin x, e की पावर minus 2x upon 2, minus, बना पून 4, e की पावर minus 2x, cos x, यह आई बराबर आगे अपने पास, minus 2, बना पून 5, minus minus sin बावर ले आए, तो minus से बावर अजाएगा, minus, यह आजाएगा, plus में, sin x e की पावर minus 2x, 2 से multiply, plus e की पावर 2x, cos x, यह आगे है, अपने पास i बराबर आगे है, यह, अब हम इसके value इसमें रख देते हैं, इस equation में रख देते हैं, इसके solution आगे अपने पास, तो v बराबर आगे अपने पास, minus बना पून 2, cos x, minus बना पून 5, 2 sin x e की पावर minus 2x, just e की पावर minus 2x, cos x, यह आगे अपने पास, तो हमें इस solution जो होता है, u dot v होता है, y बराबर u dot v था अपने पास, और u बराबर क्या था, अपने पास, इस condition में e की पावर x था, तो e की पावर x का multiply कर दिया, y बराबर minus 1 by 2, minus सबसे बाहर ले लिया, cos x plus 1 upon 5, 2 sin x e की पावर minus 2x, plus e की पावर minus x, minus 2x, cos x dot e की पावर x, यह अपने पास इसका solution आ गए, dot multiply में यह आपर e की पावर, यह इसका solution आ गए अपने पास, इस तरह हम बहुत सारे questions solve कर सकते हैं, thank you. Hello friends, आपका हमारी चैनल में स्वागता है, हमने अपनी last video में जो पढ़ाता है, वह था है यह पत्तब कर समय करनों को solve कर से करते हैं, जो कुछ method थे, यह पत्तब कर समय करनों, semitonious differential equation, जिसकी form होती है, f1 dx plus f2 dy equal to phi t, g1 dx, g2 dy equal to psi t, जहाँ f1, f2, g1, g2, t के function से, phi t and psi t t के फ़लन है, x, y कोई dependent variable है, t independent variable है, इनका जो पहले method था है symbolic method, symbolic method में हमने यह निकालाता है, यह यह बराबर solution होता है, y बराबर होता है, 1 upon f1 d, g1 d, f2 d, g2 d, यह इसका mode होता है, और इदर दूसरा matrix होता है, f1 d1, f1 d, phi t, g1 d, psi t, जहां पर solution के लिए, हमारे पास necessary condition थी, f1 d, g1 d, g1 d, f1 d, g1 d, f2 d, g2 d, equal not 0, और इसी तरह हमने x बराबर निकाला था, वो था, minus 1 upon f1 d, g1 d, f2 d, g2 d, और दूसरा matrix के साथ, इसके matrix से multiplication test में, g2 d, phi t, g2 d, psi t, और यहां पर भी necessary condition यह थी, कि यह equal not 0 होता है, अगर यह 0 हो गया, तो यह infinity हो जाएगा, आपने पास solution नहीं होगा, और दूसरा method अपने पास वो था, differentiation method, differentiation method में कहता है, जैसे हमारे पास, 2 equation due होगी, उसमें x भी होगा, y भी होगा, dy upon dt होगा, dx upon dt होगा, उसमें हम क्या करेते हैं, कहीं हमारे पास st condition होगा है, उसमें एक equation को solve करके, उसमें से dy upon dt की value निकालके, हम दूसरे में रख देते हैं, जैसे वो दूएक हाथ समीकर्ण में बदल जा रहता है, और उससे solution आ रहता है, यह हम लिए पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं, इसकी लिए काम को description में मिल जाएगी, आप देख सकते हूं आजा के, जो आज हमें वो पढ़ना है, आज वो है, हमने पास, प्रितम कोटी हम प्रितम गात के योगपत समीकर्ण है, मतलब सेमिटोनिस differential equation, of first order and first degree, यह पढ़ते हैं, इससे जो form होता है, वो होता है, p1 dx plus q1 dy plus r1 dz, p2 dx plus equal to 0, p2 dx plus q2 dy plus r2 dz equal to 0, इसको equation number 2 ले दो, where p1, p2, q1, q2, r1, r2, are function of x, y and z, अब हम close multiplication यूज़ करते हैं, तो cross multiplication कैसे यूज़ करते हैं, जैसे हम dx के नीचे लिखने चाहते है, लिखने चाहते हैं, इसको इसका multiply में बेक्टर ले लो, q1 r2, q2 minus r1, q1 r2 minus q2 r2, इस तरह dy dy का ये, इसको में छोड़ दिया, इसके बाद हमने ये के, ये देखो, p1, p1 इसको अलग से matter बना लिया, इसको इसको जहाग पे, और इसको अगले में, p1 dx पे लिखके, तो r1, p2, r2, p1 minus b2 में आ गया है, इस तरह dz बराबर, dz बराबर नकाला है, वहता है, p1 q, pt q2 minus p2 q1, ये एक वल है, इससे अपने पास क्या था है, मतलब ये इस फॉर्म में है, dx upon p, dy upon q, dz upon r, अब इससे जो complete solution, इसको solve करने पर, complete solution आएगा वह इस तरह से आएगा, अपना u कोई फ्लन होगा, x, y, z का बराबर c1, इसमें इसको इसको 2 को solve करते हैं, इसको solve कर सकते हैं, या इनको solve कर सकते हैं, किसके 2 को solve करना है, और फिर ये काएगा, कि अगर ऐसे नहीं आने चाहिए, u square plus x square plus y square, independent से मतलब अपना यहां पर यह है, independent का मतलब यह है कि हमार पर ऐसी condition नहीं आने चाहिए, कि अगर x square plus y square equal to c आ जाए, एन आजा 4 x square plus 4 y square equal to c, क्योंकि इस condition में अपने पास dependent हो गया है, 4 c आजा 4 c, इस condition में अपने पास यह हो गया है, dependent variable क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं ना, 4 और c, यह c1 हो गया, equal to c1, dependent हो गया है, अगर इस तरह से independent होने चाहिए, अब आता है अपने पास method of solution, method of solution करने के लिए हम क्या करते हैं, वो देखते हैं, इसको solve करने जो methods होते हैं, उनको solve करेंगे यह देखते हैं, पहले आता है first method, अब आता है first method क्या होता है वो देखते हैं, अपने पास जो first method है वो होता है, इस फॉर्म में तो यह होगा है, अपने पास dx upon p equal to dy upon q equal to dz upon r, इस फॉर्म में होगा, अब इस फॉर्म में होगा, तो हम कोई भी ऐसी constant देखते हैं, l m n जो कि x y z के फ्लन भी हो सकते हैं, x y z के functions हो सकते हैं, हो सकते हैं, अब हम यह करते हैं कि हम इस तरह से देखते हैं, आपने पास l dx multiply करते हैं, l dx plus m dy plus n dz upon, हमने l का उपन नीचे multiply किया, यहां पे किया तो यह l p plus q plus m q plus n r, यह हम नकाल लेते हैं, इसको question number two दे लेते हैं, यह जो अपने पास question आते हैं, वो इस तरह से आती है कि, l dx plus m dy plus n dz equal to zero, इस प्रिकार लेते हैं, यह जो अपने के बाद हम क्या करते हैं, यह 0 के लागया है, तो हम इसको लिख देते है, l dx plus m dy plus n dz equal to zero, यह आ गया, यह इसको solve करने पाद आता है, इसको solve करने बाद आता है, कोई function आएगा, u solve करने पाद कोई u का function आएगा, तो du equal to zero, तो यह जाता है, u equal to c1, यह आ गया, अब इस ही प्रिकार हम को और अलग से गुना के देखते हैं, वो इस तरह से होंगे, हम इस वार देखे हमने, l dash देखा, m dash देखा, यह दूसरे देखे, वो इस तरह से देखने में, l dash p plus m dash q plus n dash r equal to zero हो जाए, इस condition में जो solution आएगा, अपने पास वो l dash dx plus m dash dy plus n dash dz equal to zero, यह आएगा, जिससे हमारे पास कोई दूसरा solution आएगा, d b equal to zero यानि v equal to c2, यह आगया, मतलब यह फोर्म होगा, exact form होगी, exact form, यह होगा, अब हम इस second method देखें इसका, second method, वो क्या होता है, यदि यदि मतलब कोई इसमें, कोई विचर पर z ना हो, मतलब जैसे कि या तो x ना हो, y ना हो, z ना हो, कोई भी ना हो, या फिर इनको multiply करने पर वो कट जाता हो, किसी तरह से, तब इस परकार के सम्भी करनों को, जो हमने पहले पढ़ेते ना, उस भी दोहरा हाल कर सकते हैं, उस भी दोहरा हाल करने के लिए, उस condition में वो इस condition में आ जाता है, dx upon p equal to dy upon q, इस condition में आ जाएगा, या पर कोई और मेतर लगा सकते हैं, जो हमने पहले पढ़े हैं, उन्ही तरह से इस तरह सॉल्व कर सकते हैं, अब हम इसके लिए एग्जामपल ले जाते हैं, हमने एग्जामपल ले लिए, हमने सॉल्व करना है, वह सॉल्व करना है, a dx upon b minus c by z, c dz upon a minus b xy, यह हमने पास सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले देखते हैं, मतलब इस तरह से multiply करते हैं, कि इनका multiply करें, इसका सम प्लेस का सम और जिससे multiply करें, उसका सम होके 0 हो जाए, सबसे पहले हम देखते हैं, अगर हम इसमें x के गुणा कर लें, इसमें y के गुणा कर लें, इसमें z का गुणा कर लें, तो यह x by z, x by z, x by z को माना जाएगा नीचे, और नीचे को माना जाएगा, b minus c, c minus a, a minus b, इनको जोड़के हम 0 कर सेके हैं, जैसे कि हम ले, यह आपने पास a dx, अपों b minus c, yz, equal to b dy, upon c minus a, zx, equal to c dz, upon a minus b, xy, equal to, अब जो इसको equal में क्या लिखते हैं, वो लिखते हैं, जैसे हम एक से multiply करके लिख देते हैं, x a dx, प्लस इसमें y का multiply करके लिख देते हैं, y b dy, प्लस इसमें z का z c dz, upon, अब इसमें हमने x से multiply किया, तो x y z, इसमें z का क्या है, तो x plus z आजएगा, यह आ गया अपने पास दो कंडिशन आगए वो आगए अपने पास इसको में सकते हैं यह एक्स दी एक्स क्योंकि यह तो प्लस बी वाई डी वाई प्लस सी जैड डी जैड इसका हम समा किलन कर देते हैं समा किलन कर देते हैं यह पर हम इसको क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं दी एक्स स्क्वाइर प्लस बी वाई स्क्वाइर प्लस सी जैड स्क्वाइर एक्क्वाइर एक्क्वल टू जीरो य तो प्रोब्ल्म प्रोब्लम तो यह आगए अपने पास अब इसका क्या लिए जड़ कर सकते हैं no problem तो यह आ गया, u equal to c1 वाले formula से, ax square plus by square plus cz square equal to c1, अपने पस a की solution आ गया, अब हम ऐसे दूसरे गुणा के देखते हैं, जिससे यह zero बन जाए, दूसरे गुणा के देखते हैं, अगर हम यहाँ पर व्यान से देखें, अगर हम इसमें ax का गुणा करें, और इसमें हम by का गुणा करें, इसमें हम cz का गुणा करें, तो क्या होता है, देखो इस तरह तो है ADX upon B-C DZ equal to BDY upon C-AZX equal to C DZ upon A-BXY अब हमें सोचने हैं कि इससे इनका सम मल्टिप्लाई जिससे मल्टिप्लाई कर रहा है उससे मल्टिप्लाई होके सम 0 हो जाए हुआ है जरूर नहीं हम चरल किसी प्रकाना है कि इसमें 0 का हो जाए तो जीर हो जाए अब हम सॉलिशन ले examiningu भेंग इया मत करते हैं कि सभें एक झाहिक करना दूसरा भी नहीं do go सकता है दूसरा भी नहीं हो सकता है कि दूसरा होने पर टीछन अजाएंक से खुकर पर फिर मदल जीरोईल रहे दूसकते हैं यह सिथ्कों करने के लिए हम सबसे पहले किया मनेगने सबसे पहले हिसमें किया मनेगे इसको एक प्रकर तो आתחे haz like What इसमें क्या है आपने बी बी वाई का गुणा बी स्क्वाई दी बाई प्रस सी स्क्वाई जड दी जड और नीचे क्या आपने पास है हुआ हमने एक भी मृटिप्लाई क्या है और एक से क्या है तो एक क्या है आपने पास है नीचे वाई जड है तो एक सर एक सर नीका सर्दियूद्र द सब्सक्राइब गणि कि एका तो मल् ela कि किए मैन सब्सक्राइब एक हाइब इसमे भी Pak का मुल्टिप्लाई किया था तो भड बाय वादया ly ka अगया B का मुल्टिप्लाई अंदर हो जाएगा तो यह हो जाएगा cb-ab इसी तरह जएड का multiply हो जाएगा c का multiply हो जाएगा वो हो जाएगा plus ac-bc अब देखते हैं ab ab कट गया ac ac कट गया cb cb कट गया हमें 0 चाहिए तहा नीचे बाल 0 हो गया तो अपने पास जो आगया solution इस चाहिएगा अपने पास a square x dx plus b square y dy plus c square z dz equal to 0 यह हो गया अपने पास यह हो गया तो फिर इससे हम और क्या कर सकते हैं इसको हम और लिख सकते हैं जैसे 2 का multiply है दों तरफ से कर दें 2, 2, 2 2 जीरो ही है d a square x square plus b square y square plus c square z square equal to 0 यह हो गया तो इसको हम और लिख सकते हैं इसका अब डिप्रेंसेशन कर दिया है मतलब यह वह format d b equal to 0 तो v equal to c नहीं कि a square x square plus b square y square plus c square z square equal to c2 यह दूसरे equation आगए अपने पास यह है general solution होगा वो general solution समीकर एक वाद दू मिलके जो लिख देंगे हम रिखने हम यह क्या मतलब u and v इसको हम u माल ले इसको हम v माल ले है तो यह दूनों मिलके जो मिलके complete solution देंगे solution अब हम इसके एक और example ले लेते हैं हमारे पास है यह solve करने के लिए यह solve करना है dx upon dx वरावर dx upon 1 sorry dx upon 1 dy upon 3 5z plus 10 y minus 3x यह solve करना है अब हमने बताया ना इसको solve करने के लिए हम एक को 0 ले सकते हैं लिकित दो को नहीं ले सकते हैं पहले दो पत ले लिए इन दोनों को solve करने पर इन दोनों को ले लिए हमने solution यह आगा dx upon 1 dy upon 3 और इसको हम क्या लिख सकते हैं 3dx minus dy equal to 0 यह हो गया अभी अपनी पास exact form है तो exact form में इसके समा क्लिन कर दिया है 3x minus y equal to c1 यह इसको यह भी लिख सकते हैं y minus 3x equal to c1 इसको c1 dash मालने है minus c1 dash आएगा minus c1 dash को c1 यह आ गया अब हमें 2 यह linear इससे linux क्या कर सकते हैं यह by minus 3x है यह by minus 3x है यह c1 लिख सकते हैं क्योंकि यह constant की equal है अब इसको और इसको दो पदोंगों ले ले लेते हैं dx upon 1 बराबर dz upon 5z plus 10 by minus 3x है c1 इसको c1 लिख दिया हमने यह आ गया अब यह z का फलन है यह x का फलन है इसको सॉल्व करने के लिए हम अब इसको सॉल्व करने के लिए हमने क्या क्या है हमने इसको सॉल्व करने के लिए यह 10c यह constant 10c तो यह आ गया अपने पास यह तो आ गया x पिलस यह आ जाएगा log अगर हम इसमें उपर नीचे multiply करने 5 का divide करने 5 का तो यह आ जाएगा 10c तो यह जाएगा 5 का divide के हमने उपर नीचे 10 upon 5 बाहर आ जाएगा 1 plus 10 upon 5 10c यह आ गया तो इसको हम और क्या लिख सकते हैं equal to कोई c कोई constant आ जाएगा तो इसको लिख सकते हैं 5x plus log यह 5 plus 10 10 10c1 upon 5 5 equal to c2 c2 अलग से constant लेना है यह आ गया c2 तो इसको हम आगे और कर देते हैं तो यह देगा 5x plus log 5 plus 10 c की value लग देते हम c की value क्या अपर पास by minus 3x y minus 3x यह आ गया और u upon v से log u upon v से log minus 5 आगेगा log minus 5 कोई c1 कर देते हैं तो इसको अलग से constant देते हैं c2 देश where c2 देश पर आवर आगे c1 c2 minus log 5 क्यों minus यह प्लस log 5 क्योंकि यह minus मा आगे इक प्लस देगा log 5 यह आगे c2 यह आगे log 5 तो इसका अपना solution आगया वो आगया अपने पास है यह 5z है और यह 5z हम z लिखना पूलता है यह z है हाँ पर 5x plus log 10 y minus sorry sorry 5x plus log 5z plus 10 y minus 3x equal to c2 देश अब हमारे पास एक solution पहले आ चुका है 2 minus 3x परावर 7 और दूसर solution आ चुका है 5x log 5z plus 10 y minus 3x यह आगया अपने पास अब इन दोनों को मिलाके लिख देते हैं मिलाके मिलाने पर जो solution आता है वो अपने पास complete solution है हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चैनल में स्वागत है आज हम पढ़ते हैं अब अब को आपका आपका प्लस b plus b x dy upon dx q यहां पर dy upon dx के आगे an plus y एक और पद है plus equal to qx यह हो q को x पहलन है an an यह बन तक सब को constant अब हम इसको solve करने के लिए सबसे पहले मान लेते हैं मान लिए हमने a plus bx व्रवर b a plus bx व्रवर b प्लस bx व्रवर b तो dy upon dx और dy upon dx को क्या लग सकते हैं dy upon dv dv upon dx dy upon dx इसको पहले पीछे रखा लेकिर constant तो आगे लिए और dv dy upon dv आ गया है यह आ गया उसके पाद हमने डी स्क्वार वाई अपून डी इसी साफ से अपने डी वाई एक्स निकाला है इसी साफ से अपने डी स्क्वार वाई अपून डी स्क्वार वाई अपून डी वी स्क्वार यह चलता चलता हो डी एन वाई अपून डी एक्सन निकालेंगे वह आए विखे यहां अजह भावर क्यों टो यहां से दिवाइट ये यह फॉन दिवे यह इन दिवाइट टिवी एइस तरह इसमें रख दिया इसी तरह चलते चलते यहाँ पर यह अई यह बरावर क्यू ऑर जो एक था और एकसको लिख सकते हैं V-A upon V तो V-A upon V यह लिख दिया अब यहां से हम ले बीकी पावर अपर डिवाइड कर दिया दोन तरफ तो यह VN रगया है, DNY upon DVN plus VN minus 1 A1 A1 और B क्योंकि यह बाखी तो BN minus बाखी तो कट जाएंगे, तो D N minus 1 by upon D VN minus 1 पिलस है, तूब बी स्क्वार वी एन माइनस टू डी न माइनस टू वाई वराप बटेव बी अन प्लस दोटोट चलते हुए आदाएगा अपना अन अपन बी अन बाई प्लस से हैं इसके equal मा जाएगा 1 upon bn और जो function होगा q q जो function होगा वो वोगा v minus a upon b का function v minus a upon q का function इस तरह जो अपने differential equation में change हो गई है अब इसके example ले लिए लिए example हमने ले लिया यहां पर example लिया आपने 1 plus x square d square y upon dx square यहां पर भी square है plus 1 plus x dy upon dx plus y equal to 4 cos log 1 plus x यह लिया है हमने log 1 plus x 4 cos log 1 plus x है यह ले लिया हमने अब इसको solve करने के लिए पहले में मान लेते हैं let 1 plus x equal to v तो इससे क्या आगया अपने पास dv upon dx equal to 1 यह आगया अपने पास तो dv upon dx equal to 1 आगया तो अब इस फॉर्म से इसको हम किस हिसाब कैसे लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं v square d square y upon dx square plus यहां पर a1 upon b अब a1 क्या है अपने पास यहां यह वन यहां पर इससे को जो multiply होता है और यह भी बन है तो बन वाई बन पर बन हो जाता है यह वी यह वी है डी वाई अपन डी वी प्लस है पिलस है फिर यहां पर आता लाक्ट में a1 upon bn है यह यह क्या है one है अब बी इन क्या one है यह अपन बी इन बी इन बन है तो यह यह रहे यह पने पास वाई एक्विल टू फूर फूर लॉग अज़ यह सोर्य फूर कोस लॉग और बन प्लस एक्स बराबर भी यह यह आगए अपने पास अब हम इसको समगात समगे कर मागा है तो इसको सॉल्व करने के लिए हम समगात को सॉल्व करने के लिए क्या करते थे हम जो परानी वीडियो में पढ़ा है उसको सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले जो भी यहाँ पर होता था उसके एक्स है तो हम मान लेते ज़र बराबर log x मानते थे यहां पर v है तो इसको log v मानेंगे log v या v वराबर e की पावर z इसमें बदलने के बाद अपने पास एक कुशन बदल जाती है वो अपने पास बदल जाती है d d-1 पिलस d पिलस बन y यह दो हो गए d d-1 by और यह हो गए d y और यह हो गए जो y था यह कॉंस्ट्ट बना गया और यह हम दो बाद ले लिया एक्विल्टू वी वराबर क्या है e की पावर z तो यह हो गया फूर कोस लोग e की पावर z अब e की पावर z है तो इस सिंप्ली फूर कोस यह हो गया इस तरह अब इसको हम अंदर मिल्टिप्लाइ करें तो यह हो गया अपने पास है अब इसके लिए हम सबसे पहले क्या निकालते है cf निकालने के लिए हमें साइक समीकर्ण चाहिए वह होता है इसके लिए m2 प्लस बन एक्कुल टू जीरो जो एम बराबर आ जाएगा प्लस माइनस आयोटा तो cf बराबर आपने पास है c1 कोस जैर बन प्लस c2 सैन qiok duo aota z plus minus iota हे यह आगे लिपास c2 to aota होगा है इस फॉर में बतल गया अपने पास हम इसको और फॉर में लिखना चाहे तो हम इसको इसको इस तरह लिख सकते है c1 कॉस्ट जायड प्लस स्यूटू इस फॉर्म में लिख सकते हैं हमने यहां लिखते हैं कोई प्रोब्लम नहीं है इसको ऐसे लिख सकते हैं अब हम निकालते हैं इसको इक कुछन नमबर फिर्च देने के पार पि यह बैसे यह अपने पास जो फोर्म आई थी, यह ज़्यड की फोर्म है, यह बात हम्हें से ध्यान रखने है, यह अंसर पॉर्म में ऐन्वाले बात है. कहीं बार हम भूल जाता हूँ, रिखी नेखसर यह कमें में आंसर अंसर एक की फोर्म में पर यहां Q क्या है? Z है तो QZ आ जाएगा Z का फलन तो यह हो जाएगा अपने पास 1 upon D square plus 1 4 cos Z क्योंकि QZ क्या था? 4 cos Z था यह आ गया बट अब यह देखने वाली बात है यह माइनस उस पर 0 हो रहा है तो यह 0 हो रहा है तो इस वह इस इस स्क्राइब नहीं कर सकते है तो फोर्मूला लगाना पड़ेगा अब फोर्मूला क्या है वह याद रखने वाली बात है बनापन D square minus a plus a square sin az होने पर फोर्मूला क्या होता है वह होता है एकस अपन 2 a cos az यह होता है यह यहां पर साइन और यह जैसे sin है तो यह इस साइन है और दूसर फोर्मूला होता है बनापन D square plus a square cos az बरावर होता है एकस अपन 2 a sin az यह होता है यह दूफ फोर्मूले होते हैं अब इन आप प्राणि बूड्यों देख सकते हैं अब यह आ पनी पास ऑफोर तो बार आ गया पूर बन पूर्ण डी स्क्वार प्लस ए dA2, dA2, D2 plus 1, cosz, तो इसको हम X, X नहीं, यहापर Z, Z का फ्लाएना, तो Z upon 2A, four तूona multiply महीं है, 2A, एक वारा पर क्या है, बन, तो कोई मतलब भी नहीं है, 2 लिख दिया हमने यहां, और यह cos को की समें बतलेंगे, सैन में, सैन Z, यहां आ गया अने पास, 2 z sand z यह आगया अपने पास अब जनल सोलिशन आ गया वो आ गया cf क्या था अपने पास c1 cos c1 cos c1 cos z plus c2 यह हैं तो यह हो गया अपने पास c1 plus cos z plus c2 और pi क्या है वो है 2 z sand z हम z की value मान रखे देने हैं आपने z ब्राबर क्या माना है अपने तो नहीं है z ब्राबर मान के चले हैं z ब्राबर log v यह मान के चले हैं तो z ब्राबर log v लग देते हैं c1 plus c1 dot multiply में आया था sorry c1 यह multiply में था c1 cos log v plus c2 plus 2 log v c1 sin log v आ गया अब बट v ब्राबर क्या था व्राबर क्या था पने बफ ब्राबर प्रास ब्राबर क्या था यह बार था हमने यहां पर स्टार्टिंग में ब्राबर X प्रावर V तो यहां पर गए देते हैं तो यह आगए सी बन कोस लॉग बन प्लस X प्लस C2 यह बन प्लस 2 लॉग V नहीं है व Noveφри की जगए क्या था अपने पाश प्लस X जाएक साई लोग 1 प्लस 1 प्लस x genes are यह प्लस बन प्लस एक्स है यह आगया यह भॉत्स घनल स्वालीसिन हागया जे आपने पसम्लॉओं तवह जेम्लैनल Caribbean हेलो फ्रेंट्स पहले जी चैनल को सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और जो भी आप टॉप पुच्छाते हैं उसके वारे में कमेंट कीजिए आप जो हम पढ़ेंगे वह है अपने पास होमोजीनियस लिए डिफ्रेंशन एक क्विश्ण सबसे पहले हम देखते हैं होमोजीनियस डिफ्रेंशल एक क्विश्ण होती क्या है यह होती है कोई एक अपकल समय कंड होता है डिफ्रेंशल एक क्विश्ण होती है उसकी फोर्म होती है xn dn y upon dxn plus xn minus 1 difference dn minus 1 y upon dx n minus 1 plus dot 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 चलता हुआ plus a n minus 1 x dy upon dx plus a n y equal to qx जहां q कोई भी x का फ़लन है और जो a n है a2 a3 यह कोई constant होंगे यहां से हम a1 तो a1 a2 dot dot जो भी आ गएंगे वह कोई constant function होंगे इस तरह से यह differential equation आ गई यह differential equation इस फॉर्म में होती है वह homogenous differential equation होती है अब उनको हम method of solution देखते हैं इसको solve किसे करते हैं वह देखते हैं method of solution method of solution देखने के लिए हम सबसे पहले जो हम यह किसमें मानते हैं method of solution में एक हम नई नई जो variable है उसमें परिबद करते हैं इसको अब नई variable के लिए हम मानते लेते हैं z बराबर log x जब वेस इसका e होता है log x होता है या इसको हम लिख सकते है x बराबर एक पावर z यह होता है अब हम यहां से इसका differential करें क्योंकि dy upon dx को हम क्या लिख सकते हैं लिख सकते हैं dy upon dz dot dz upon dx यह लिख सकते हैं अब dz upon dx यहां से क्या लिख सकते हैं इस equation से इस equation से dz upon dx बराबर आ जाता है बन अपॉन x बन अपॉन x आ जाता है हम तो यहां पर हम लिख सकते हैं dy upon dx equal to बन अपॉन x dy upon dz यह हमने लिख लिख दिया है यहां की इसकी वेलिव यहां पर रिख दी हमने इसको हम और के लिख सकते हैं x dy upon dx equal to आ गया dy upon dz और अगर इसको हम लिखना चाहें तो यह लिख सकते हैं x dy upon dx equal to dy यह आ गया जहां पर वेल डी वराबर है डी upon dz यह हैं अब हम इसी तरह हम second के लिए करें अब इसके लिए करें हम d square y upon dx square इसको हम क्या लिख सकते हैं पहले सबसे फिल d upon dx dy upon dx लिख सकते हैं तो अब dy upon dx से बेलू क्या आपने पास यह रहे अपने पास dy upon dx से बेलू यह 1 upon dz तो यह लिख देते हैं फेक्स दी ऑपॉन एक्स दी पॉन डी अब हम इसको डिफ्रेंशिट करते हैं एक्स के श्रां। तो सब्से पहले हम करते हैं एक्स को छोड़ देते हैं और इसके ивать में कर देते हैं तो है पお願いします तो लेगाँ दी उपन दी नियुपन दी अगया पिलस इस वार हम बन अपॉन एक से करते हैं तो वह और इसको छोड़ देते हैं तो यह दी वाई अपॉन डी एकस हम ने छोड़ दिया अब बन अपॉन एकस क्या होगा माइनिस बन अपॉन एकस क्या होगा माइनिस बन अपॉन एकस क्या होगा माइनिस बन अपॉन एकस क्या ह यहां D upon Dx को इसमें participate कर दिया अब D upon DZ, D upon Dx इसे DZ से DZ कट जाएगा और यह D upon Dx ही है –1 upon x square dy upon dz अब हम इसमें 2 upon x square common ले लिते हैं तो 1 upon x square common लिया तो अपने पास बच गया अंदर आ गया जो यहां dy upon dz के आपने होगी डी upon dz की value हमने यह बन अपने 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 पास इसको सॉल्व करने पर दी स्क्वार बाइपन दी जेड़ स्क्वार माइनस दी बाइपन दी जेड़ यह आ गया यह इसको और लिखना चाहिए तो यहां से एक स्क्वार को यहां मल्टिप्लाई कर देते हैं तो यह अपने पास एक स्क्वार डी स्क्वार बाइपन दी एक स्क्वार एक स्क्वार एक स्क्वार एक स्क्वार माइनस दी बाइपन दी जेड़ और इसको लिखना चाहिए तो ट dny upon dxn बराबर होगी वह होगी d d-1 d-2 dot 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 d-n-1 यह होगी by यह इस फूर्म में बदल सकते हैं उसको where d बराबर अपने पास d upon dz यह है और हमने यह माना क्या है वो भी इंपोर्टेंट है हमने मान के जो चले हैं वो चले हैं z बराबर log x यह हैं अब अब फिर्ट्स हम इसे एक्जामपल ले लेते हैं कि homogenis differential equation को कैसे solve करते हैं इसके लिए एक्जामपल लेते हैं अब एक्जामपल हमने ले लिया x3 dqy upon dx3 माइनस 3x2 dqy upon dx2 पिलस 6x dy upon dx एक्वल टू लोग e base ea x का whole square यह ले लिया अब फिर्ट्स हम इसको solve करने के लिए हमने जो method पढ़ाता है इससे जो पहर पहरे method हमने पढ़ाया उसके according हम दिसमें मान लेते हैं जेड़ बराबर log x तो जेड़ बराबर log x आ गया है तो इसको हम किसमें बदल सकते हैं यह यह इसको बदल सकते हैं क्यों xq वाला फोर्म है यह xq अब इसको बदलने के लिए दिखते हम यहां पर बदल लेते हैं यह xq dq y upon dxq है तो इसको बदलनेंगे d d-1 d-2 y इस फ़र्म में बदलनेंगे वेर d वराबर d upon dz z वराबर log x और x वराबर e की पावर z यह है तो यह हो गया तो अब इसको अब बदल लिया तो इसमें हम रखते हैं कि बदलने दी-1 d-2 y minus 3 xq dq y dx को बदलने तो इसको d d-1 y plus 6 d equal to dy equal to हो गया यह अपने पास log e x log x प्राव हमने z माना है तो यह z square यह इसको हम और अच्छे तरह से लिखे तो लिख सकते हैं इसको multiply कर दो य को बाहर ले ले जाए एक साड़ तो इसका multiply कर दिया तो यह आगए अपने पास है dq minus इससे और इसका तो यह आगए आपने पास 3d square 3d square plus 2d minus 3d square plus 3d square plus यह आगए से multiply करने पे अपने पास 3d minus 6d और यह y equal to z square और इसको हम लिखना चाहिए तो इसको तो यह minus 6d square अब d वाली form 6d 2d 8d और यह अपना जो d है यह वाला d मैनिस मैनिस अब इनको जोड़ते हैं तो यह रहता है 3d plus 3d 5d minus sorry यह प्लस है यह पर तो यह प्लस आएगा यह प्लस आएगा यह प्लस 11d कि दी वाई equal to z square अब यह पास हमार पास वो जो हम पहले solve कर रहे थे उस तरह के हम सबसे पहले side semicond ग्याद करते है side semicond क्या होता है simply d को m से replace कर दो जो भी diet enzyme में उसको 0 कर दो यह आगा अपना m square minus mq minus 6m square plus 11m equal to 0 यह m common लेके m square minus 6m plus 11m equal to 0 अब यहां पर हम इसके factor करते हैं तो इसके factor हम formulas करते है minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a इससे करते हैं एक तो m बराबर 0 तो आए गया है के लिए रहे है तो अब बागी दो factor इसके according करने हैं तो है minus b के 6 minus b 6 plus minus b square 36 minus 4ac minus 4 गोना 1 c के 11 upon 2a2 तो यह होगा अपने पास आपने पास है तो आपने पास है तो अब cf निकालते हैं cf जो होता है वह होगा अपने पास है c1 plus क्यों 0 से c1 हो जाएगा c2 e की पावर simply इससे आएगा पहले जो 3z इस पास c1 cos z root 2 plus sin root 2z यह हो जाएगा यह होगा अपने पास इसके अपने पास है अपने पास है cf बैट यह cf जो निकाला यह जेड़ की फोर्म है लेकिन हमारे पास जेड़ तो अपने दोर माना गया है तो हमें cf z की फोर्म मेलना चाहिए हमें चाहिए cf x की फोर्म है तो simply z बराब हम लोग x लिख देते हैं यहां पे तो वह आजाता है अपने पास c1 प्लस e की पावर 3 लोग z c1 यह अपने पास z रूट 2 तो यह रूट 2 दो लिख दो लोग x प्लस sin रूट 2 लोग x जिसको हम यहां पे इसको हम लिख सकते हैं z की पावर q तो लोग z की पावर q यह निकि z की बावर जाएगा यह गाए c1 x sorry x यह गाए c1 x की पावर q q प्लस c2 अलग-अलग c2 c3 लिख चलो इसको c2 c3 अलग-अलग लिख चलो c1 x की पावर q कुश्टक चलो c2 लोग-टू लोग-एक्स इस और कॉस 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 पिलस c3 साइन रूट तू लोग-एक्स इस तरह हमारे पास cf आ गया अब इसके पास अब निकालते हैं इसके पाथ पी इसको क्यूसर नमर फच दे दे दें अब निकालते हैं आप निकालने पास आपने पास फोर्मिला होता है वह होता है बन अपन fd और qx अब qx का फोर्म है हम इसके पास्टक करते हैं तो इसको लिख सकते हैं यहां से तो यह आ गया और यह QX अपने पास QX क्या है यहां QZ होगा है क्योंकि हम Z के फॉर्म में बदल लिया हमने बेरियाबल को तो Z Zastri तो प्निक्ता है प्निक्याबर का वरे तो पिर हम यह इसको स्वब करते हैं इसको आलगों करौने के लिए आ Denk पे-डिक्ता दने केवडिर एक द्धी माइन है भी माइनश ओम इस T-square इसका अंदर multiply केने पर ये minus 60 हो जाएगा ये plus d-square हो जाएगा किवा टिका उन्दर multiply करने पर यह अगार याएगा पास j-square ये अगर अपने पास हम इसको क्या लिख सकते हैं वो देखते हैं इसको equation number 2 को क्या लिख सकते हैं हम लिख सकते है बन अपॉण conservative बन अपन डी और फिर इसको लिख सकते हैं 11 माइनस इसमें 11 और कॉमन ले लेते हैं तो यह जाता है बन अपन 11 डी अब यहां से देखते हैं 11 कॉमन आ गया तो यह आ अपने पास अंदर जो आया है वह बन अपन डी 11 ड आ‌गया यह बन माइनस 6 डी माइनस ी स्कहार अपॉण 11 इनिवर्स तो यहिए पर लिख लेते हैं बन माइनस सिक्स डी माइनस डी स्क्वार अपॉन 11 यह आगा अपने पास यह कोश्टक में है अपने पास और यह अलग से कोश्टक में है का इन बर्स अब हम इसको खोल देते हैं गोश्टक में हम इसको खोलते हैं तो इसको खोलने के लिए स्म्पली बन माइनस एक प्लस एक स्क्वार प्लस एक स्वेड़् प्लस एक Beautiful बहुत चलता एं तो उसी सम्पवल दे इसको तो यह आता है बन प्लस प्लस 6D- D square. 11a 6d minus 3 2 squareton 11 11 प्लस होन चलता जाएगा हम प्लस प्लस डोट डोट चलता जाएगा हम हम की जरुसलत इसलिए नहीं क्योंकि जैड स्कौर्ड होमें नहीं ऑगो एक ही 4 ओम हो जाए इस दिसकों कि पर लिख सकते हैं यह tie इसमेंसे वह फोर्म निकाल लेते हैं जिसमेंसे डी स्कॉर आये अपने पास तो वह आएगा पहली फोर्म से आएगा यह जाएगा 36D square upon 121 प्लेश डॉडड़ जो भी होगा आपने पास चलता जाए क्योंकि वह 0 हो जाएगा नो प्रोब्लम जैड़ स्कॉर इसको हम सॉल्व करते हैं तो हम इसको सॉल्व करने के लिए हम इसको सॉल्व करने के लिए हम यह जैड़ स्कॉर हो गया प्लस नहीं अभी इसको हम और बतल लेते हैं इसको हम बतल लेते हैं बन प्लस 6D upon 11-D square upon 11 plus 36D square upon 121 प्लस डॉड़ चलता जाएगा यह हो गया जैड़ स्कॉर इसको हम इनको जोड़ देते हैं तो यह आजाएगा अपने पास 1 plus 6D upon 11 इसको जोड़ देते हैं तो यह आजाता है अपने पास 121 LCM लेके जो आएगा वो आएगा अपने पास 121 11 36D square minus 11D square प्लस कर साना जाएगा यहां पर और यह आजाएगा 25 25D square प्लस डोड़ चलता जाएगा यह आगए अपने पास जैड़ स्कॉर अब हम इसका वो डिप्रेंसेशन करेंगे तो यह बार तो आजाएगा जैड़ स्कॉर प्लस 6D square सीड़ और जैड़ स्कॉर करेंगा तो यह आजाएगा 12 अपॉन 11 जैड़ प्लस इसका दो बार करेंगे तो 50 अपॉन 21 आ गया यह आ गया अपने पास अब यहां पने जैड़ की वेल्यू रख देने हैं हमको जैड़ की वेल्यू क्या थी जैड़ ब्राव लॉग एक्स था तो लॉग एक्स का होल श्कॉर प्लस ट्वैल आपउड 11 लॉग एक्स फिप्टी आपॉन 21 यह अपने पास प्याय आ गया अब जो इसके सोलुइसन हम रखते हैं सोलीशन वो रखते हैं यह आगा यह अब सोलीशन जो होता है जनरल सोलीशन जो होता है सी एफ प्लस पी आई उन दोनों को रख दीजिए आपके पास आंसर आजाएगा सी अपने निकाला था यह था अपने पास है यहां था सी बन प्लस एक्स क्यूब कोई टक चालू लॉग टू लॉग एक्स से त्री सान रूट को इश तक में रूट टू लॉग एक्स यह था अपने पास और पी आई अपने पास जो था यह यह लॉग एक्स स्कॉर्ड प्लस टुवट्ट अपन फिप्टी अपॉन वंट्वेंटीवन अब हम इसमें जाएज है क्या कर सकते हैं ज जो लिख देना है वो लिख देंगा हम वह जाएगा सीवन सीवन प्लस फिप्टी अपन वन टूं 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 आएगा उसकों सीवन टेस अलग से दे जाते हैं प्लस लॉग यह एक्स क्यूब यह एक्स क्यूब C1 कोस रूट टू लॉग एक्स है प्लस प्लस यह एक्स बज्म्द सीवन टूं टूं लॉग एक्स है प्लस ल्चों प्लस रॉज ह्स्वर जो लॉग है यह एक्स का होल स्कुर्स ये अपने पास आन्सर आ गया प्रेंट समिस में यह चीज भूल गए है वह है बन अपन 11 इसको बूर चुक है यहां पर सॉल्व किया था सिर्प इसको सॉल्व क्या नहीं अभी यह सिर्फ हमारे पास इस पार यहां तो हमें इसका इंटेगरेशन करना होगा है इस का इंट्री टेइशन करने के लिए हम सिंपिल इंट्रीशन क्या होता है वो हुल लिठीते बन अपन 11 आ लॉग एक्स इंट्रीरेशन क्या होगा नहीं पता है में ल्उग एक्स लिख दो लॉग एक्स क्वार समय शुर्म कसा कि है第二 आ heroin में अगर हम यहां पर करके चलते हैं लेकिन यहां पर पहले इंटेगेरी स्टेटा करना होता है तो इसका इंटेगरेशन हो जाएगा बन अपन तो बाहर रह गई बनापन एलेवन तो बाहर रहे आपने पास जो इंटिग्रेशन आएगा वो आज आएगा आपने पास जए जएक्ड की अपॉन थ्री प्लस 12 अपॉन 22 जए स्क्वार प्लस 50 अपॉन 121 और जो भी अपने जो आए आपॉन इसमें यहां थोड़ी सी कर दिये लेकिन जो अपना मेथड़ था वह मेथड़ यह है इस मेथड़ और क्लियर करने के लिए यह एक्षपल ले लेते हैं वह एपने पास एक्जाम्पल आपने पास x square d square y upon dx square प्लस 4x dy upon dx प्लस 2y equal to e की पावर x यह है अब इसको solve करने के लिए हम सबसे सबसे पर जो करते हैं z बराबर log x मान लेते हैं अब जेड़ बराबर log x मान लिया जिसको हम लिख सकते हैं जिससे उसके help से लिख सकते हैं जो हमने question पड़ी थे उसके help से d square.dx square को हम क्या लिख सकते हैं उसके help से हम ले सकते हैं इसको यह रागा में पाद d d minus 1 plus 4 d plus 2 y equal to i could Z by επ Teddy in a two of people z क्या गया कि इस पावर जेड़ बराबर आगे अपने पाश है नहीं सिंबिल हमें ने जारा stopping आपे अए हैं इक इक पावर जेड तो यह आगया अपने पास ada तो इसको हम स्लेंब करते ने तो आजाता है बन अपॉन यह डी स्क्वार प्लस माइनिस डी आए गया प्लस थ्री डी डी स्क्वार प्लस थ्री डी प्लस तू वाई एक्विल टू यह की पावर जैड़ी आ गया अपने पास यह पर हम इसको X की फोन में भी लिख सकते हैं यह कोई मतलम ने यह लिख लिए हमने तो इससे हम CF निकालते हैं CF आ जाएगा अपने पास इसना फैक्टर बनेंगे वह होंगे अपने पास CF निकालने के लिए सबसे पहले साइक समीकर्ण तो m2 plus 3m plus 2 equal to 0 तो यह आजाएगा अपने पास इसके फैक्टर बनेंगे M प्लस 1 and M प्लस 2 implies M बरावर माइनस 1 M बरावर माइनस 2 तो यह CF आजाएगा अपने पास C1 E की पावर माइनस X प्लस C2 E की पावर माइनस Z जैड यह यह आगया अपने पास 2Z यह आगया बट जैड बरावर अपने पास क्या है लोग X तो वह बेली लोग देते हैं C1 E की पावर माइनस 2 लोग X तो यह आजाता है अपने पास C1 E X प्लस C2 E की पावर माइनस 2 यह जाता है CF अब फ्रेंट सब इसका PIE निकालते हैं प्लस 3D प्लस 2 और में पास जो E की पावर जैड यह रख देते हैं यह आ गया E की पावर जैड़ी आ अपने पास अब सबसे पहले इसके निकालने के नहीं हम इसके फेक्टर करने पढ़ेंगे वह आ जाएगा अपने पास बन अपॉन दी प्लस 1 माइनेस बन अपॉन दी प्लस 2 और E की पावर जैड़ी आ गया अपने पास जैड़ी आ गया तो यह अपने पास फोर्म आगए बन अपुन डी माइनस अफ़ा एक पावर ल कुछ यह अचुका है इस फॉर्म आचुका है तो इस फॉर्म आने के लिए हमने परदा था वह क्या था où e qa x e qa x dx dx i41 एफर्मूबह पढ़ा था हम ले हैं है तो फिर्टस अपने पार सिर फोब्ता है इस फूर्मूली को अविसमें इसमें इसे सौल करते हैं तो हो आजा band upon d1s e.e. Generation c-0 hr-1 upon d-2 e.e. पावर यह अपने पास तो हम सबसे पहले इसको कुशिन नमर बन देते हैं अब हम इसको solve करते हैं तो इसको solve करते हैं बनपउंड डी फ्लस बन एक पावर ईजैड इसको solve करने के लिए हम simply e की पावर एक पावर डी माइनस एलफद या या अलफवरा और क्या गया है one alpha वराब minus 1 तो d minus z integration e k power z और d z अब या integration करना है इसका integration करने लिए हम simply e k power z वराबर t माल लेते हैं e k power z वराबर t जो बना है e z d z वराबर dt यह आ गया है तो इसका integration होगा अपने पास एक पावर माइनस जड या अगए अपने पास EZ, DZ, और वरावर तो DT है और E की पावर T और DT जो आगए solve करने पास आथा एक पावर माइनस जड इक पावर T इक पावर T का integration इक पावर करने के लिए बन अपन D प्लस तू एक पावर इक पावर जड़ यह अपने पास इसको सब्सक्राइब वह करते हैं तो बन अपन यह हो गया इसको solve करते हैं तो इस equation के according alpha ब्रावर क्या है minus 2 तो e की पावर minus 2z integration of e की पावर minus 2z plus e की पावर e की पावर z of dz यह हो गया अपने पास e की पावर z plus का e की पावर z 2z और e dot e की एकपावड जने समय एकपावर जर्डवर वर टी मान लूं तो यहां पे एकफावर जेड़ और डिजल वर सकते हैं तो एक एक जगे तो 2 इस से अपने पास आ गया बदल के यह अपने पास equशन वह आ चुकिए भी अपने पाइस है इस बाइं प्रuppal माइनस टू-जेर तो बाइसा बाइद एसम कर रहे हैं इंट्डिस जो करें उससे मतलब टी डॉट इक पावर टी पोव दीटी अब इसका इंट्रिधे इंट करते हैं मतलब यह e की पावर माइनस 2z t.e की पावर t यह है इसका इंटेग्रेशन करना है तो e की पावर माइनस 2z को दोबार ही रखो इसका इसमें हम सबसे पहले 1st.2nd वाला फॉर्म करते हैं तो फैस्ट को छोड़ दो अपने t को छोड़ दिया इंटेग्रेशन ऑफ e की पावर t माइनस इंटेग्रेशन डिफ्रेंसेशन डिवाई पॉन डिटी और टी और टोटल इसका इस तरह यह फॉर्मूल होता है तो इससे एक पाव माइनस 2z यह पर भी आगया t e की पावर t माइनस डिफ्रेंसेशन क्या तो हो बना गया फिर इसका इंटेग्रेशन के एक पावर t माइनस 2z एक पावर t माइनस बन एक फोर्म में तो इससे पहले सबसे पहले जो cf लेकिंगे वह लिखेंगे हमने जो जन्रल सुलिशन होगा जन्रल सुलिशन होगा वह हम लिखेंगे इसका यह स्यएब लिखने पहले c1 x प्लस c2 एक पार मैंनस टू तो आगया c1 x plus c2 x की पावर minus 2 यह आ गया प्लस अब pi जो लिखेंगे पहला तो इसका solution लिखना है मैं इसका solution इसमें यह solution आया था एक question number first e की पावर minus z dot e की पावर minus z dot e की पावर e की पावर z यह था और जो second solution आया था वो आया था अपने पाश प्लस माइनस आने तो माइनस के साथ आए गए माइनस एक पावर minus 2z कि पावर z minus 1 e dot e की पावर z बट अपने पास e की पावर z बरावर क्या हो सकता है क्योंकि z बरावर अपने पास है log x तो e की पावर z बरावर अपने पास है x यह आ गया है तो इससे हम एक पावर ज्ड बरावर एक स Warsaw देते हैं तो आजाता है सीवन एकस प्लेस सीट्टू एकसर माइनस टू ब्लस एकपावड ज्ड इसको बनाप फोन एकपाव ज्ड़ीकष़ के दो उसे आदर से सकते हैं तो याद आक आक पूर पास चीवर-1 e की पावर x minus here आग है e की पावर x इह और अपने पास e की पावर जesग और X minus 1 ओर e की पावर X ही इपने पास, अब हम इसको all- Rush करते हैं तो C1-EimonRicky Plus keluar C2-2 Plus X-Inverse e की Position X Minus इसका अंदर Multiply किया तो यह X हो गया x-Inverse e की endroit X और इसका अंदर Multiply किया तो Plus x per minus two e की Consult X यह आ गया अब फ्रेंस इससे हमारे पास यह कट रहा है तो अबने पास दो सोलूशन आया वह है सीवन एक्स प्लस सीटू एक्सपर माइनस टू प्लस एक्सपर माइनस टू एक्स यह अपने पास का सोलूशन आ गया हम पढ़ चुके हैं अब तक अच्छर गुणांको बहुत की चैनल को शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए अपने सेजेशन देजिए और आप क्या टोपिक चाहते हो यह बताई है मैं उस टॉपिक को इसके बाद वीडियो बनाऊंगा हम अब तक यहां पर फड़ चुके हैं वह फड़ चुके हैं कि अच्छर गुणांको वाल आपकल समीकर्ण का रूप होता है यह होता है कि दी की पावर एन पलस अबलगार फ़न पर चेलचा कख नहीं ब्लस भूआब होएं इकल टू क्यू एक्स ब्सका अब लीडियो performing ऑल आपकल टू इकशन तो मुझे अंनिकंग आए फेप उपडिश्न में निकल देश्टार अम निकल देश्टार के सब्सक्राओं तो इस कंडिशन में बनापन FD में से हम एक S-Effect जरून बनेगा उसमें से जहाँ D-A कौन बनाएगा और पावर R कुछ भी हो सकता है वो कौन बना जाएगा और 5A S-Effect बनेगा जो 0 नहीं होगा वहाँ पर हम 0 simply apply कर देंगे और जो D-A की पावर R इसको इसको solve करने के लिए हम R को solve करने एक S-Effect बनाएगा साथ हमने second form जो पड़ी थी वो थी अगर QX बरावर sin AX और cos AX को और F-A square equal to 0 तो बनापन F-A square sin AX और बनापन F-A square cos AX परावर होता है बनापन F-A square cos AX और अगर किसी condition में मेरे पास ऐसी condition आ जाती है कि F-A square equal to 0 है तो उसका होता है बनापन D उसमें एक factor इस तरह बन जाएगा बनापन D square plus A square sin AX जिसको solve करने पर आजाता X upon 2 A cos AX और यह आजाता है बनापन D square minus A square cos AX बराव माइनस X upon 2 A sin AX हम इस सभी के proof भी पड़ चुके हैं और इस से related example ले चुके हैं अब हम और साथ में यह भी पड़ चुके हैं यह हम लेटेस्ट वीडियो में जो पड़ा था वो था अपने पास अगर function इस तरह हो बनापन FD X power M हो यह FD को हम इस फॉर्म में लिखेंगे D minus alpha की power कुछ भी हो सकती है D minus alpha की फॉर्म में लिखेंगे क्योंकि जैसे अगर D minus alpha 1, D minus alpha 2, D minus alpha की हो इस तरह होगा तो उसके पार्षिल फ्रेक्टर द्वारा अलग एक बेन में चेंज कर लेंगे और उसमें हर एक के लिए इस तरह से D minus alpha बारा की से बनाएंगे और D minus alpha की इस के लिए इसमें से हम alpha कॉमन लेके 1 minus D का D upon alpha का inverse हो जाएगा तो उसका जो expression होगा 1 plus D upon alpha सब्सक्राइब करते हैं यह भी हम देख चुके हैं और आज हम जो देखने वह है हां तो फ्रेंट्स आज हमको देखना है अगर बना पून FD और एक की फोर्म में हो तो हम क्या कर सकते हैं उस condition के लिए हम solve करने के लिए हम सबसे पहले formula के इससे निकालते हूं वह देखते हैं इससे formula simply हम जानते हैं D e की पावर ax b बरावर क्या होता है यह होता है e की पावर ax db plus मतलब एक बार इसको छोड़के इसका differentiation कर दिया अब इसका करेंगे तो यह आ जाएगा e की पावर ax b कोम ले लिया तो d plus a v बच गया है इसी तरह d square e की पावर ax v यह करेंगे तो यह आ जाएगा अबने पास e की पावर ax d plus a का whole square v चलते चलते यह आ जाएगा d n e की पावर ax v equal to आ जाएगा e की पावर ax d plus a की पावर n v यह आ गया अब यहां से हमें कहने कालना होता है हमें निकलना होता है अब यह आ चुका है तो हम इसके दोने तरफ क्या कर सकते हैं इसको f इसको हम लिख सकते हैं जापकर रूब इसको बन अपन f d e की पावर एलफा एक्स v equal to e की पावर एलफा एक्स f d प्लस एलफा v यह n और v है यहां पर यह होगा इसी दो ब्यापर फॉर्म होगा यह होगा अब इस फॉर्म में चैंज होने के बाद जाए यह आ गया आप इसे बनपन f d निकाला बनपन f d बनपन f d e के पावर एक्स v जो क्या रहता है e की पावर a x बनपन d प्लस a v यह आ गया आपने पास हम इसको नीचे ले गए इसको नीचे ले गए एक पावर alpha x हम एधर ले गए को यह सकता है एक्स का अब हम इसक refers सकते हैं इस इस यो फॉर्मूला यह फिने पांस फॉर्मूला है, तहीं मैं इसे फिराटेड के एके एकमहिर इन भी कटे कोसािया, है अब सबसे पहले हम इसको solve करने के लिए क्या निकालते हैं साइक समिकर्ण जो डी की जगए simply m4 plus m2 plus 1 equal to 0 तो यह आ गया m2 plus 1 का whole square minus m2 equal to 0 यह इस form आ गया इस form आने के बाद हम इसको और बदलना चाहिए तो m2 plus 1 minus m m2 plus 1 plus m equal to 0 तो m बराबर आ गया अपने पास माइनस 1 plus minus यह जाएगा 1 minus 4 तो माइनस 3 root में होगा 3 iota और 2 यह आ गया और इससे जो आये वो आएगा अपने पास 1 plus का बनाएगा इससे plus का बनाएगा वो आएगा माइनस 1 plus का बनाएगा इससे जो आएगा अपने पास 2 plus का बनाएगा क्योंकि minus b minus b यह है तो plus का बनाएगा यह आएगा इससे minus 1 बनाएगा minus 1 plus minus यह वोई 3 iota upon 2 इस तरह यह अपने पास 2 conditions आ गई हैं मतला m के हमार पास 4 value हो चुक है दो हम जिससे cf क्या लिख सकते हैं cf लिखते हैं c1 e की पार minus xy2 c1 cos root 3 by 2 x plus c2 sin root 3 by 2 x plus c1 को यह लिखने की ज़रूत नहीं है e की पार xy2 c3 cos root 3 by 2 x plus c4 sin root 3 by 2 x यह इसके cf आ गया अब हम निकालते हैं pi pi particular integral निकालते है particular integral तो वो होता है बनापून fd qx fd क्या है अपने पास बनापून यहां इसको हम इस form में लिख सकते हैं तो वो आ गया d square plus d plus 1 d square plus d minus 1 d square minus d plus 1 यह आ गया इस form में और यहां पर जो qx था वो है ax square plus b e k power minus x sin 2x तो यह लिख लिए ax square plus b e k power minus x sin x अब इसको solve करते हैं तो इसको solve करने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं वही यहां पर हम इसको तो इसको multiply करके हम लिख देते हैं d square plus 1 plus d d square minus d plus 1 अब b e k power minus x sin x अब इसको हम equation number 1 देते हैं हमने equation number 1 देते हैं पहले हम यह पार्ट solve करेंगे उसके बाद हम यह पार्ट solve करेंगे अब दोनों पार्ट हम solve करते हैं तो पहला पार्ट के अपने पार्श बहुत देख लेते हैं पहला पार्ट है बन अपॉन d k power 4 plus d square plus 1 a x square इसको हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हम 1 plus d square 1 plus d square plus d power 4 माइनस 1 अब हम यह x square है अब हम उसको हम खोल देते हैं इसको हम खोलने पर यह 1 plus b 1 plus x की इनवर्स वाले फॉर्म में इस खोलेगा जो कि 1 minus x plus x square minus x की वाले फॉर्म में से चलता जाता है तो इससे खोलेंगे तो यह आ जाएगा बन प्लस यह d square d square plus d d power 4 माइनस sin की साथ आएगा माइनस आगे भी term आएगे लेकिन यहां पर हम पता है इसका है एक्स स्क्वार है तो इस स्क्वार से ज्यादा भी बार वह मतलब त्री बार फॉर बार त्री फॉर जितनी वी टाइम डिफ्रेंस करेंगे जीरो आ जाएगा तो उन्हों कोई लिखने से मतलब नहीं आ इक्स सक्वार यह कर दिया तो कि आगए अपने पाई बन तो यह इसका तो दो इसका को इस ाम डिफ्रेंस रिजट करेंगे दो बार तो यहाँचा वार जाएगा माइनस टू ए है ई आ गया इसका हम कुसण नमबर तू देते पास इसका हम रपासस त्लीसन आ गया है इसका solution हमारे पास यह आ गया, अब हमें इसका solution निकालना है, तो इसका solution निकालने के लिए 1 upon d square plus 1 plus d, d square minus d plus 1, b e की power minus x sin x, अब यहाँ पर हम solve करते हैं, अब यहाँ पर solve करने के लिए, हम देखते हैं, e की power minus x, पहले हम e की power minus 1 पर देखते हैं, कोई 0 तो नहीं हो रहा, minus 1 पर यहाँ पर minus 1 रखें, तो यह क्या हो जाता है, minus 1 यह प्लस 1 हो जाता है, plus 1, minus 1 यहाँ बद जाएगा, यहाँ हो जाएगा अपने पास, minus 1, minus 1, plus 1, तो यह 0 नहीं हो गए, इस तरह है, तो हम यहाँ पर apply कर सकते हैं, आराम से, जो अपने पास formula लिखाया था, मैंने वह formula apply करना है, मैंने यह formula लिखाया था, ban upon fd, e to power alpha v, बराबर, अगर 0 नहीं हो तो, e to power ab, बारा जाएगा, d upon alpha v, इस तरह से change हो जाएगा, अब हम यह करते हैं, आपर, तो यह e to power minus x है, तो यह d minus, d square जंट d1, d minus 1 लेखे देंगे, यह करेंगे, तो इसको हम करने लिखे 1 upon, d square, d minus 1 का whole square, plus 1, plus d minus 1, इस तरह यह change हो गया, इसी तरह, यह b e to power minus 12 है, और यहाँ पर क्या है, d minus 1 का whole square, minus d, plus 1 हो जाएगा, यह तो यह d minus 1 होगा, अंदर, plus 1 हो जाएगा, plus 1, यह हो जाएगा, और यह होगा, sin next, तो यह आगा अपने पास, b e to power minus x, यह आगा अपने पास, इसको हम यह कट गया, और इसको क्या तो हमने आएगा, d square, minus 2d, plus d, plus d, minus, plus 1, यह multiply में आगा इसके, multiply में थाब हो आगा अपने पास, d square minus 2d, plus 1, minus d, plus 1, और यह आगा, plus 1, यह आगा, यह आगा, इस form में बदर खुल गया यह, तो इस form में खुलने के बाद हम इसको लिख सकते हैं, यह आगा, d e की पावर, minus x, अपोन, यह में पास, d square, plus d, plus 1, यह आगा, d square, minus 3d, और यह आगा, आपने पास, 1, plus 1, 2, plus 1, 3, plus 3, sin, 2x, यह 2x था, शुरूँ से है, sin 2x था, आपने पास, में यहाँ गलती किती, sin 2x है, तो यह 2x ही चलेगा, 2x, यहाँ पर 2x होगा, और यहाँ पर भी यह 2x होगा, sin 2x, अब यहाँ पर हम, यहाँ सिंपली, d square कि जाएकर, minus a square, minus a square मितलब, minus 4, minus 4 रख देते हैं, यहाँ पर, तो यह आजाता है, आपने पास, b e की पावर, minus x, बन अपन, minus 4 होगा, तो यह जाएगा, d minus 3, और यह होगा, आपने पास, minus 4 होगा, तो minus 3d, और यह होगा, यह होगा, आपने पास, plus, minus 1 यह होगा, इसके पाद हम इसे, minus sign common ले सकते हैं, minus or sign, 2x, यह होगा, आपने पास, b e की पावर, minus x, बन अपन, यह minus sign common ले लिया, और यह 3d, plus 1 बन गया, इसका हमने multiply कर लिया, यह कर लिया, multiply d minus 3, and 3d, plus 1, इसका multiply करने पर यह आपने पास, 3d square, minus 9d, plus, minus 9d, और यह, plus d, minus 3, minus 3, यह आपने पास, यह हमसे गलती हो रही है, कहीं पर, और वो गलती क्या है, वो चैक करने के लिए हम देखते हैं, देखते हैं, hello friends, हमने इसमें जो गलती किती है, वो थी है, अपने पास, d minus बनकर, बनकर, अपने, d square minus 2d लेने चाहिए था, minus 2d बाद जायता, यह अपने पास minus आजाएगा, यह minus आजाएगा, बस यह कलती है, अपने पास, minus, minus, दुर कमोने बे प्लस आजाएगा, तो यह अपने पास, d plus 3 का गुणा होगा, 3d plus बस बसे, तो 3d square plus 9d plus d plus 3, यह आपने पास, यह आप लिए सकते हैं, 3, इस पे तो यह आजाएगा अपने पास, जो अपने पास बदल के आएगा, बहर आएगा, b e की पावर minus x, और यह minus 4 से multiply हो, तो minus 12, minus 12, plus 3 हो जाएगा, minus 9, तो बन अपने 10d minus 9, send 2x, यह आपने पास, अब इसको solve करने के लिए हम 10d plus 1 को उपने से multiply कर लेते हैं, तो b e की पावर minus x, बन अपन, 10d, 10d minus plus 1 का जो multiply है तो 100d square, minus 81 हो गया, और यह 10d plus 1, 10d plus 9, send 2x हो गया, अब यहाँ इस पे यह apply कर देते हैं, यहाँ पे यह apply करने के बाद, जो अपना solution आता है, वो आता है अपने पास से, यह apply और differentiation करने के बाद, जो अपने पास solution आता है, वो देखते हैं, वो solution क्या आएगा, उस solution को निकलने के लिए हम, यह अपने पास 10d minus 981, यह apply क्या तो यह 480 बना जाएगा, बी इक पास minus x है, अपन बना पन 481, 481 यह हो गया, और यह 10d, तो यह sand 2x है क्या होएगा, यह cost 2x होगा, 2 cost 2x, यह 10d है तो 20 होजाएगा, 20 cost 2x plus 9 sand 2x, यह होगे अपने पास, अब यह होने के बाद हम आरपा जो solution होता है, वो cf plus pi के form में लिका जाता है, cf plus pi, cf जो हमने सबसे पहरे निकाला था, वो लिख दिनगे हम यहाँ पर, यहाँ पर cf लिख दिनगो, जो pi जो अब निकाला है यह इसको निकाला है, pi बराबर है, इन दोनों को हम एक साथ लिखके जो भी आता है अपने पास, वो solution हो जाता है, हाँ friends, अब जो हम आगे जो topic पढ़ेंगे वो होता है अपने पास, अगर अब बन अपन, fd, x.v की form में हो, यह form में हो, और हम where v is a function, of x and y, यह हो तो, हम यह case solve करते हैं, यह देखते हैं, अब friends, यह हो तो हम पहले हम simply जानते हैं, d, xv वराबर क्या होता है, xdv plus v, और d square xv, इसके differentiation कर देंगे तो वा जाएगा, xd square v plus 2dv, इसी तरह हम यह हम कहते चाहते हैं, dn xv बराबर यह क्या होगा, यह होगा हमने पास, xd n v plus n d n minus 1 v, equal to जिसको हम लिख सकते हैं, xd n v plus d upon d d of d n v, यह लिख सकते हैं हम इसको, जो अपना जो general form होगी वह जाएगा अपने पास से, fd xv बराबर आ रहते हैं, general form, x, fd v plus d upon d d, fd, यह कुश्टेक में बंद dot v, यह अपने पास जो general form आ जाते है, fd xv बराबर x dot fd v, कुश्टेक बंद d upon dx, fd कुश्टेक बंद v, यह रहते हैं, अब इससे मैं निकालना क्या होता है ओम निकालते हैं, हम निकालना होता है 1 upon Fd , ऑप D-D where, where, जहां, जो होता है, वो होता है, मैनिस F-D, 1 upon, नहीं, फिंट से, अब यह बीद आगा है, अब इसे हम क्या निकाल सकते हैं? इसे हम निकाल सकते हैं, 1 upon FD, क्यों, इसको इसको निकाल सकते हैं, और X और B को रखें, खाली है, अपने पास, यह चो निकालना होता है नहीं होता है तो इसको नकालने के लिए जो वह आजाता है बन एक्स बन अपॉन एफटी वी प्लस डी अपॉन डीडी वन अपॉन वन अपॉन एफटी वी या जाता है अब इसी तरह हम फॉर्मल जेनरेट कर सकते हैं अगर कहीं पर हमारे पास यह दे रखा होगी वन अपॉन एफटी एक्स उसक्वर वी दे रखा तो सिंपली इस तरह प्रोसस अपनाने के लिए अपना के यहां एक्सवर बी लेकर चलेंगे हम यहां पे सबीत जगरें तो खंक दुब आएगा वो कुछ तरह रहीगा अपना पर ऐस्टी बन अपॉन का अफटी वी प्लस टू एक्स डी अपॉन डी डी यापन अपन अफटी आफटी वी प्लस अचे डी स्क्वर जाए आ है डे डी श्कोएर बनन आ अपोन FD ओफ बी सफ यह यह जा comment लैकिन दिः स्क्वर्ट के निकाले सब्सक्राइब देटो टेकर में सेंपल यूनिघ्या पूज़ने अधर कि पुझा जाता इस्किन उस्क्वरसथ किशा हूज हम आब आब एक example लेते हैं इसो समझने के लिए इसो simply हम कैसे समझ सकते हैं वो समझने के लिए हम एक example लेते हैं Example अपने पास d square y upon dx square plus dy upon dx equal to x cos b यह अपने पास फोर्म यह है अब इसको solve करने के लिए सबसे पहले हम हुआ है जिसा x अमिकर्ण निकालते हैं सा x अमिकर्ण के लिए m square plus m equal to 0 तो m बराबर आ जाता है 0 and minus 1 तो cf अपना आ जाता है c1 plus c2 e की power minus x यह आ गया अब हम pi निकालते हैं pi निकालने के लिए ban upon fd qx करते हैं cos x यह आ गया है इसको हम लिख सकते है ban upon d d plus 1 x cos x की लिख सकते हैं अब हम इसको solve करने के लिए अपने पास फॉर्मूला होता है उसके according करते हैं क्योंकि x dot v वाला formula है यह हम एपलाई कर सकते हैं जो वह formula क्या होता है यह होता है अगर बन upon d x भी होता है एक्स आ गया जाता है बन upon fd v चोटा question चलो बन upon fdd बन upon fd v यह होता है तो यह formula एपलाई करने के लिए अपने पास आ जाता है वह होता है एक्स आ गया बहर बन upon d square plus d cos x plus d upon d d इसका differentiation करो बन upon जो fd होता है d d plus 1 इसका differentiation करके और यह cos x यह आगा अपने पास तो अब यहां पर हम simply a square plus d minus a square a square बाराव क्या है minus a square बाराव बन a square बाराव बन है तो यह minus a square मां minus 1d square यह एपलाई कर जाते एक्स यह दा d minus 1 d square तो d minus 1 रख दिया तो d minus 1 change कर जाते इसको यह आगा cos x plus इसका differentiation करो जोसको differentiation करने के लिए पहले हमने इसका इसके फ्रेक्टर बना लिये 1पूण d-1पूण d-1 यह फ्रेक्टर बनके आगा इसके cos x यह आगा अपने पास अब इसको हम आगे शॉल्व करने के लिए यहां पर हम सोल्व करने के लिए d-1 को उपनी से multiply कर देते हैं तो यह x d plus 1 d square minus 1 हो गया cos x plus minus 1 upon d square plus 1 upon इसका depreciation तो d square आ गया अब इसका depreciation करेंगे view open b की नियम से तो जहां पर यू यू तो constant b minus 1 upon d square आ गया यह आ गया d square plus 2d plus 1 आ जाए गया इसका cos x यह आ गया अपने पास उसके बाद हम इसमें यहां पर फिर से apply कर देते हैं तो यहां पर minus 1 रख देते हैं तो x minus 2 d plus 1 cos x यह हो गया अब यहां पर हम इसको अंदर ले जाते हैं तो minus 1 upon d square cos x plus 1 upon d square plus 2d plus 1 dot और यह हो गया cos x अब यहां पर तो इसका हम हम simply differentiation कर देते हैं x minus xy2 d इसका हो गया cos x का क्या हो गया minus sin x plus cos x यह हो गया बंद से cos x हो गया minus इसका यहां simply दो बार integration करते हैं दो बार integration करने पर एक बार तो sin x आएगा sin x से इंटेगरेशन करेंगे तो प्लस cos x आजाएगा minus cos x आएगा जो कि माइनस की प्लस में बार जाएगा cos x plus यहां पर हम sin यह बराबर क्या है 1 तो minus y square apply कर जाते हैं तो minus 1 आजाएगा minus 1 से minus 1 चला जाएगा तो यह आजाएगा बन upon 2d cos x जो इसको हम लिख सकते हैं x upon 2 minus sin x plus cos x और यह आगा प्लस cos x प्लस यह आगा अपने पास बन upon 2 बन upon 2 और cos x से समाक्रान क्या होता है sin x यह हो गया यह अपने पास pi आगया अब जो इसका हम solution लिखते हैं solution लिखते है solution y बराबर लिखते है cf plus pi जो cf था अपने पास c1 plus c2 e power minus x तो यह आगा c1 plus c2 e power minus x plus x by 2 cos x minus sin x plus cos x plus 1 by 2 sin x यह आगया अपने पास solution इसका यह question जो था वो राइस्तान उनिवर्स्टी दोजार आठ में दोजार चोदे में पूछा गया है कि है कि है कि हम अपर देख चुके हैं कि असर गुणा को वाल रिक एक अक्कुल समय करने के जो फॉर्म होता है वो यह प्लसएवन टीफ़ एन माइनस बन फ्लस डौट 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 एन एकल टूवाइड डौट तो फूयट इसको में यहाँ पर एक्ड लिग देते अब यह वाई है वाई वाई इकोल तो हम यहां से बना पूब अपन एकन निकाल लेते हैं हम यह भी देख चुके हैं अगर QX व्राबर एक पावर एक्स हो तो अपने पाश स्वाइश दोग फॉंड बन गाते हैं अगर लोट जिरो उसके हम ऑनि जय को अजका में इसके पहर इसे कर देते हैं सब्सक्राइब को प्यूली की भातेस्ट और hints को Talk कुछे फिर जिक्या वर ये फर दिजा यह तो इसको लिखने के लिए आफेक्टर्स अफटर्स बना रहते हैं और'' पावर ''A'' उसको बनव ञुआए आप आप अब दूसरा हमने लिए सब्सक्राइब जी होडा है ऍछे हम बने से इस गाउन डेक्टर्स death दे का दा कीज है और sin Ax और cos Ax वो तो ऐसे condition में f-a² ब्राबर देखते हैं अगर वो 0 नहीं है तो कौनसा फॉर्मुलार और 0 है तो कौनसा देखते हैं और f-a² नोट 0 है तो बनापॉर fd² sin Ax ब्राबर होता है बनापॉर f-a² cos Ax और अपना यह होता है बनापॉर fd² cos Ax ब्राब होता है बनापॉर f-a² cos Ax और अगर यह –a² तो 0 हो तो 0 हो तो यह उसमें एक फेक्टर बनेगा fd² plus a² बाकी जो भी उसमें तो हम एपलाई कर देंगे चीटे यह एक फेक्टर बनेगा तो बनापॉर fd²-a² sin Ax ब्राबर होता है x upon 2a cos Ax और बनापॉर fd²-a² cos Ax ब्राब होता है –x upon 2a sin Ax यह अपने फर्मूलें जो कि जरूर है याद रखने के लिए और यह पहले पहले की बीडियों में इसको हम सो कर चुके हैं कि कैसे आते हैं बीडियों और अब हम देखते हैं यहाँ पर आज हम देखेंगे आज हम देखेंगे कि अगर बनापॉर fd x power m मतलब qx ब्राबर है आज देखेंगे हम qx ब्राबर x power m के फॉर्म में हो वेर m में पॉजिटिव बनटी जाए जया m कोई भी एक ध्राद में पूर्णांग होगा अब ऐसे करने के लिए हम सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए हम fd बराबर d minus alpha d minus alpha को कुछ न कुछ उसका partition बना लेंगे हम तब उस condition में क्या करेंगे y बराबर जो होगा वो अब f.d minus alpha x power m होगा इसको लिख सकते हम माइनस alpha minus alpha को में ले लिए तो यह गया बन माइनस d upon alpha ही आ गया इसको लिख सकते हम माइनस 1 upon alpha इसको हम प्रिशार कर देते हैं मतलब 1 minus d upon alpha की inverse इसका प्रिशार कर देते हैं तो बहुता है बन माइनस 1 upon 2 बन प्लस d upon alpha plus d square upon alpha square plus dot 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 dm plus alpha m प्रिश चलता जाएगा यह प्रिशार उसके वह अपना 1 minus x का inverse वह वह होता है 1 plus x plus x square plus x cube इसके वह हमने इस प्रिशार को खोला है यह हो गए प्रिशार उसके बाद यह 1 minus 2 1 minus alpha तो यह है 1 minus alpha और यहां पर x power m है तो यह x power m को अंदर ले जाएंगे तो यह उसके दो बार differentiation होगा तो m, m minus 1 x power m minus 2 upon 3 upon alpha alpha क्याता अपने पास यह alpha यह alpha यह alpha यह alpha चलता है तो alpha यह रहेगा alpha square यह इस तरह प्लस डॉट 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 यह आ जाएगा last में जो m factorial वाला कर यह इसके करेंगे तो वह आ जाएगा पर पास m factorial upon alpha m और इससे बाकी के जो भी इंतर बनेंगे वह 0 हो जाएगा क्योंकि x power m से ज्यादा बार differentiation करेंगे तो 0 हो जाएगा clearly अब इसके जो जन्रल फोर्म होती है वह होती है जन्रल फोर्म में हम fd को इस तरह लिख लेते हैं d-alpha 1, d-alpha 2, d-alpha n तो हम by बराबर लिखते हैं बनापों d-alpha 1, d-alpha 2, d-alpha n, x power m अब पर हैंसे हम इसके partial factor बनाते हैं partial factor जैसे मान लेते हैं partial factor बन कहा है d- a upon d-alpha 1 plus b a2 upon d-alpha 2 plus a3 d-alpha 3 इस तरह के partial factor बन जाते हैं तो फिर इसका हम आगे हम इंबर करने के लिए a1 upon d-alpha x power m plus a2 upon d-alpha 2 x power m plus dot dot चलता जाए गए इस तरह से हम इसके solution नकालते हैं और इसके बाद हमने यह formula में बेल रुखने होती है और इसके बाद solution आ जाता है अब हम इसके एक example ले लेते हैं अब हमने यह example लिया है हमने यह example इसलिए लिया है कि हमने जो तीछे दो कंडिशन पड़ी थी इसके पाव एलफाक से रहे हम जो sign x बराबर दो कंडिशन पड़ी थी उनको भी हम इसमें solve कर सके हैं और जो प्रानी गुड़े अगर आप नहीं देखिए तो उसका solution आपको यहां से भी मिल सकता है उनको समझने के तरी का यह यहां से भी समझ सकते हो आप इसलिए हम यहां पर इस तरह का example ले रहे हैं अब इसके लिए हम पहले cf निकालते हैं cf सबसे पहले हमारी यह के रहे के कंडिशन होता है solution करने से सबस्पवल cf निकालते हैं ऑलनी यह था स्ग्ध मिकर्ण होता है मैं जान्व हम सब्मीकर्ण होता है ya d इसको हमCo ःविन्ग हम में सब थिया लिख सकते है d4 प्लस 2DQ प्लस माइनस 3D स्क्वार एक्वल टू यह हो गए अपना X स्क्वार प्लस 3E की पावर 2X प्लस 4 सैन एक्स अब हम साइक्समीकर निकालना होता है अब साइक्समीकर निकालने के लिए हम क्या करते हैं जो यह अपने D की जगह हम M लिख लिए तो D की जगह हमने M लिख लिया M4 प्लस 2MQ प्लस माइनस 3M स्क्वार इक्वल टू जो भी RSS में होता है उसको 0 दे देते हैं अब हम M की बैलू के लिए M स्क्वार कॉमर आ जाएगा इसमें से अंदर क्या बच जाएगा M स्क्वार प्लस 2M माइनस 3 इक्वल टू 0 यह आ गया तो M बराबर क्या होगा M स्क्वार M माइनस 1 M प्लस 3 इक्वल टू 0 इससे अप्टर प्लस M बराबर आ गया 001 और माइनस 3 अब इसका हम C F के इसे लिख सकते हैं यह दो बार है C F लिख सकते हैं उसका C1 प्लस C2 X E की पावर 0 X जो की 1 हो जाएगा लिखने इसको कुई मतलब नहीं है प्लस C3 E की पावर X प्लस C4 E पार माइनस 3 X यह इसका C F आ गया अब निकालते हैं P I Particular Integer P I निकालते हैं P I निकालने के लिए हम बनापोन F D और Q X निकलते हैं तो बनापोन F D की जगह आजाता है अपने पास D स्क्वार D माइनस 1 D प्लस 3 या जाता X स्क्वार प्लस 3E की पाव़र 2X प्लस 4 Sine X यह आ गया अब इसको हम सबसे पहले अलग कर लेते हैं इनको 1 अपोन D स्क्वार D माइनस 1 D माइनस 1 x स्क्वार प्लस 1 अपोन D स्क्वार D माइनस 1 D प्लस 3 3E पावर टी 2x plus 1 upon d square और इसको लिख सकते हैं इसको क्योंकि अंदर sin x में d square वाले function चाहिए तो इसमें multiply कर देंगे तो यह जाएगा आपने पास d square plus 2d minus 3 और 4 sin x हम इसको equation number 1 दे देते हैं equation 1 number 1 हम दे दिया और अब हम एक यह को अलग अलग solve करते हैं now पहले हम इसको solve करते हैं यह आ जाता है 1 upon d square d minus 1 d plus 3 x square अब यह solve करने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं इसकी partial factor बनाते हैं इसकी इन दुरों के partial factor बनाने को इसको करते हैं तो इसमें से हम क्या लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं 1 upon d square इसका अंदर multiply करने पी आ गया है अब इसमें से minus 3 common लेते हैं हम माइनस 3 common लेते हैं 1 upon 3d square minus 3d square आ गया है यह अंदर बच गया है 3d square और यह आ गया है 1 minus d square plus 2d upon 3 इसका minus 1 whole inverse आ गया है अब इसके inverse को हम फॉर्ट इसको खुल देते हैं 1 upon x के बार inverse क्या होता है जो हमने पहले लिखा यह था 1 minus x का inverse बरावर क्यों होता है 1 plus x plus x square plus x cube यह होता है इसके हम इसको खुल देते हैं तो इसको खुलने पर आ गया है minus 3d square दुबार रही इसको खुलने बन plus x x यह है अपना d square plus 2d upon 3 plus यह d square plus 2d upon 3 का whole square plus यह चलता जाएगा इस तरह सोर यहां पर अपना x square चल रहा है x square चल रहा है यहां पर यहां पर x square है तो हमने इसलिए ज्यादा आगे नहीं कोला क्योंकि x square है highest power 2 है तो highest power 2 है और आगे तो qy गउस में high q आजाएगा बाकिक रम 0 हो जाएँगी तो हमने यहीं नहीं तो कुला इसको माइनस 3d square बन प्लस d square अपन 3 प्लस 2 अपन 3d d की power 4 से मतलब कोई है नहीं हमें लिखना नहीं है d की बाला भी नहीं लिखते हैं क्योंकि वह 0 हो जाएगा तो हमसे यह लिख रहेते हैं अब हम वर से डिप्रेंसेशन कर देते हैं अंदर ले आके तो यह हो जाएगा माइनस 1 अपन 3d square यह x square रहा यह दो बार अपकलिन हुआ तो यह सम्पिली अगर 2 और 3 नहीं चाहिए प्लस 2 अपन 3d इसका हो जाएगा इसका 4 x अपन 3 इस बार दो बार हुआ तो यह हो गए 8 अपन 9 बाकी टर्म जोग में वह 0 हो जाएंगी तो हम इसको और solve करें तो इसको लिख सकते हैं माइनस बन अपन 3d square x square प्लस 4 x upon 3 इन दोनों को जोड़ देते हैं तो यह आजाता है अपने पास 12 upon 9 यह आगर है अब माइनस d square का मतलब है हम दो बार इसका integration और करना होगा तो इसका दो बार integration कर देते हैं तो integration करने पर इसका यह जाएगा minus 2 upon 3 क्योंकि d square उपर जाएगा minus d inverse d power minus 2 होगा जिसका मतलब हो दो बार integration करना है इसका दो बार integration करने पर जाएगा एक बार तो आगा x q upon 3 पर इसका करेंगे तो x power 4 upon 4 तो 3.4 और आबर है इसका करने पर एक बार तो आगे पर एक बार तो बार ले लो बार 3 और आएगा तो यह जाएगा x q 4 upon पहले 6 था 6 into 3 यह आगया प्लस इसका करेंगे तो यह जाएगा 12 upon 9 dot एक बार तो x आएगा दूसरे बार आएगा x square तो 2 dot x square यह आगया प्लस एक बार integration करने पर कोई c बनाएगा इसका लिखना की तरुत नहीं क्योंकि उस c1 or c2x यह जोड़ जाएगे जोज़ जाएगे जोज़ जाएगे इसमें जोड़ सकते हैं उनको यह अपने पास c1 or c2x है न जोड़ जाएगे तो कोई लिखनी मतलब नहीं है उनको तो यहां दाएगा अपना इस तरह से question बंद यहां दाएगा question number इसको और solve करें तो minus 1 upon 3 x power 4 upon 12 यहां गया अपना plus 2 upon 9 x cube plus यहां गया अपना 6 upon 9 x square यहां पर हमने यहां पर एक गलती किया है यहां पर 9 6 14 आथा यह 14 आथा जो यहां पर हमने यहां पर एक गलती की थी इन दोनों जोड़ने में 12 upon 9 आएगा 14 upon 9 जो किया आएगा अपने पास 14 यहां पर आएगा 7 upon 9 x पर ही आगया इसको equation number 2 दे देते हैं हम solve करते हैं दूसरे दूसरा पार्ट इसका यह यह वाला पार्ट solve करते हैं बन आपूंदी स्कॉयर दी माइनस बन डी प्लस टू दी प्लस थ्री और एक पावर क्या है थ्री पावर टू एस थ्री एक पावर टू एस यह है अम इसको solve करना होता है इसको solve करने पर देखो एक यह बरावर टू रगने पर कहीं भी जीरो नहीं हो रहा है तो simply हम यह बरावर टू रख देता है यह बरावर टू रख देता है अपना पर फोर 4-1 1 2-1 1 और 2 प्लस 3 एक्वल टो हो गया 5 3 e की पावर 2 x है तो यह है गया 20 3 अपॉन 20 e की पावर 2 x यह हो गया 3 अपॉन 20 e की पावर 2 x equation number 3 दे देते हैं अब हम इस टर्म को solve करते हैं इसको तो इस टर्म को solve करने के लिए हम निखलेते हैं बन अपॉन d square और क्योंब दी square प्लस 2d-3 d square प्लस 2d-3 sin x यह है अपने पास अब इसको solve करते हैं sin x multiplication 4 sin x है 4 sin x है अब हम इसको solve करते हैं sin x d square और minus 1 रखने पर 0 नहीं हो रहा तो इसको रख देते हैं बन अपून d square और minus 1 d square minus 1 यहां पर रखा तो यह आपने पास 4 sin x जिसको मोड लिख सकते आगे minus 1 से multiply करें minus sin आजाएगा आगे और यह आजाएगा अपने पास 2 common लिखे d-2 4 sin x आगया तो इससे यह गर कट गया 2 आगया अब हम d-2 यह नहीं चाहिए तो d plus 2 का उपर नीचे multiply कर देते हैं d plus 2 यह हो गया d square minus 4 2 sin x अब sin d बराब minus square और जिरू नहीं यह रहा तो हम minus with d square कर जाएगे simply minus 1 रख देंगे d plus 2 और sin यह 0 नहीं आ रहा तो यह आजाएगा अपने पास minus 5 और minus कर दो यह पहले यह है minus 2 sin x यह आगया minus minus plus हो जाएगा यह आजाएगा 2 upon 5 d plus 2 sin x अब इसके simply हम differentiation कर देते हैं तो आज एगा 2 upon 5 cos x plus 2 sin x यह आ गया इसको हम equation number 4 दे देते हैं अब हम देखते हैं equation number इसमें यह था यह था और यह था तीनो term की value पहली term की value जो यह यह है 3.1 power 2 x यह term थी यह आ गया अपने पास simply solve करने पर 3 upon 20 1 power 2 x और इसको solve किया तो अपने पास यह term थी इसको solve किया तो अपने पास आ गया 2 upon 5 cos x plus 2 sin x अब हम इनको एक साथ रगने पर from equation 2 3 & 4 by 2 3 & 4 equation 2 3 & 4 से अपने पास क्या आ गया PI बराबर आ गया 3 को लग देते हैं minus 1 by 3 x power 4 upon 12 plus 2 by 9 x cube plus 7 upon 9 x square plus 3 upon 20 c e to power 2 x plus 2 upon 5 cos x plus 2 sin x cf pi आ गया अब हम से general solution जो लिखते हैं general solution लिखने के लिए हमें कुछ नहीं करना होता है general solution जो होता है बहुत होता है cf plus pi cf plus pi दोनों जो अपने निका रहे था cf यह था अपने पास cf यह रहा c1 plus c2 x plus c3 e to power x plus c4 e to power minus 3 x c4 e to power X per 4 upon 12 plus 2 upon 9 x cube plus 7 upon 9 x square plus c4 e a to power 2 x plus 2 upon 5 यह कोई स्टेक में था कौसा एक्स प्लेस टू सैन एक्स यह था अब सी एफ और प्लेस दोनों को लिख देते हैं एक साथ तो अपने जो जंडर सोलुशन आजाता है जंडर सोलुशन वाई बराबर आजाता अपने पास c1 plus c2 x plus c3 e को आफ एक्स प्लस c4 e को प्लस 3 x plus 3 upon 20 e को आफ 2 x plus 2 upon 5 2 sin x plus cos x minus 1 upon 3 x 4 upon 12 plus 2 upon 9 x cube plus 7 upon 9 x square इस तरह हमें इस तरह के equation solve हो जाते हैं अब हम आगे आगे जो पढ़ेंगे वह होगा एकी पावर ax.b की फॉर्म में हो या जो भी और भी टर्म होंगे उनको हम आगे पढ़ेंगे यह question हम फिर बता रहे हैं राजस्थान इस तरह का आता है question और वह भी 6-7 नमबर का आता है पूरा राजस्थान उनिवर्सिटी राजस्थान आर यू ब्रज कोटा और जो भी उनिवर्सिटी हैं सभी में आता है जैसे की कि आता है अजया है में आता है यह निवर्सिटी राजस्थटी कोटा है है यह जो पढ़ा और जो पढ़ना है वह पढ़ना है बाहतून आता है थेंकियु बाइ बाई गूड़नाइट अब हम जो पढ़ना है वो पढ़ना है variation of parameters variation of parameters पढ़ने से पहले आप हमारा channel share कीजिए subscribe कीजिए like कीजिए comment कीजिए और कोई भी जो आपको topic पढ़ना है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको आप पर comment कर सकते हैं उसमें मैं आपको video बनाऊंगा और आपको जिरूर समझाऊंगा चाहिए तो आप मुझे WhatsApp कर सकते है WhatsApp WhatsApp नमबर है मेरा 9460689761 यह मेरा WhatsApp नमबर है आप इस नमबर पर WhatsApp कर सकते हैं जो भी आपको topic चाहिए वह मैं आपको समझाऊंगा अब हम पढ़ते है variation of parameters यह विदी यह विदी उसी रेक्षिक अपकर समय करणों के लिए लाग होती है अच्छी तरह से जिनका हमें जो पूरक फलन होता है वह ग्यात होता है अब जैसे कि हमारे पास कोई इसका solution करने के लिए हमारे पास जो कि एक equation होगी अच्छी दिए कोटिए की होगी डी स्क्वार अपॉन डी एकस स्क्वार प्लस पी डी वाई अपॉन डी एक्स प्लस क्यूवाई एक्वटू आर इसमें कोई अपने पास एक एक्वेशन होगी अब मान लेते हैं हम इसमें मान लेते हैं कि वराबर है एव प्लस बीवी इसका सी एफ में कॉंप्लिमेंट फंक्षन है यह सी एफ मान लिया हमने इसमें जहां वेर एंड वी और कॉंस्टेंट हमने यह मान लिया है तो इसके समाक्राइब के वह असल होंगे वह इस तरह से आएंगे इसके पार वाई की इसमें रख देते हैं तो यह आजाता है अपने पास मतलब वाई की वाई की वाई पूंट दी आसी वेल्ट रखेंगे तो बात में यह तो आएगा वह तो कॉम अना के 0 हो जाए क्योंको CF की तरफ और वाई और CF नकालने के लिए हमको इसको 0 लेंग चलेगा यह लिंग हम डी स्कूर बाई अपॉंट डी एक्स स्कूर प्लस पी डी बाई अपॉंट डी एक्स प्लस क्यू वाई एक्कुल टू जीरो CF के लिए हमारे पास रा IQ equal to zero question number two दे देख सको कई दूसरी equation आते वो आते हैं अपने पास B2. जी प्लस तो डी एक्सट प्लस प्लस डी बावन डी एक्स फ्लस Q, V इकवी इपकोल टुजीरो त्री यह आगया लेकिन हमारे पास सोरीशन मानते हैं वहु तरेके यो बडाबर गदेखते उन्हेशन हो स्चेंट हूंगे इस बार अब निया विको इस तरिशन माना कि को एक से फलने तो इस कंडिशन में पास यहाँ गया डी बाई अपूर इसको लिए अपने पास यह भुए अपने पास है पिलस U को छोड़के DA upon DX plus V को छोड़के DB upon DX plus V को छोड़के DB upon DX यह आ जए आ गए अपने पास अब यहunta हमारे पास E और V जो ग्याते हैं तो हम इसको A और V के प्रिकार करते हैं E और V इस तरह स्चूज करते हैं कि अपने पास तो U D A upon D X plus V D B upon D X equal to 0 हो जाए जब हमार पास ये 0 हो गया U D A upon D X plus V D B upon D X या इसको में ये लिख सकते हैं U A 1 plus V B 1 equal to 0 equation number से ये जब हमार पास 0 हो गया तो हमार पास U D U upon D X plus V D B upon D A U D A upon D X plus V D B upon D X ये 0 हो गया लेकि ये दी ये तो अपने पास बचा है तो D Y upon D X पराबर क्या बच गया इसके बाद अपने पास A D U upon D X plus B D B upon D X ये बच गया अपने पास अपने पास अपने पास अपने पास अपने पास इसका एक बार फिर से डिप्रेंसेशन कर देना है यह देगा D square by upon D X square equal to A को छोड़के D square U upon D X square plus इस बार D U upon D X को छोड़ दिया तो D U upon D X D A upon D X ये हो गया अपने पास प्लस इस बार B को छोड़ दिया यह P D SQUARE Y upon D S SQUARE PLUS P DY upon D S PLUS Q A EQUAL TO R इसमें रख डेते हैं यह VALUE तो यह VALUE रखने पर या जाता है इसको हम इसको हम यह लिख सकते हैं इसको अगर यह लिखना चाहइए डी SQUARE Y upon D S SQUARE SQUARE PURS SIMPLICITY के लिए यह यह डी दी आपान दस्क्वार है दीओ दी ओहे तो आ U2 प्लस है कर दोखना है वोन वन प्लस है वी बीड़ी प्लस है दोखना है कि इसकिता है इसको यह लिख शकता है इस तरह से लिख से व दीवार यह रो रहा है कि जो째 है तो इसको में रख देते हैं आपने पास ये यूटू प्लस एवन यूवन प्लस अभी वीटू प्लस बीवन वीवन या गया प्लस अब इसमें प्लस एक प्लस एक उपने पास एक प्लस यू एवन प्लस यू यू एवन प्लस वी वी वन यह आ गया अब यह अपने पास आगे QY तो एग देते हैं प्लस QY था अपने पास AU प्लस BV एक्विल टू और है अपने पास अब फिर्म्न सबेसर में से A को में लेने कुछ करते हैं तो A लेने कुछ के दो A आपने पास यह आ गए यहां से U2 प्लस यह आपने पास क्या था यह पर पास yeah sorry friend यह तो पर पास ut 0 आया लेकिन Kyoto यह था यह था U1 यह आपने पास जो आया था हमने गल्स लिका है यह यह लिकान सभी है लेकर इसके नोट्रेशन हमने यहां पर यह बाला ले लिया है तो इसको हम नहीं लेना है नोट्रेशन लेना है U1A मतलब U1A plus V1B यहीं लेना था तो इससे अपने पास एक कोमर आया है तो प्लस P U1 यहां गया प्लस यहां से क्यू यू प्लस यहां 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 आगया अब अब बी को मन लेते हैं तो बी आ ने बी को मन लेने पर यहां जागया V2 प्लस P V1 प्लस Q V यहां गया प्लस A1 U1 प्लस B1 V1 एक्वल टू और यहां आगया अपने पास अब यह यह आगया अपने पास तो A1 B1 इसको हम और शॉल करते हैं तो अपने पास जो अपने पास जो में तो कंडिशन निकाले थी वह थी अपने पास की यूटू प्लस Q U एक्वल टू जीरो हो रहता है एंड वी टू प्लस प्लस क्यू वी टू यह दो जीरो हो जाएंगे तो अपने पास जो बचा है वह आपने पास यूटू प्लस बी वन वी वन एक्वल टू और यह अपने पास क्विशन आगई तो आपने पास जो आती है वह तो कंडिशन आती है जो कंडिशन आती है वो होती है अपने पास a1 upon minus v ब्राइवर b1 upon u equal to r u v1 minus v u1 यह फिल्स हमें matrix विदी से solution किया ता matrix विदी से हम पहले पता चुके है matrix विदी इससे अपने पास इसको हम और solve करते हैं तो यह आजाता है d a upon dx equal to a1 और a1 वराबर क्या जाता है a1 इसको multiple कर देते हैं तो यह आजाता है अपने पास minus v r upon u v1 minus v u1 यह आजाता है और dv upon dx वह आजाता है अपने पास b1 dv upon dx वह आजाता है तो u का इदर multiply कर दिया तो यह आजाता u r upon u v1 minus v u1 यह आजाता है यह हम दे सकते हैं तो u और v है ना u u and v अपने पास u and v यह जोनों यह गात्य स्वतंत रहे हैं इसलिए कभी भी इसके solution के लिए यह u v minus v u1 equal not 0 होना चाहिए यह 0 हो गया तो condition satisfy नहीं करेगी solution नहीं हो जाएगा जो यह कहलाता है यह कहलाता है जो होता है जो होता है यू v u1 और v1 यह equal not 0 होना चाहिए अब इससे हम solve करने पर यह बराबर हम इसका integration कर देते हैं तो यह बराबर आजाता है आपने पास माइनस बाहर माइनस बाहर इंटेग्रेशन ओफ वी आर यू v1 minus v u1 यह आजाता है एंड बी बराबर जो आजाता है वह आजाता है अपने पास यू आर यू v1 plus यू v1 minus v u1 यह आजाता है इसको तो हम इसको हम ले लेते है fx को एक्स अपनलन आगा प्लस c1 इसको ले लेते है fgx plus c2 यह आगए अपने पास अब यह माना हम जो कुशन नंबर फूर थी यह y बराबर au plus vv क्योंकि a और v के value आ चुके है उसमें रख देते हैं तो इसमें रख देने पर यह आजाता है अपने पास y बराबर u fx plus v gx plus c1u plus c2v जो की समिकर्ण कर complete solution होता है जो की u fx plus v gx plus v1 c1y plus c2y यह समिकर्ण कर complete solution होता है अब इसको हम और अच्छते समझने के लिए एक दो एक्जामपल लेते हैं फ्रेंट्स यह अपने पास एक्जामपल जो प्रोल्म दी गई है यह है x square d square y upon dx square plus x dy upon dx minus y equal to x square e की पावर x से फ्रेंट्स इसको हम मैं आपको जो suggestion देने चाहूंगा वह होगा यह variation of parameters मेरे में थड़े इस विद्धी से तभी solve करें जब दिया हुआ हो ऐसी equations को यह equation उसमें भी हो सकती है कि इसको constant गुणांक वाले दूत्य खोटी का बना ले एक्स बराबर हम मान ले यह जेड बराबर log x मान ले तो उस विद्धी से भी solve हो सकता है जिसे constant गुणांक वाले में equation में बदल जाएगी दूत्य कोटी equation में बदल जाएगी उससे हम solve कर सकते हैं लेकिन हम हमें हम पहले हम पढ़ चुके हैं इसको कैसे solve करते हैं यहां हमारे पानी बूर्ड़ी में जाके देख सकते हैं यह हमने सबसे पहले जो starting topic था वह इसी कह था अब यह इसको हम variation of parameter के विद्धी से help करते हैं तो variation of parameter से solve करने के लिए हमने सबसे पहले इसका cf चाहिए जो cf निकालने के लिए हमें करना होगा है इसका जो right hand spot है उसको 0 करना होगा तो यह जादा x square d square y upon dx square plus x dy upon dx minus y equal to 0 लेकिन यहांसे मारे पास कोई cf निकाल निकाल नहीं सकते क्योंकि यह वारे पास जो दुत्य गोटी का समगात समी कर रहा है तो समगात समी कर रहा है तो इसमें z बराबर log x मान सकते हैं मैं आपको जो suggestion दे रहा था बहुत दे रहा था मैं log x बार पूरे इसमें log x जो यह suggestion निकालने के बाद simply उसी से solve करें ना कि हम cf को आगे निकाल यह d d-1 यह दो d-1 यह दो जो दो हुगए तो फिलस यह पास दी मैंनस यह बीद2 विर दी वरबर बीदी एपवन कि दशेन यह मनस्वत च्रीक हैं तो इसको हमोको खोल कर सकते हैं डी स्कौर माइनइस दी तो यह कट जाहएक ऑन वाई एकुलट जी के लिए साइक्समिकर ज़रूर है तो m बराबर आ जाता है अपने पास प्लस माइनस बन तो इसे cf बराबर हम लिख सकते हैं c1 e की पावर z plus c2 e की पावर माइनस z यह लिख सकते हैं लेकिन जो हमारे पास cf यह था यह z के तो हमने माना है जो z बराबर लोग x है तो z बराबर लोग x लिख देते हैं c1 e की पावर लोग z plus c2 e की पावर माइनस लोग z तो लोग उसे बनवाई z लिख सकते हैं यह जाएगर c1 x sorry x c1 x plus c2 x inverse यह अपने पास cf आ गया है यह बराबर cf आ गया है यह अपने पास अब एक कुछिन नंबर इसको हम 2 दे लेते हैं कुछिन नंबर फश्ट यह है अपने पास यह है फ्रेंट्स तो इससे अब हम मान के चलते हैं लेट लेट यह बराबर ax plus b x inverse यह ना यह इसका complete solution है complete solution है जहां यह और भी constant हो सकते हैं और एक सिफलन हो सकते हैं हम यह और भी ज्याद करना है इसके लिए हम सबसे पहले dy upon dx निकालते हैं तो वह आ जाता अपना x को एक को छोड़के यह प्लस है क्यों एक को छोड़के एक से डिप्रेंसेशन किया तो वह अपने पास बना गया है इस पर पर एक्स डिए upon dx प्लस भी को छोड़के इसके डिप्रेंसेशन किया तो एक परば मामा आ गया मामाइनस mij στην के साथ प्लस x ज्राइब को छोड़के चलिए और बी किसप्रकाष्च करते हैं यह और बी लो करते है उस तरह से करते हैं कि अपने पास इस तरह चैन करते हैं तो यह अपने पास जीरो हो गया इसके जीरो होने के बाद यह अपने पास दी बाई पॉन डी एक्स जो बच गया वह अपने पास मैने पास दी बाई माइने पास दी इप्र से करते हैं तो यह डी स्कुएर व्वाई एक्स जो इसको छोड़ दिआ कि लिजए एकसपर मैनेश टो जैटेया गएहों तो इस वा इसकैने करना है एसके वा क्रांप्राइए हम प्लस कर देगा इसको ठे शैले का भी को च्छोड़ दिया मैंने आगे आ थो एकसपर माइनस त्री कि यह वगे अब यह तो आड़ फ़सके नंमाने अभी जो महान आये हैं अपने पास है इसको हम equation number 3 देते हैं d by upon dx, d square by upon dx square value आगे d by upon dx की value आगे और by की value है अपने पास तो यह value होती है हम equation number जो अपने पास बन होती है उसमें रख देते हैं इसमें रख देते हैं जो given solution यह होता है इसमें रख देते हैं तो यह आजाता है अपने पास x square dA upon dx minus db upon dx x square minus 2 plus 2b x square minus 3 plus x और यह इसके बाल्यूदी देते हैं देते हैं dA upon dx की ए देते हैं minus b x square minus 2 plus y के बाल्यूदी थी जो देते हैं e x plus b x निवर्ण यह थी अपने पास यह B AX प्रस BX इंबर्स यह रख दी है अपने पास एक्क्ल टू जो अपने पास था X स्कूर एकी पावर कि तो X स्कूर एकी पावर X यह है तो हमने X स्कूर के दून तरफ डिवाइड कर दिये सबसे पहले यह काम कहा है हमने तो यह गया d a upon d x minus d b upon d x x पर minus 2 plus 2 b x पर minus 3 x के डिबाइड किया तो एक x जाएगा उसका अंदर multiply हो जाएगा तो उसको लिख सकते हम a x inverse minus b x पर minus 3 यह हो गया plus x square के डिबाइड के हमने तो यह आगया आपने पास a x inverse plus b x पर minus 3 क्योंकि यह वो हो जाएगा minus 2 उपर जाएगा तो यह हो गया आपने पास e की पावर x अब हम देख सकते हैं यह b यह कट गया यह से यह कट गया और इस से यह कट गया फैंस अपने पास यह by बरावर था यह minus y तो minus y की बेल रखे तो यह अपने पास minus में आएगा यह minus में आएगा इन इस केस यह minus प्लस यह कट जाएगे और यह minus minus यह minus में आएगा यह minus में आएगा तो इन इस केस minus minus यह कट जाएगे minus और minus यह 2b x की आगया तो यह कट गया तो अपने पास इस condition में आगया d a upon d x minus d b upon d x x पर minus 2 equal to e power x इसको हम लिख सकते हैं a1 minus b1 e की पावर a1 b1 x की पावर minus 2 equal to e की पावर x इसको equation number 4 दे दिया हमने अब फिर समयरे पास यह condition आ गई है और यह condition और अपने पास एक condition यह पहले से थी जो condition थी वो कहा गई है एक condition थी अपने पास यह condition थी x इसको हम लिख सकते हैं x a1 plus x inverse b1 equal to 0 यह लिख सकते हैं इसको हम इसे तरह से तो यह दूर से condition थी अपने पास x a1 plus b x inverse x a1 x inverse b b equal to 0 यह condition थी ठीज़े प्रेंट्स अगर इसके हम a1 की बेल निकाल ले हम इससे अगर हम b की बेल निकाल के चल रहे हम तो इसमें x square दों तरह से multiply कर देते हैं x से multiply कर देते हैं तो x square a पिलस b equal to 0 यह b वरावर आगे अपने पास माइनस a x square यह आगे अपने पास तो b बरावर यह आगे तो अपने पास यह लग देते हैं बेल्यू सोरी a1 है b1 है b1 बल्य सोरी आगे अपने पास b1 वरावर अपने पास यह लग देते अपने अपने पास a1-a1 x square यह x-2 प्रेंड यह वेल्यू रखे हम दे इसमें वेल्यू रख रहे है माइनस माइनस पेरे पिलस हो जाएगा ये आगया बेक्सक्वाइगा और मैन सकिये ऑएगा और फो बन हो जाएगा ऑलड सब्सक्राइप एकवैट की पावर एक्स एकवैट अगयाए अपने पास। तो B, B1 ब्राबर आता है A1 की बैल्यू यहां पे हम रख देते हैं तो वो आ जाता है माइनस 1 ब्राबर 2 यह आ गया एक पावर X X-square यह कुछन नमबर दो देते हैं अब हमें A2 और A2 के वैल्यू करने होती है तो A1 कर देते हैं A1 की ब्राबर किया था अपने पाश d a upon d x a की value क्यात करने होती है और यह अपने पास a1 बराबर था 1 by 2 e की पाबर x 1 by 2 e की पाबर x जिससे a1 बराबर आगए अपने पास integration कर देंगे तो 1 by 2 e की पाबर x plus c1 यह आगए यह यह बराबर आगए अपने पास a बराबर और d a1 d b1 upon d x बराबर क्या था अपने पास minus 1 by 2 x square e की पाबर x यह आपने पास b1 b1 बराबर d b1 d b upon d x होता है तो minus 1 by 2 x square e की पाबर x यह इसको हम लिख सकते है b बराबर integration of minus 1 by 2 बाहन ले लो x square e की पाबर x of dx इसका integration करते है इसका integration 1 by 1 by 2 मतलब 1 एक को छोड़के second का integration second को छोड़के बन का वो उस मेतर से करते है बस डोट second वाले मेतर से तो b बराबर आजाता है minus 1 by 2 बाहन ले लो हमने सब से पहले x square को छोड़ दिया integration of e की पाबर x d x minus integration dy upon dx of x square integration e की पाबर x d x d x तो इससे आगया माइनस बन बाए 2 x square e की पाबर x माइनस इससे 2 x e की पाबर x dx यह आ गया तो इसको और solve करते हैं तो माइनस बन बाए 2 x square e की पाबर x माइनस 2 इस पार हमने इस इस में x को छोड़ दिया और e की पाबर x integration किया तो e की पाबर x आ गया माइनस से यह माइनस से तो माइनस हो गया पाबर x यह आ अपने पास अबने पास even की वेली आ चुकी है यह अट बी की वेली आ चुकी है और वाई बराबर पास solution था बहुत है अपने पास यह बने पास सोल्यूशन था यह बने पास सउल्यूशन था यह में पहस्फ प्लस ब को Secta अ प्लस प्लस बन किसे सल्यूशन था मारा पास EU अपने यपण VV तो अपने पास इस्टूरोइफ मोदो उसको इसको हम लिख सकते हैं यह x plus b x inverse यह बराबर आजाता है अपने पास solution जो आ जाता है वो अपने पास e की value रखदो पर पास 1 by 2 e की power x plus c1 x plus b की value रखदो minus bar plus c2 यह रहेगा c2 रहेगा आपई तो यह आगए अपने पास minus 1 by 2 x square minus 2 x plus 2 plus c2 2 x square minus 2 minus 1 यह जो इसका solution आया है साथ में इसमें e की power x का multiply हो रहा है e की power x यह यह जो solution आया है वो इसका standard solution है हम इसको आगे भी solve करके solve के अलग-अलग form बनाते हैं लेकिन form बनाना जरूरी नहीं होता है जो हमारे पास solution सब यह by बराबर जो x का function होना चाहिए हो है अपने पास हम चाहिए तो e की power x को common लेके या फिर x inversion का multiply अंदर करके कर सकते हैं कुछ भी लेकिन इसे करने कोई मतलब नहीं होता क्योंकि solution का महन फोर्म होता है आपने पास यह होता है कि by बराबर कोई f x नानद चाहिए अब f x कहीं लोग ऐसे देखते हैं कि by बराबर f x तो आ गया है लेकिन वो बुक के according solution नहीं मिल रहा तो उसमें आप ज्यादा चंता मत कीजिए बुक के according solution नहीं मिला कोई बात नहीं यह solution आया है इसको सीज़ा डिफरेंशल एक्वेशन दी होई हुई है यह दी हुई हुई है यह दी हुई हुई थी एक्स दीवाइपॉन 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 इस में रख दीजिए अगर सेटिस्पाइप कर गया आपका वहली बुक में कुछ भी आंसर होगा यह आपका solution इस solution को सेटिस्पाइप कर गया तो आपके दोलार जो निकाला गया solution ने वो सही है अब आप इसको आराम से चेक कर सकते हैं कि जो आपने पास तो सोलिशन निकाल गया होगा है सही होगा यह खुद चेक कीजिए थैंक यू बेरी मुच हलो प्रेंट्स आपका हमारे चैनल में स्वागत है आज हम पढ़ेंगे युगपत अपकल समीकाड युगपत अपकल समीकाड में भी हम पढ़ेंगे अचर गुडांको वाले युगप पढ़ेंगे आजा है वह पर लिए हम पहले उसी डेफिनिशन देखते हैं मतलब डेफिनिशन क्या है इसकी डेफिनिशन जो है युपत अपकल समीकाड की संक्या आशत्रों की संक्या के बरावर होती है त्यसे समझत रेकिफिव होते हैं इस पर काई कि समीकर्ण अचर गु हैं तो इसमें क्या है युपाद अपकल सいた करनों की संख्या मतलब की जो अपकल विए घंठ हैं होंगे हमारे पास यह उनकी संख्या जो की हमारे पास आ सद्ड़ और शवार कि यह 95 मतलब दो युकपत समीकन होंगे अचार गुणांकों वाले युकपत रेकिक अपकल समीकन कहलाते हैं अब यह हमरे पास दो लिए एक वन टी एस प्लस आद ह किक यह अपने पास एपने पास । जी वन टी जी टू डी कोई भी पोलनुमिल है और डी के और यह एक्षेंट बाई है यह अपने पास डिपेंडेट वेरियवल है यह इन डिपेंडेट वेरियवल है और साइट और फाइट यह जो टी के फंक्शन से है अब मेथड तो सॉलविंग डिफेंशल एक्वेशन यह पढ़ेंगे हैं लै मान लो पहला जो आता है वो आता है इस इंर शो की साइन के लिए इसमें इसमा सबसे पहले जी टू डी का मुल्टिपलाई करते हैं और इसमें FtD का FtD इदा से multiply करते हैं और दोनों को घटा देते हैं जैसे हमने यह क्या है F1D और G2D का multiply किया है माइनस F2D G1D का multiply यहां से क्या था इसको हम समझने के लिए यह कर लेते हैं देखो यहां पर हमने इसमें क्या है आपने बिस G1D का multiply किया है तो यह आ गया F1D G2D प्लस F2D G2D एक्वल टू फाइटी G2D यह आ गया और हम दूसरे में जो क्या है उसमें क्या है हमने F2D का multiply F2D तो एक्वल टू टू एक्वल टू एक्वल टू एक्वल टू एक्वल टू एक्वल टू साइटी यह आ गया हमने इसमें से अगर हम इसको उकटा रहे हैं तो यह हमने F2D G2D F2D G2D यह दोन रूकट जाएंगे यह कट गया है तो अपने पास बच गया वो बच्वल टू एक्वल टू एक्वल टू एक्वल टू एक्वल टू आगया हमने पास फाइट टू एकुल टू आगया है अब इपने जी टू डी का मिल्टिपलाई किया तो जी टू डी फाइटी माइनस एफ टू डी साइटी यह आगया है जो अपने पास यहां पर हमने लिखा हुआ है बिज़े डिफ्रेंशल एक्वेशन ऑफ एक्स एंटी क्योंकि भाई का भाई हमने इसमें सकाट दिया है तो यह डिफ्रेंशल एक्वेशन बचा वो एक्स और टीका बचा है अब इसको हम पहले मैथर पढ़ रहे थे उसके एकॉर्डिक सॉल्व करके जबना सॉल्यूशन प्लाइक करके घटा हैं घटा है तो यह आए जाता अपने पास जीवन टी एफ तूडी माइनस एफ वन डी जीटूडी वाई एक्वल टू जीवन टी फाई टी माइनस एफ वन डी साइटी एक्वेशन नमर फूर दे दिया तो इसको सॉल्व करने पर क्योंकि यह यह वाई एफ लिदी उसको हम लिख सेकते है एफ बंडी एफ रीजीवन टी ओ तूडी और जीटू टी केंडे अ झिटू टी जीटूंडी एक्वेशन आया है को आये आपने पास एफ टू ठी प्रैकलड़,साहिवाय लुदी और यह वाईटी की साइटी यह वाला वो जो माहिन की साइन के साथ आ है इसी तरह f1d y को जब किया तो यह आगा है अपने पास f1d ct और g1d ct अगर यह solution कब पोसिबल है पहले सबसे बढ़ी बाद यह पोसिबल कब है तो हमें by निकालना है तो by निकालने के लिए इसको इदर ले जाने पड़ेगा तो इसका inverse exist कर जरूरी है कि यह equal note 0 हो इसका जो mode हो equal note 0 हो तो इसका solution exist कर जाएगा अप्रेंच दूसरे method आता है वो आता है अपने पास differentiation method में क्या होता है अपने पास जो अपकर सब्साथि हुए होती है उसमें होते है we होता है y होता है d x upon dt होता है d y upon dt इस तरह से प्रिजेंट होंगे तो अब हम इसको solve करने के लिए इस तरह होंगे तो इसको solve करने के लिए दू समीकर्ण होंगे उसमें किसी में x के साथ respectly definition करेंगे तो dx upon dt के value निकाल के दूसरे में लग रहेते हैं मतलब किसी से यह equation बना लेते हैं दोनों के solve करके हम इसका equation 1 का x कर सकते है equation 2 कर सकते है किसी का भी कर सकते है इससे equation 1 की बन जाते है जो कि दो गात की question maker होती है उसको जो हमने पहले method पढ़ेते हैं उसके according solve कर लेते हैं और अपने answer आ जाता है इस तरह से हम हम इसका एक example लेंगे example है अपने पास वो है हलो प्रेंट हमरे पास यह example है example है d x upon dt minus 7x equal to y plus y equal to 0 dy upon dt minus 2x minus 5y equal to 0 हम इसको solve करते हैं हम इसको solve करने के लिए हम इसको क्या लिख सकते हैं सब से पहले solution इसको क्या लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं d minus 7x plus y equal to 0 और इसको लिख सकते हैं d minus 2y d minus 5 sorry d minus 5 by minus 2x equal to 0 equation 5 देतो equation 2 देतो यह हो गए अपने पास अब हम इसमें से हम y को हटाना चाहते हैं y को हम blue open करना चाहते हैं y को blue open करने के लिए क्या करना होगा हमें इदर d minus y d minus 5y आना चाहिए तो हमने d minus 5 का इसमें first equation multiply करे लिया यह गए d minus 7 d minus 5 sorry d minus 5 d minus 7 x plus d minus 5 y equal to 0 अगर यहां पर कोई होता तो उसका भी इसमें से इसको गटा दें तो अपने पास जो आएगा वो आएगा अपने पास प्लस 2 x equal to 0 इसको और लिख सकते हैं इसको खोलते हैं d square minus 12 d plus 35 plus 2 x equal to 0 यह इसको लिख सकते हैं d square minus 12 d plus 37 x equal to 0 अब यह हमाद पास differential look को इसनागे दे second order की है अब इसको solve करने के लिए हम क्या करते हैं इसको solve करने के क्योंकि q x equal to 0 है तो इसका solution सीधा है अपना जो cf होगा वह अपना solution होगा अब cf निकालने के लिए हमें पहले इसकी साइक समीकर्ण जरूरी है साइक समीकर्ण क्या होगी m square minus 12 m plus 37 equal to 0 यह इससे m की value क्या निकाली जा सकते हैं अपने पास m की value उससे निकालेंगे b square minus 4ac वाले फोर्मूल से अब m बराबर निकालने के लिए जो formula होता है वो होता है अपने पास minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a यह formula लगाते हैं इससे अपने पास m बराबर आज़ता है minus b 12 plus minus b square 144 minus 4ac 4 into 37 minus यह आ गया 148 बन 48 आ गया upon 2a यह बराबर बने 2 यह आ गया अपने पास यह तो 6 हो जाएगा plus minus यह क्या बचेगा 2 होचेगा 2 आउटा तो 2 से इव डिवाइड करने पर आउटा plus minus आउटा तो अपने पास cf था वो आ गया अपने पास इसके लिए cf आ गया cf जो कि x बराबर है इसका 60 प्लस c2 70 यह आगया अपने पास है अवार रपास x बराबर है हम बाई की बेल्यू किस तरह नकालते हैं बाई की बेल्यू किस तरह नकालने के लिए 2 methods है अपने पास एक तो simply हम इस method से भी solve कर सकते हैं इसको तो पहली विदी है हम इसको प्रतिस्थापन द्वारा कर लेते हैं प्रतिस्थापन विदी के लिए हमें इसमें क्या चाहिए यहाँ पे यहाँ पे है dy upon dt minus 2x equal to minus 5y equal to 0 और x बराबर अपने पास यह है तो हम पहले पांच का इस समय करका टी के रेस्पेक्ट ली डिप्रेसिशन कर देते हैं तो अपने पास आ जाता है dx upon dt equal to 6e की पावर 60 क्योंकि इसको छोड़ दी हमने प्लस e की पावर 60 अब इसका करना है इसको छोड़के तो हुआ जाएगा अपने पास माइनस सीवन सैंटी प्लस सीटू कोस्टी यह आ गया इसको हम वेक्वेशन नंबर इनको वेक्वेशन देते चलते हैं वन त्यू दे दिया हमने इसको इसको कि का कि दे सकते सकते हैं इसको कि पहले हम इसको दे दिधी फूर वेक्व्हिसन नंबर पूर और इसको देदी है कुछिन नंबर 5 यह दे दिया हमने और यह आ अपने पास एकूसिन नंबर 6 आ गयए अब डीएक्स से अपून इसमें रख देते हैं क्योंकि इसमें क्या है d x upon dt minus 7 x plus y equal to zero तो इस से y बदाबर आधाएगा अपने पास, यह रख देते हैं तो इसे यहां से by बदाबर क्या पहले पर देख्याएगा यहां से यहां से हम कर सकते हैं, यह बदाबर by बदाबर अपने पास 7 x minus dx upon dt यह है जिसको हम लिख सकते हैं सेविन एक्स के आपने पास एकी पावर सिक्स्टी सीवन कोश्टी प्लस सीटू सैंटी माइनस दीक्स अपूंट टी तो दीक्स अपूंट टी यह आ गया सिक्स एकी पावर सिक्स्टी सीवन कोश्टी प्लस सीटू सैंटी माइनस क्योंकि इसे माइनस क्मिल्टिप्ला हो तो मैं माइनस से दाएगा सिक्स एकी पावर सिक्स्टी एकी पावर सिक्स्टी यह हो गया माइनस एकी पावर सिक्स्टी माइनस सीवन सैंटी प्लस सीटू कोश्टी यह अपने पास री वैल्यू आ गई है इसके पास अब चाहिए तो हम इसको ओर सॉल्व करके हम जैसे कोश्टी कोश्टी इनको एक साथ ले सकते हैं चाहिए आंसर यहां पर छोड़ सकते हैं रहे हम प्रवल्म नहीं अब इसके दूसरा में थड़र है वह पढ़ते दूसरे मेंथर लिए क्या करते हैं हुझ हमारे पास क्यों और दूसरे मेंथर के लिए सिंपल ही यहां पर स्क्राइब करने के लिए हम lance को यहां पर हमँए का बिलोपन का था तोह घृक्रust करने के लिएibile का करना होगा क्ष्छ दिए क्या करना होगा में स्यों है इस में इस कुशन में तो में two का मりました affinity करना और इसके बाद हमें दोनों को जोड़ देना है जोड़ने पर जो अपने पास y कि आ जाएगा जिसका हमें cf निकलने के बाद जो भी अपना cf आए क्योंकि राइट है जिरू रहेगा तो cf आएगा वह बराबर solution आजाएगा इसको हम आपके लिए exercise छोड़ देते हैं आप exercise कर सकते हो यहां पर हम जरूरी नहीं है वह answer इससे match खाएगा लेकिन उसमें answer जो आएगा वह इसी form आएगा कि e की पावर 60 होगा और कोई a cos t plus मतलब जो answer होगा y बराबर वह इस तरह से आएगा कि e की पावर 60 होगा और अंदर कुछ e होगा cos t होगा प्लस b cent t जहां a और b constant होंगे कोई constant हो सकते हो cent t cos t form आएगा इस तरह से answer आएगा ठीक है आपके कुछ solve करना अब फ्रेंट समय से एक और example लेते हैं वह example है solve करने के लिए दिया हुआ है dx upon dt plus dy upon dt minus 2y equal to 2 cos t minus 770 and dx upon dt minus dy upon dt plus 2x equal to 4 cos t minus 370 यह दिया होगा अपने पास अब इसको solution करते हैं solution के लिए simply हम पहले किस फॉर्म में लिखेंगे इसको जो प्रितिकात्मत फॉर्म होती हमने पहले बताए थी उसमें लिखते हैं तो इसमें यहां dx plus d minus 2 कर सकते हैं d minus 2y equal to 2 cos t minus 770 होगा और इसको क्या लिख सकते हैं इसको d यहां से plus 2x minus dy equal to 2 यह होए 4 cos t minus 3 centi यह होगा अपने पास अब हम क्या करते हैं इसमें blue open करते हैं सबसे पहले बाई को हटा लेते हैं चलो बाई का blue open कर लेते हैं इसमें तो बाई को blue open करने के लिए क्या करना होगा यहां पे हमें d का multiply करना होगा माइनस d का multiply कर देते हैं simply simply d का multiply कर देते हैं यह हो जाता है d square x plus d d minus 2 by equal to यहां पे d का multiply कर देते हैं d upon dt तो उसके differentiation के आएगा minus 2 cent t minus 7 cos t यह differentiation आगया अब इसमें हमने क्या है d minus 2 का multiply कर देते हैं तो यह जाता है d square minus 4 x minus d d minus 2 तो d minus 2 का multiply क्या है हमने यह हो गया y equal to d minus 2 मतलब एक बगार तो differentiation करना है इसका इसका हम differentiation करना है तो वह जाएगा 4 cent t minus 9 minus 3 cos t minus 2 का apply करना है तो minus 2 से multiply कर दो माइनस 8 cent t minus 6 minus minus plus 6 है नहीं कि 8 cos t आया है cos t minus plus 6 cent t यह आए अपने पास यह cos है cos यह आए अपने पास अब हम इन दोनों को अगर सम कर दें तो अपने पास इसका सम करने पर यह कट जाएगा यह जाएगा अपने पास d square plus d square minus 4 x equal to अब हमने यह सम किया है तो 6 cent t minus 2 cent t minus 4 cent t तो यह तो कट गया साइंटी तो पूरा पूरा गया अब cos t में देखते हैं minus 7 cos t minus 2 cos t minus 8 cos t 10 cos t minus 18 cos t हो गया minus 18 cos t आगए अपने पास यह हो गए तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 2d square मतलब 2 common ले सकते हैं इसको लिख सकते हैं d square minus 2 x equal to 2 हमने common लिया है उसका यह डिवैड कर दिया हमने तो यह हो गए minus 9 cos t यह आगए अपने पास अब हम इसको solve करते हैं इसको solve करने के लिए सबसे पहले हमें साइक समिक्रंट चाहिए वह होगा m²-2 equal to 0 m बरावर plus minus 2 root 2 आ गया m बरावर plus minus root 2 तो इसके cf क्या हो गया आपने पाद cf हो गया c1 c1 e की पावर root 2x plus c2 e की पावर minus root 2 x equation number first दे दिया हमने इसको अब इसका हम निकालते है particular integral pi निकालते हैं क्योंकि जो अबने general solution होता है cf plus pi होता है तो pi निकालते है pi क्या होता है बन अपन fd क्योंकि और qx यह तो बन अपन fd क्या है d square minus 2 बन अपन d square minus 2 और qx क्या है minus 9 qx क्योंकि मतलब minus 9 cos t अब यहां पर एक से टी रिफ्लिक्स क्या है हमने यह ती का function हो गया है यह रिफ्लिक्स क्या हमने तो यह आ गया minus 9 तो बाहरा जाएगा minus 9 d square minus 2 cos t अब minus e square हम एपलाई करें तो यह जिरू नहीं होता तो हम apply कर सकते हैं आप से तो यह आ जाएगा अपने पास minus 9 upon minus 3 cos t equal to 3 cos t यह आ गया अपने पास तो अपने पास solution आ गया x पराबर वो कहा है cf plus pi मतलब cf कहता अपने पास यह c1 e की पावर 2x plus c2 e की पावर minus 2x और pi यह वो है 3 cos t इसको अपने पास independent variable है t t और t के respect में हम differentiation कर रहे हैं तो यह t अपने पास यह आ गया अपने पास x पराबर अब हमें निकालना एक पराबर तो अपने पास आ गया अब लेकिन हमें by की value भी निकालने के लिए निकालें दिकालें और किसी एक में रखते हैं हम इसको दी वाई के फोर्में कुछ आ जाएगा इसमें रखके देखते हैं सबसे पहले इसमें यह आपने पास रूट 2 C1 E की पावर रूट 2 T माइनस रूट 2 C2 E की पावर माइनस रूट 2 T माइनस 3 सैंटी यह आपने पास अब हम भी डी एक सबसे पहले डी बराबर निकाल लेते हैं इससे डी बराबर क्या होगा डी यह पूण डी प्लस 2 X माइनस 4 कोश्टी माइनस 3 सैंटी इसमें डी यह पूण डी टी को इधर ले गए हैं इस टाइड का जोगी था है उसको इधर ले आए हैं बस हमने यह किया है अब हमने यह निकाल लिया अब हम दी वाई अपन डी टी बराबर अब दी एक्स अपन डी टी वेल्य उपने पास है एक्स की वेल्य उपने पास है और यह तो अपने पास हैं तो हमने दी वाई अपन डी टी वेल्य उपने पास हैं वो आजाता है root 2 c1 e की पावर root 2 t minus root 2 c2 e की पावर minus root 2 t minus 3 sin t और x value है वो है x value 2 का मुलिप्लिकर की 2 c1 e की पावर root 2 t plus 2 c2 e की पावर minus root 2 t plus 6 cos t और आगे क्या है अपने पास minus 4 cos t minus 4 cos t minus 3 sin t minus 3 sin t है यह हो गया अब हम इसको rearrange करते हैं तो dy upon dt वरावर क्या दाएगा पहले सबचा पहले हम e1 root 2 t की पावर even root 2 t है. इस बाहरे भंक्सन को ले रहते हैं इसको और जो constant root two c1 two c2 इसको हम एक अलग constant देदे देते हैं a मतलब root two c1 plus two c2 जो इसको constant आया है 2 c2 यह constant आया इदर का यह इसको हम अलग constant दे दे जो आता है यह अपने पास और यह आ जाता है एक पावर रूट टू टी- इस तरह इसका और इसका समई किया दोनों को समकम को अलग से कोश्चेर देते हैं वी कि लिए बावर माइनस रूट टू टी या गया अब सिख सकॉष्ट टी 6 कोश्टी और यह अपने पास 4 कोश्टी तो यह आगर प्लस 2 कोश्टी और यह माइनस 370 है यह अपने पास माइनस 370 है माइनस 370 है दो बार है हमने यह थोड़ सी गल्ती की है यह किया है गल्ती दोती वह अपनी पास यह अपने पास यह अपने पास कुल म가uć दी वा i. dote बराबर आ गया यह एक पावर रूटू टी प्लस इक पावर माइनस डू टी प्लस 2 कोश्टी यह नहीं पने पास। अब यह अपने पास अब यह आ पास इधार यह ऊपने पास यह तका फंक्शन है यह भाई क यह तो अदिटल कर कर देते हैं तो integration पर y बराबर आजा था इसका integration क्या तो क्या गया है एक पावर रूट टी अपन रूट टू प्लस बी माइनस रूट टू नीचे गया है एक पावर माइनस रूट टू टी integration प्लस टू सैंटी integration पर या गया अपने तो इसको हम अलग constant दे सकते हैं इसको अलग दे सकते हैं तो अपने पास जो by बराबर निकल के आया है वो आया है अपने पास by बराबर आया है यह देस एक पावर रूट टू टी प्लस बी देस एक पावर माइनस रूट टी माइनस प्लस टू सैंटी यह अपने पास सोल्यूसन आ गया इसका इसका इसी तरह समय से कहीं प्रोब्लम सोल्व कर सकते हैं खुद आप ट्राइ करें यह राज्थान विद्वर्शिटी के कि यह दो बिद्वर्श्टी तरह सब्सक्राइब जिनरेश्थान टी यह दो अब कहीं गया आप शोल्व करने बहुत आ थो अब को अपने पास अब का समयकरन दीव होगी उसको किसे सौल्व करते हैं यह देखने के लिए हम उसे कुछ तरिक होते हैं जिम पर इसले हम एक एकर के उचार करेंगे सबसे पहले आते हैं अपने पास हैं फर्ष्ट जो भी उटा है समीकंड जिनमत चर्प प्रतिक प्रतिक के जा सकते हैं I am in equation in which variable are separable अब उनको देखते हैं मतलब समीकंड जो भी समीकंड होंगे उनमें जो अपने variable होंगे उनको अलग-अलग कर सकते हैं अगर हम ऐसा कर लेते हैं कोई भी equation दियो होगी और उसको variable को अलग कर सकते हैं मतलब x के एक तरफ कर सकते हैं तो हम उसको इस तरह को लिख सकते हैं f1 x of dx plus f2 y of dy equal to 0 अब जब अपने पास हम इस तरह इस फोर्म बदल लेते हैं उसको तो इस फोर्म बदलने पाद सो solution अपने पास simply हो जाता है इसको कर सकते हैं f1 x equal to equally plus f2 y dy upon dx यह लिख सकते हैं और नहीं तो मियां यहीं से सीधा ही इसका समा किलन कर देते हैं f1 x of dx plus f2 y sum of dy बराबर 0 और जो भी अपने पास solution आता है वो इस तरह से होता है अतलब कि उसको f1 x of dx plus f2 y of dy इसके समा किलन होता है वो होता है c इस तरह अपने पास इस फोर में answer रहता है अब इसके लिए कि हमें example लेते हैं अब मानले हमने example ले लिया है x plus by solve यह solve करना है x plus by dx minus dy equal to dx plus dy अब हमें यह solve करना है इसको solve करने के लिए हम सबसे तरह करते हैं कि जो factor है वो एक साथ बन जाए और factor नहीं बन तो इसके लिए हम यह कर सकते हैं dx minus dy बटे dx plus dy बटे x plus y अब यहां करना हम x plus y को clearly देख सकते है x plus y को t मानले और जैसे x plus y let x plus y बड़ाबर t तो यह imply करता है dx plus dy equal to dt और dx dy यह सब अलगी है तो यह होगे dx minus dy equal to 1 upon t of dt यह सब अलगा होगी dx अलगे dy अलगे dt अलगे अब हम इनका differential equation करते हैं इसका integration करते हैं तो integration आजाता है इसका जाएगा x इसका जाएगा y और इसका जाएगा log t plus c1 बट log t बराबर क्या आपने पास x plus y तो x minus y बराबर log x plus y plus c1 इस तरहे हम answer दे सकते हैं यह इसका answer होगा है अब कहीं जाएगे इसका answer ऐसे भी दिया होगा x minus y equal to log x plus y और जो c1 माना होगा उसको मान दे चलो log c यह अपने प्रेश को हम किस तरह constant मानें तो इसको हम लिख सकते हैं log c x plus y क्योंकि log m plus log n बराबर होता log mn तो यह हो गया यह x minus y बराबर ही है यह हो गया अपने पास अब दोने तरफ हम expression लेते हैं तो यह तो हो जादा e की पावर x minus y और e की पावर log c x plus y यह क्यों होता है यह की पावर e की पावर e की पावर x minus y यह यह भी answer हम इसका दे सकते हैं अब इसके लिए हम और question लेते हैं जो कि राजिस्तान उनिवर्सिटी में आया हो है राजिस्तान उनिवर्स्टी 2002 में आ रहे था राजिस्तान उनिवर्सिटी 2002 में आ रहे था राजिस्तान उनिवर्स्टी 2002 यह question है dy upon dx equal to x y plus y upon x y plus x यह हुआ है दिया हुए अब अब इसे हम variable separable की मदद से help करते हैं हमें खुछ चेक करना होगा कि कौन सा question कौन से form से change हो रहा है यह हमें paper में दिया नहीं होगा कि यह हम variable separable से solve करना है यह किसी और विदी से solve करना है तो इसको solve करने के लिए हम by common ले ले तो यह हो जाता है x plus 1 और अगर यहां से x common ले ले तो हो जाता है y plus 1 यह आगए अपने पास अभी आगए dy upon dx बराबर y x plus 1 और x y plus 1 अगर हम ऐसा करें इसमें y plus 1 को यहां ले जाएं y plus 1 और इस y को नीचे ले जाएं y dy और dx को दर ले जाएं x plus 1 x upon dx यह हो गया तो हम इसको और अपने लिखना चाहिए तो 1 plus 1 upon y of dy equal to 1 plus 1 upon x of dx अब हम दूने तरफ इंटेग्रेशन कर देते हैं तो इंटेग्रेशन करने पर integrate both sides यह हम इंटेग्रेशन करते हैं तो यह आ जाता है अपने पास से इसका 1 का तो y हो जाएगा प्लस बन अपन पाई log y equal to 1 का हो जाएगा x plus log बन अपन x log x plus c अब हम इसको लोग की टर्म को दोनों को एक तरफ ले आते हैं तो यह हो जाता है log y minus log x equal to x minus y plus c अब log y minus log x जो की उस फर्मूले से log m minus log n बराबर होता है log m upon n तो इसको लिख सकते है log y upon x बराबर x minus y plus c अब हम दोनों तरफ expression ले लेते हैं तो यह जाता है antilog ले लेते हैं तो यह जाता है y upon x बराबर e की पाबर x minus y plus c अब e की पाबर x minus इसको क्या लिख सकते है e की पाबर x minus y e की पाबर c यह another constant आ गया तो यह आगर c दूसर c e की पाबर x minus y y upon x बराबर यह बराबर आ गया अपने पास x c e की पाबर x minus y यह हो गया अब इसे हम चैज़ों दूसर दूसर रवाइच कर सकते हैं जैसे ने दी वाइब इपन डी एक से इन्हें x को मई ले ले लिया उसके बाद हमने क्या क्या है दी वाइपन डी एक से इसमों यह जिए यह टरब में लिख दिया और अलग-अलग कर लिया डी यह भाई की फॉन ठीक है यह रियरेंडमेंट के बाद हमने अच्छे तरह से मौडिफाई करके लिखा हुआ है बस और कुछ नहीं है अब एक और पूश्चन लेते हैं जो राइस्टान इंविस्ट्रिंग 2011 में पूचा गया है वो पूश्चन है डी वाई अपूण डी एक्स एक्वल टू एक्वावर एक्स प्लस वाई प्लस एक्स इसको एक्वावर वाई अप्रेंट इसको सॉल्व करते हैं तो इसको सॉल्व करने के लिए हम देखते हैं डी वाई अपूण डी एक्स इसको क्या लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई को एक् की है ठावर भाई यहां से यहां से दोर पॉयन लिवन आ गया आगया यहां एक की पावर एक्स ब्रस एक सदरे अरशक सब्सक्ट अब हम देखते हैं कि एक की पावर भाई को करो निच निच लिए तो बन अपनाफान एक की पावर भाई फ्रवाई एकवलटू ही रा गय है,e कीपावर x प्लस x स्क्यार ओफ dq इसको हो लिख सकते है,e कीपावर- y dy इक्वलटू,e कीपावर x प्लस x स्क्यार dx अब दोन तरह हम इंट्रियेशन कर देते हैं तो इंट्रियेशन कर देपर,m स – e कीपावर- y प्लस C me equal to e facto e कि पावर माइनिसब्स Alavers इस बाकी सभसाइन को दर ले जाते हैं तो एस पावर २, की पावर невहीं ऊपहन दर ले जाते हैं सीबन को सीबन माइने सी जो भी आता है उसको एक अलग सीद्य देखते हैं इस तरह यह आगए आपने पास अंसर अब आते हैं अपने पास समगात अपकल समिकर समगात अपकल समिकर मतलब कि आता है हूमोजीनियस कि डिफेंशल अब इस अब इस अब हमोजीनियस डिफेंशल एक्क्वेशन देखते हैं जैसे अगर हम उसको लिखें कि डिवाई अपॉन कि डिफेंशल ब्राबर कोई भी फंक्शन होगा उपर एक्स और बाई का उसको कॉंस्टेंट समिकर सकते हैं कॉंस्टेंट होगा नहीं वह समिकर और दूसरा है एक्स अपन बाई का तो अगर यह हमोजीनियस है तो इसके जो भी हाई क्यां सब्सक्राइब करने के लिए थे निकालते हैं कि इसमें जो भी यह वाई अपॉन एक्स बना लेते हैं मतलब कि एक्स कॉमन ले लेते हैं दोनों तरब से तो एक्स कट जाता है तो वाई वराबर हम वी एक्स मान लेते हैं वाई बराबर वी एक्स तो इससे हम जो सॉल्व करते हैं डी वाई अपॉन डी एक्स बराबर वी और एक्स के सब साथ अब करते हैं तो बना जाता है पिलर से इस पर एक्स को छोड़के डी वी अपॉन डी एक्स और इसको जब इसको हम सॉल्व करते हैं तो यह डी वी अप जब लेखने के बाद है जो उसके solution करते हैं तो वह पने पास है वी की फोर्म में आयाता है वी और एक्सी फोर्म है और वो इसके बाद हम आरहां से शूल कर सकते हैं अब जैसे हम एक वे क्वेस्टन लेते हैं जो कि राइस्ताम इनिवर्सिटी कही बात पूछ गया है यह पूछागा है राइस्ताम इनिवर्सिटी में 27,2012,2014 यह है एक्स स्क्वेर य प्लस 2 माइनस 2 एक्स बाई स्क्वेर और दी एक्स माइनस एक्स क्यू माइनस 3 एक्स स्क्वेर वाई और दी वाई अब अगर हम इसको डिवाई अपूण डिएक्स के रूप में लिखें भाई डिवाई हैजिक्स एक्स एक्स व्हार टुकी बाउन न मैंस 2 एक्स बाय स्क्वेर ऩसपने एक्स मौई माइनस पर वी एक्स है, y बरावर Vx ले रेते हैं, y बरावर X या फिर हम इसमें सबस्वे ले करेंगे, x की पावर है, यो common ले लिए हैं, तो हम x2 आ कंवन ले लिया, तो इसमें या बच गए है अपने पास , x2 आ कंवन ले लिया, नहीं y ब्राबर bx रखेते हैं y ब्राबर bx देखने के बाद हम करते हैं इसको di y dx ब्राबर आजाता है v plus x db upon dx तो यह रख देते हैं v plus xdb upon dx y ब्राबर bx रखाया नो y के जoir के v और x square x cube हो गए माइनस 2x और y के जएक vx तो v square x square हो गए है उसके बाद यह x cube है माइनस 3 y के जएक vx और x square तो यह होग है v x cube तो हम देखते हैं इसमें x cube यहां पर भी है x cube यहां फिर बन जाता है यहाँ पर x q यहाँ पर v2 x q को में लेकर करते हैं तो यह कठने के बाद होगा है अबने बस v plus x dv upon dx equal to v minus 2v square upon 1 minus 3v यह होगा है अब हम v को विदर ले जाते हैं इसको तो यह जाता x dv upon dx equal to v minus 2v square 1 minus 3v minus v अब हम दो पर इसको गठाते हैं तो यह जाता v minus 2v square minus v 1 minus 3v upon 1 minus 3v अब इसको solve करते हैं तो यह जाता अपने पास v minus 2v square minus v and यह जाता है minus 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 plus 3v square upon 1 minus 3v v से v गया minus 2v square से इसमें से only v square बच गया तो यह आगा है अपने पास v square upon 1 minus 3v तो अपने पास जो equation आई भी हो आगे है यह x dy upon dx equal to v square upon 1 minus 3v अब यह आ गई है तो हम यह करते है 1 minus 3v यह v की टर्म को इदा ले आते हैं यह v है तो यह हो जाता है 1 minus 3v upon v square dv और x की टर्म को जो ले जाता है dx और इस x को नीच ले गए तो यह x आ गया अब हम इसको क्या लिख सकते हैं 1 upon v square minus 3 upon v of dv equal to 1 upon x of dx आ गया अब हम इसके integration करते हैं तो 1 upon v square का integration क्या होता है minus 1 upon v इसके क्या होगा minus 3 log v equal to log x plus log c अब हम v की value रख देते हैं v की value क्या है अपने पास है v की value है v बराबर यहां से v बराबर आ जाता है y upon x तो v की value रख देते हैं यहां पर तो यह हो जाता v by upon x मतुल x upon y minus का minus 3 log y upon x equal to log x c यह होगा है जो के आपने पास answer है इसको modify करके हम और भी modify कर सकते हैं लेकिन हमें modify करने ज़र्द नहीं हम answer यहां छोड़ सकते हैं no problem अब हम इसी तरह को दूसरे question लेते हैं जो की 2012 में पूछा गया राइस्तान उनिवेस्टी 2012 का question है और जो question है x square minus by square dx minus plus और 2x by of dy equal to 0 इसका हमें equation देका लिए है differential equation दे हुए है इसको solve करने के लिए हम सबसे पहले dy upon dx या dx upon dy की फोर्म बदलने के लिए हम सबसे पहले इसको dy upon ये लिए लिए जाते है x square minus by square of dx equal to 2xy minus x and dy ये हो गया है अब इस problem बदलने के लिए हम dy upon dx में बदलने लिए इसको तो dy upon dx equal to रहता है x square minus y square ये लिए लिए हम नीचे लिए और इसका plus minus q minus करना पड़े गए तो और ये हो गए अपने पास 2xy इसको हम और solve करें तो यहार रहेगा अपने पास minus x square upon 2xy plus y square upon 2xy इसको और solve करें तो यहार जाता है अपने पास minus x upon 2y plus y upon 2x यहार जाता है अपने पास अब हम ले लेते हैं y बराबर vx और इसको हम लिख सकते हैं इससे हमारा जाता है dy upon dx बराबर v plus x dv upon dx जबकि y upon vx लिया तो अपने पास आ जाता है v बराबर y upon x लिया जाता है तो हम भी यह बेलर हो रहेते हैं यहां पर लेते हैं v plus x dv upon dx equal to minus 2x upon by तो इसको हम by upon x के फोर्म में इसको 1 upon v लिख सकते है minus 2 यह आ गया पिलस v by 2 यह आ गया अब हम v की टर्म को दले जाते हैं v की टर्म को दले जाते हैं तो x dv upon dx equal to आ जाता है अपने पास यह इदर गया तो minus v by 2 minus v हो जाएगा तो v plus v by 2 minus v बराबर या गया minus v by 2 तो minus x बन अपन 2v plus by 2 यह आ गया अब हम इसको और solve करते हैं तो इसको minus 1 upon 2 v लगत हम लेके इसको solve कर सकते हैं 1 plus v square यह आ गया अब हम यह आ गया तो अपने पास सबसे पहले हम करते हैं v की टर्म को इतल ले आते हैं तो जाएगा था है v upon 1 plus v square हमने 1 minus 1 by 2 कुछ फोड़ दिया है इसको minus 1 by 2 यह dv है और यह अपने पास आ गया है यह dx यह आ गया अब इसको solve करने के लिए हम simply यह 2 का यहाँ पर multiply कर लेते हैं तो यह 1 upon t of dt equal to minus dx अब इसका integration करते हैं तो यह आ जाता है log t equal to minus x plus c log t log t की जाए क्या लिख सकते हैं 1 plus v square log 1 plus v square बराबर minus x plus c अब v की जाए हम क्या लेख सकते हैं y upon x तो यह दा log 1 plus y upon x यह square है यहाँ पर equal to minus x plus c अब इसको हम आशर को यह ही छोड़ देते हैं इसको और इसको बदलने के लिए अपने पास सम्हिकर्ण में बदली जा सकती है यहाँ एक्क्वेशन रिडिशेबल to homogeneous equations मतलब कि अगर dy upon dx को होगा dy upon dx वहावर यह x plus by plus c upon यह x plus by plus c इस तरह के लिए इक्क्वेशन होगी इस तरह के एक्क्वेशन को हम सम्हिकर्ण में बदल सकते हैं इसको बदलने के लिए अपने पास simply दो तरीक होता है case first case first होता है अगर a upon a equal not b upon b हो उस condition में क्या case होता है अपने पास यह देखते हैं उस condition में हम गरते है एक्स बरावर x plus h and y बरावर y plus k और अपने पास dy upon dx बदल के क्या जाएगा अपने पास यह एक्स प्लस बी बाई प्लस यह एक्स प्लस बी के प्लस थी यह इस तरह नीचे हम देखते हैं यह एक्स प्लस बी बाई प्लस यह एक्स प्लस बी के प्लस यह आ जाता है हम यह एक्स और के करते हैं गया हम प्लस फ्लस बी के क्या प्लस ची प्लस यह एक्स प्लस के क्या ड़िटल सी एक्स तरह दो इक्स दूर के क्या निकाल लेते हैं इन दो कुईशन से एक चुर के कमान निकाल लेते हैं क्यों कि यह और बी अपने पास constant है एक चुर के अनौन्स है उनका मान निकालने के बाद इस equation को हम 0 के एक को रखे हम dy upon dx बरावर ax plus by upon ax plus by इस फोर्म बदलने जाए पाद अब यह जो अपने पास equation है यह हमें homogeneous equation है अब इस तरह को बदल जाती है उसको हम homogeneous equation के solve करके x और इससे बाद मंदर solve करके हम x की बढ़ने पूरा होगते है x minus h and y by ब्रावर y minus h इस तरह यह value रखके हम आराम से इससे solution निकाल लेते हैं अब अपने पास आता है दूसरा case case second यह अपने पास इस तरह हो a upon a equal to b upon b अगर यह दिया हुआ हो तो मान लेते हैं कि अपने पास इस तरह से बदल जाता है dy upon dx ब्रावर ax plus by plus c अब किसी अनुपात में तो यह m ax plus by plus c इसमें बदल गया है अब इसमें बदलने के बाद जो ax plus by गया है ना ax plus by इसको हम w के उक्कुल मान लेते हैं अब इससे हम निकाल सकते है dw upon dx बरावर आ जाता है a plus b dy upon dx अब यह हम मान इस सुम्मिकर्ण में रख देते हैं जो पहले मान दिया हुआ है इनमें मान रखने पे यह अपने पास जो बदल का जाता है वो आजाता है बन अपन वी dw upon dx माइनस a equal to w upon c plus mw plus capital c यह आ गया है इसको हम और भी अगर solve करें तो यह बदल सकता है dw upon dx बरावर bw plus bc mw plus c capital c plus a इस फोर में बदल जाता है इस फोर में बदलने के बाद यह आराम से अपने पास एक integration तरह से solve कर सकते हैं अब इसे कुछ example लेते हैं अब फ्रेंड हमारे पास एक्जांपल लेते हैं यह हमारे पास कुछ example है पहले से solve हमारे किसी फ्रेंड ने बोला है कि अपका समीकर्ण से related कुछ पढ़ाईए तो हम यह अपका समीकर्ण का ही topic ले रहते हैं अपका समीकर्ण जो अपने पास bsc में भी आता है ज्राइस्तान university हो ब्रेज university हो कोई भी university हो उसमें अपका समीकर्ण जरूर होता है साथ ही 12th class में जो अपना नएस ncrt का 12th class का सिलिवस आया है उसमें भी differential equation को अलग से दीर रखा गया है तो हम आज वह इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम देखते है differential equation differential equation यानि अपकल समीकर्ण differential equation की definition देखते हैं differential equation के लिए एक समीकर्ण होगा जो सुवतंतर चरूर्न जो आश्रत भी हो सकते हैं, आश्रत चरूर्ट के अपकल गुणा के रूप में पहिवासित होगा तो उसको अपकल समीकर्ण कहते हैं जैसे कि अब में पास कोई समय करना ले रहे हैं, dy upon dx बराबर x plus y minus 1 upon x plus y plus 1 यह differential equation है, इसमें हम जैसे यह y x के respect में आशर रहता है, अब आते हैं, differential equation के जो form होते हैं, वो कितनी परकार के होते है, differential equation, differential equation दो परकार के होते है, differential equation जो फच्ट होते हैं, ordinary differential equation, ordinary differential equation जो फच्ट होते है, वो फच्ट होते है, परकार के होते है, partial differential equation, अब यह ordinary differential equation का हम जाएं, जो इस differential equation पढ़ेंगे, वो है, वो differential equation पढ़ने के लिए हमें, इसमें जो भी अपने चर होंगे, जो एक चर आशस्त होगे, एक चर तो स्वतन्तर होगा, यानि कि independent होगा, independent यह भी dependent होगा, और partial differential equation में, एक चर dependent होते हैं, बाग से independent होते हैं, मतलब, पार्शन दिप्रेशन हो सारी चर दो एंटर्पेंटेंड होता है, सब एक स्टर होता है हम जैसे अब दुबारा से इसको डिटबाइट करें, तो बजाब कि अधकर समिए करा ते आपकर समी कि एक चर सब्सक्राइब करने होता जैसे dy upon dx निकालते हैं तो हम जिसमें y के अलाबा जो भी अगर z आ रहा है कोई भी ब्सक्राइब करने हैं जैसे डिवाई अगर जैसे डिवाई डिवाई डिएक्स लिखती नहीं उसलिखते हैं डिवाई अगर इसमें जैड य बराबर य आ जाता है जैसे डिवाई एक्स डिवाई जैड कुछ आ जाता है यह अभाई बराबर जड आज जाता है जब इसको डिवाई अपौंद टिवाई अगर चैसर कर रहा होते हैं तो इसको डिवाई अपौण डिएक्स निकाल देते हैं और इसको아니 export करदेते यह फर्क होता यह जय पासे जिन में आता है order and degree order and degree of a partial differential equation partial ordinary differential equation of a differential differential equation इंब सबसे पहले आता है order and degree आब order कितने order का है मतलब कि order के लिए हम सबसे चेक करते है question में किGot dy upon dx लिखा हुए तो एक order one order का is d square y upon dx square लिखा हुए तो two order लिखा है d cube upon dx square लिखा हुए x q लिखा हुए the three order का अ है मतलब जो जो सबसे बड़ा होता है वो इतने order का होता है अब जरूर नहीं है अगर जैसे कहीं equation वा जाए dq upon y dx q plus d square y upon ds square equal to zero अगर इसे पूछे हम यह कितने order का है तो कहीं लोग यह कहेंगे नहीं सारी है इसमें 2 भी आ रहा है 3 भी आ रहा है हम क्या करें करें जो भी ज्यादा होगा ज्यादा अटने order का दखे लोग अब हम आते हैं कि डिग अब डिगरी के लिए थी के लिए हम अब हम कुछ एक्जाम्पल लेते हैं जो में हम देखते हैं वे order and degree निकालते हैं लेली हमने यह के differential equation लेली d square y upon dx square plus x dy upon dx का cube बराबर sin x यह लेली हमने अब इसमें हमने देखना है इस order क्या है और degree क्या है सबसे पहले order देखते हैं order देखने के लिए सबसे ज्यादा बार differential equation से कितनी बार हुआ है दो बार हुआ है तो इसका order क्या हो गया बराबर 2 अब देखते हैं इसकी degree यहां पर इसकी 3 अलेकर मतलब यह है 3 degree का हो गया है डिगरी हम उसके देखते है जिसका order हाइस टर्म हाइस टर्म यह है डिगरी क्या है इसकी 1 तो यह जो एक क्वेशन ते अपने पास है और ऑडर 2 हम डिगरी 1 की एक क्वेशन है अब कहीं बहाँ आप दूसर देखते हैं यह को रगया जैसे यह दिया डी स्कूर बाई अपॉन डी एक्स स्कूर पिलस 5 डी बाई अपॉन डी एक्स पिलस समाकलन ओफ वाई ओफ टी एक्स वरावर एक्स क्यूड यह दिया हुआ है अब हम इसका order नकालने के लिए हम देख बटे में संक्या हो जैसे अगर स्कूर डी एक्स होता तो हम सीधा ने रेते हैं उसको गुणा कर लेते हैं अब इसमें हम यह करते हैं सबसे पर इंट्रेटर कर जाएं दोन तरफ तो यह उज़ादा डी क्यूड वाई अपॉन डी एक्स क्यूड पिलस अब इसका जो हम डिफेंशिर करेंगे तो यह समाक लें नट जाएगा क्योंकि इस पर वह नहीं दे रही इस लिमिट नहीं दे रही पिले हम सीधे हटा सकते हैं इसको और यह जाता यह एक्क्वल टू थ्री एक्स स्कूर अब हम देखते हैं इसका ओरर कितने ओर रखा है अ अब डिग देखते हैं देखते हैं वह हैं दो और और थ्री डिगरी का अब ने पास समय करें गया आपका हमारे चनल में स्वागते हैं आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हमारे पास कुछ त्योरम से हैं जो कि हमारे पास कॉन्वेक्स फंक्शन एवं फैजिबल डीजन से रिलेक्टेड होंगी पहरी जो त्योरम में वह अपने पास दा मैक्सिमम ओफ ऑब्जेक्टिव फंक्शन और अल्पीप इस अकर्स एट लिस्ट एट बन वर्टेक्स ओफ एस और जो कंडिशन अपने पास दा फैजिबल डीजन ओफ प्रोवाइड बाॉंडेड यानि अगर फैजिबल डीजन बाॉंडेड है तो उस कंडिशन में जो मै लॉंड व्लॉंग्स टु एस बीदा पॉंट सच एट एफएस अंकर्स मैक्सिमम बैल्यू ओन एक्स जीरो पॉंडेय लिया उस पर हमारे पास प्रोव वाल्यू है वो मैक्सिमम है तो हम पर दैन एफएपश जिरो जैस टेन एक्क्ल टू एक जीरो पर हमारे पास बैलिव लिए हमने मेक्सिमम लिए तो बाकि और पॉंटों के लिए function की value जो होगी object function की या तो इससे कम होगी या उससे एककल होगी जिए अप्राइब यह तिया हुआ था condition की वहस्यीबल दीजन होगा वह बाउन्डे होगा यह दिया हुआ वह बाउंट फाइनाइट होगा let x1 x2 dot xn be the vertex of s यह हमने माइन लिए x1 x2 और xn है इसके n vertex है और xi बिलोंग तो s i बाइबर 1 to n then fx0 is less than equal to fx i क्योंकि जो fx0 पॉइंट हमारे पास उस पर हमारे मैक्सिमम बेल्यू अटेंट कर रहा था function objective function है तो बाकि और पॉइंटों पर या तो less than less than equal to हो गाई है यह condition हो गई now now feasible set of always convex set क्योंकि हम पहले पहली जो थर्म थी व्यूडियो थी उसमें हमने पढ़ा रहा कि जो feasible set होता है LPP का हमेंसे convex होता है तो उस condition के according हम x0 को हम इसके x1 x2 dot xn के multiplication के रूप में लिख सकते हैं तो alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot dot alpha n xn जहां पर alpha 1 plus alpha 2 dot alpha n equal to 1 यह alpha i greater than equal to 0 for all i equal i ब्रावर 1 to n यहां जो alpha के जितने भी है उनका sum होगा n के इक्कुल होगा और चुकि यह LPP problem है तो function का हमने function इस पर लगा है function fx0 equal to function of alpha x1 alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot dot alpha n xn अब जोकि यह linear function है तो function को इस तरह से लिख सकते हैं f alpha x1 plus beta x2 equal to alpha fx1 plus beta fx2 तो इस फॉर्मेल लिखने पहले हैं हमें function को अलग अलग लिख सकते हैं तो यह होगा function f alpha 1 x1 plus f alpha 2 x2 plus dot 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 f alpha n xn अब हमने function linear है तो linear की property से हम alpha 1 को बार ला सकते हैं तो यह होगा है alpha 1 fx1 plus alpha 2 x2 plus dot dot alpha n fxn अब हमने इस में से कोई point ले लिया है इन सारे point में से fx1 fx2 fx में से कोई भी हमने point ले लिया जो कि maximum value रख रहा है तो maximum value रख रहा है तो हमने माल लिया fxp वराबन maximum of fxi अब चुकि यह function में हमने maximum लिया है सारे छोटों जो भी छोटे थे उनकी जगह में एक point रख रहे है वह fxp यह function की value हम रख रहे है तो यह definitely fx0 से बढ़ा होगा है क्योंकि यहां पर fx1 दे से कई fxp से बढ़ा था तो यहां पर बड़ी से नंबर से चंज हो गए यहां पर बड़ी नंबर से चंज हो गए इस तरह सभी बड़े नंबर हो चंज हो गए तो यह होगा fx0 less than equal to fxp क्योंकि alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha n था वह हमारे पास रिस्टाइश रहते हैं क्योंकर सम था वह 1 था तो यह होगा fx0 less than equal to fxp बट जो हमने पहले जो condition ली थी वह क्या ली थी fx0 is greater than equal to fx fx कहते हैं जो भी हमारे पास feasible region में जो भी उनसे भी बड़ा होगा क्योंकि feasible region के सारे पॉंटों के लिए condition satisfy कर रहा है तो इस पॉंटों के लिए condition satisfy होगी तो इन दोनों की help से हम लिख सकते हैं कि fx0 equal to fxp क्योंकि यह जो कह रहा है यह कह रहा है हमारे पास fx0 इससे बड़ा है fxp से जबकि यह कह रहा है कि fx0 fxp से छोटा है चोटा है बराबर है तो यह तो यह दोनों condition में सर्फ एक condition satisfy होगी वह होगी fx0 equal to fxp अफ्रें से अमने पास जो second theorem में वह है in the LPP of objective function fx attends its maximum value at an interior point of s s is the feasible region of LPP then f is constant provided s is bounded फिरेंस यह हमारे पास theorem में वह कह रही है कि अगर को हमारे पास LPP है और उसका objective function fx है उसकी value अगर maximum value को interior point यानि की region के अंदर वाले point पर जाएंगे यान पे अटेंस करते हैं रिजन जिसकोई region इस तरह है इस तरह से region है कोई और वह अंदर इस point पर उसे maximum value maximum value है उसकी तो यह कह रहा है कि अगर अंदर के हमें maximum value मिल जाती है तो वह कहता है कि then f is constant जो function था objective function वह constant होगा provided s is bounded मतलब यह condition है कि s हमारे पास bounded होना चाहिए अब हैं इसको prove करते हैं let x0 belongs to interior of s हमने x0 को ले लिए कोई भी जो की s का जो reason था उसके कोई interior point है then x attends its maximum value at x0 क्योंकि हमने x0 एक interior point लिया और ले लिया कि मान लिया कि हम जो x0 पर है वो maximum value return कर रहा है then fx0 greater than equal to fxi for all i belongs to s क्योंकि fx0 पर highest value return कर रहा है तो बागी और points के लिए हमारे पास यह तो छोटा होगा यह उससे एकल होगा यह ले लिया हमने now suppose that fx is not constant हमने यह suppose कर लिया कि function है वो constant नहीं है then we can find two points x1 and x2 as such that fx0 is less than fx1 strictly less than यह बात यहान रखने है fx0 is strictly less than fx1 and fx0 is strictly x2 fx2 क्योंकि हमारे पास जो f वो constant नहीं है constant नहीं है तो definitely उससे छोटे दो points में मिल जाएंगे now x0 can be written as the clc of x1 and x2 क्योंकि कोई भी उसके feasible reason नहीं तो उसके कोई भी किसी point को हम दो point हों के clc के रूप में हम लिख सकते हैं तो हमने लिख दिया x0 बराबर lambda x1 plus 1 minus lambda x2 यह पर इसको हम ऐसे भी ले सकते है जैसे यह feasible reason नहीं हमने point ले लिया यहां पर हमने x1 ले लिया यहां हमने x2 ले लिया तो यह क्या हो गया हमारे पास x0 तो इस point के clc के रूप में x0 को लिख दिया हमने और यहां पर दोनों जगह पर जो x1 है और x2 है fx1 less than fx2 and fx sorry fx0 and fx2 less than fx0 यह condition माले point हमने ले लिया है यहांके then fx0 is less than equal to f lambda x1 plus 1 minus lambda x2 but जो यह function है यह linear है तो यह वो जाएगा f lambda x1 plus 1 minus lambda x2 function fx0 बराबर lambda fx1 plus 1 minus lambda fx2 तो फ्रेंस यहां पर हमने यहां पर क्या क्या है हमने हमने माल लिया कि जो function था fx1 जो था fx1 equal not fx2 and हमने साथ ही माल लिया fx1 fx2 से बढ़ा है क्योंकि यह function constant नहीं है तो constant नहीं तो ऐसी condition हम ऐसे point निकाल सकते हैं कि बड़े और छोटे हो उनसे बहले हम fx2 को बढ़ा माले किसी को equal point नहीं हो ऐसे value निकाल सकते हैं यह हमने value निकाल लिया तो यह हो गया fx0 less than lambda fx1 plus 1 minus lambda fx2 यह हमने condition लेकर चले हैं then fx0 less than equal to lambda plus 1 minus lambda fx1 यह हमने पर सब्सक्राइब कर देता fx0 less than fx1 यानि कि fx1 से छोटा है fx0 यानि fx1 जो है वो बड़ी value है बट हमने fx1 को क्या माना था छोटी value माने था और fx0 को हमने highest value माना था यह contradiction आ गया so fx is constant यह हमारे पास हम कह सकते हैं कि हमने यह सब जोल हुआ था यह तब ही वारत हमने function को constant माना था constant नहीं माना था तो हम कह सकते हैं कि fx0 constant है अब फिर हम next theorem पढ़ते हैं वह theorem है the set of all optimal solution of a LPP always a convex set हमने यहां पर theorem लिए कि कोई हमरे पास से LPP दी होई है उसके जो optimal solution है जो optimal solution का भी set बनाए तो हमें से convex set होगा यह होगा है हमने यह कि इसके लिए कि हमने LPP लेए let maximum z equal to ctx subject to ax equal to v x greater than equal to 0 is a LPP let x1 dot x2 xn यह xn जो points है वो हमारे पास जो points है जिन पर हमारे पास value है optimal solution दे रहा है is the set of our optimal solution so ctx1 बराबस ctx2 बराबस dot ctxn equal to m क्योंकि optimal solution यहां पर सभी equal है इसका मतलब यह इसलिए है क्योंकि optimal solution होगा वो एक ही होता है यूनिक होता है तो यूनिक जो maximum होता है वो ctx1 पर भी दे रहा है c2 x2 पर सभी पॉंटों पर एहम हाहिश विल दे रहा है now we want to show that कि इसके जो points होंगे उसो linear combination के रूप में लिखा जा सकता है तो उसके लिखने के लिए हमें क्या x प्राब कोई points माल लिया जो कि इस तरह से इस फॉर्म है lambda x1 minutes plus 1 minus lambda x2 और हमें यह सौ करना कि यह है वह सका ही set यह जो points है इस से पॉंट सो होंगे lambda के लिए वह सारे points s में होंगे हमें यह सो करना है अब अपरेषिए जो करने के लिए हमें की दोनों तरव हमने ct जो कि एक हमार पास constant है constant ct का हमार पास हमें तो constant matrix है, constant है और ct यहां c यह column matrix है बस ct यहां transpose होगे यह row matrix होगया तो यह row matrix sorry column matrix है यह यह ct, ct row matrix है ct row matrix का हमने multiply कर दोनों तरफ तो चूंकि lambda constant है तो lambda 12 जाएगा lambda ct x1 plus 1 minus lambda ct x2 चूंकि दोनों जागे पर हमारे पास इसकी value क्या है m है तो यह हो गया lambda n plus 1 minus lambda n तो m को common लेगा यहां पर तो यह हो गया lambda plus 1 minus lambda n तो ct x बराबर भी हमारे पास m आ गया मतलब जो x के लिए था वो उसके लिए हमारे पास जो value थी वो m ही आ चुकी है तो हम कह सकते हैं x है वो भी x से विलोंग करता है so x is convex set अब फ्रेंट्स हमारे पास आता है आगली तंडिशन फैजिबल डिजन ओफा यह आलवेज convex set यह हमारे पास नहीं दोरह में इसको प्रूब करते हैं यह फैजिबल डिजन ओफा यह कोई भी लीने प्रोग्राम प्रॉब्लम होगी और यह फैजिबल डिजन होगा वह वह convex होगा यह प्रूब करने के लिए let maximum z equal to ctx मान रहे है कि maximum z equal to ctx subjective condition is less than equal to v and x greater than equal to 0 यह हमारे पास एक condition है अपने पास अब इसमें हमारे फैजिबल डिजन क्या होगे फैजिबल डिजन होगे जो कि सारी कंडिशन को satisfy करेंगे या ऐसे point जिनके लिए यह x is less than equal to v यह होंगे let s be the set of all s be the feasible region then let x1 and x2 belongs to s को यह हमने s से दो point ले लिए तो उनके लिए feasible region होने के लिए इस condition को satisfy करना पड़े हो तो यह x1 is less than equal to v यह x2 is less than equal to v नाव हमने को एक से एक अलग से point लिया है जिसको हम lambda x1 plus 1-lambda x2 की रूप में लिख सकते हैं यानि कि यानि कि हमने लिया है lambda x1 plus 1-lambda x2 जो भी दो point होंगे इनका segment पर जो भी point होंगे उनके लिए यह लिया है यानि कि lambda x1 plus 1-lambda x2 is less than equal to अगर यह कर से multiply कर लिया तो यह lambda x1 plus 1-lambda x2 is less than equal to v then यह हो गया यह x पराबर lambda x1 plus 1-lambda x2 अगर दोने तरफ हमने matrix एक multiply कर लिया तो यह x equal to lambda x1 plus 1-lambda x2 तो यह x1 equal to यहां पर हमने बड़ी हुए value यह x1 से सभी value बड़ी बड़ी हुए बी है तो हमने वह x1 की जगे b put कर लिया x2 की जगे b put कर लिया तो यह less than greater than sorry less than equal to sign आ जाएगा तो यह less than equal to b common यह लिया तो lambda plus 1-lambda है और यह x is less than equal to b जो कि हमारे पास feasible reason की लिए क्या है condition है की x is less than equal to b so हमारे पास so s is a convex set अब फ्रेंस हमारे पास नई थोरह में वो ले रहे हैं if nilpp feasible reason is bounded region जो feasible reason है वो bounded दिया हुआ है then optimal solution is also bounded but converse need not be true यहां पर दिया हुआ है feasible reason bounded है तो उसका solution होगा वो bounded होगा बट अगर solution जो region अगर solution bounded है तो इसका मतलब यह नहीं है कि जो region हो वो भी bounded हो यह हमें जो करना है तो इसके लिए हमें पहले जो करने के लिए कि if lpp का feasible region bounded है then optimal solution bounded होगा है यह जो करने के लिए हमने लिए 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 लेक्ट मैक्सिमुम जाएकल तो CT x subject to ax less than equal to b x greater than x greater than equal to zero given that feasible region is bounded यानि कि जो यह x less than equal to b है जो इससे region मतलब रहा है वो बांड़े है so x is finite या fix value क्यों x जो होंगी उसे value होंगी या fix होंगी या ज्यादा value नहीं होंगी तो c and c is constant क्योंकि c जो है यह constant constant है so CT x is also finite क्योंकि जो reason है वो हमारे पास bounded था तो x की value होंगी वो हमारे पास infinite तो भी नहीं सकती x की value किस form होंगी x की value होंगी x1, x2, xn इस form होंगी तो यह चुकि यह bounded है x की सारे point तो यह भी value होंगी यह bounded होंगी तो CT x जो होगा वो भी finite होगा हमारे पास so solution is also bounded but for converse let maximum z equal to minus x1 subject to x1 greater than equal to 0 इस condition में maximum z निकलना हम है और objective function है minus x1 then the maximum value of z equal to 0 क्योंकि x बन की कुछ और value होंगी negative minus में चलता जाएगा क्योंकि x जो है वो हमें से positive है but reason is unbounded क्योंकि x की value positive में कितनी भी जा सकती है 1, 2, 3 and finite की जा सकती है तो जो reason होगा है वो unbounded हो गया बट जो value होगी वो इसकी bounded हो चुकी है हमार पास नई problem है वो नई थोरम है वो यदा minimum of a LPP occurs on some extremum point यह का है फ्रेंस को भी LPP होगा है उसके minimum होगा वो किसी extremum point पर ही होगा यह प्रूब करने के लिए हम let minimum z equal to ct x subject to x equal to b हमने यह LPP मान लिए है और जहां पर b है वो greater than equal to 0 होंगी let x0 is the point which is optimal solution of LPP हमने x0 point को कुछ इस तरह से ले लिया कि वह optimal solution है LPP का then ct x0 is minimum value of fx क्योंकि x0 point को हमने इस तरह माना है कि वह optimal solution है optimal solution problem किस तरह के minimum प्रकार की तो minimum प्रकार की जो optimal solution बार जो point होगा उस पर value होगी minimum होगी and let x0 is interior point हमने exterior point की जगे x0 को interior point माल लिया है कोई भी अंदर का point माल लिया है let ct x0 equal to m यानि हमने ct x0 को m जो माल लिया minimum है यह value ct x0 पर और इंटेगर point मानना है हमने इसको क्योंकि x is convex so x0 can be written है क्योंकि x जो है वह convex इसलिए x0 को इस form में लिख सकते है x0 हो है lambda x1 plus 1 minus lambda x2 और वह x0 को इस तरह कर जैसे यह कोई reason है तो x0 को हमने यह मान लिया x1 और x2 यह अंदर ही point इसके तो इस तरह से यह मान लिया हमने दो x0 x1 plus 1 minus lambda x2 ct x0 equal to lambda constant ct x1 plus 1 minus lambda ct x2 but ct x0 बराबर m जो की minimum value है ct x1 जो होगा m इससे बढ़ा होगा ct x2 दोनों जो value होंगी इससे बढ़ी होंगी यहाँ बढ़ी value है ct x1 ct x1 इसके लिए हमने इन दोनों सबढ़ी होंगी एक छोटा number आजाएगा m बन m जो सबसे छोटा number है ct x1 ct x2 से छोटा m है हमने यहाँ पर एक छोटा number m पूट किया तो यह बढ़ा हो जाएग क्योंगी यहाँ पर हम छोटा number कर रहे है पूट क्योंगी हमने जो जो भी क्याता है यह समझना होगा अमारे पास local optimal solution and global optimal solution क्या होता है अपर जैसे यहाँ पर कोई region है यह region है यह region है हमारे पास local optimal solution है तो उसके जो नेवर होट बनेगा इसके जो नेवर होट बनेगा and x0 इसमें जो value होगी function की fx0 वह होगी जैसे अगर problem maximum की है तो यह fx0 सबसे बड़ी होगी fx for all x belongs to neighborhood of x0 neighborhood of x0 neighborhood of x0 यह होगी यह हमारे पास local optimal होगया और global optimal global optimal का मतलब है जो पूरे इसमें optimal हो यानि कि इसके लिए तो होई और बाकि इसके लिए भी हो तो वह global optimal हो जाएगा जो हमें यह सो करना है every local optimal solution हमें कोई local optimal solution लेके चलना है उसको हमें global optimal solution सो कर देना है इसके लिए फ्रेंट्स हमें एक LPP मान लिए हमने let LPP maximum z equal to ctx यह हमने LPP मान लिए maximum z equal to ctx और subject to ax less than b let x0 be the local optimal solution हमने x0 को local optimal solution मान लिया then ctx0 ctx0 is greater than equal to ctx बाय की सारे x के लिए जो कि इस neighborhood में belongs to neighborhood of x0 neighborhood of x0 intersection x याने कि यह जो point है इसमें सारे point के लिए ctx0 बढ़ा है ctx से now take x2 is any another point which is outside from neighborhood of x0 इस neighborhood of x0 से इस region से हमने दूसर point ले लिया बाहर इस से x2 यह हमने point ले लिया इन दोन पॉंटों को मिला दिया x2 को and x0 then we can find a point on land segment x0 x2 यानी x2 और x0 इस land पे हम एक point इस तरह से निकाल सकते है क्योंकि neighborhood यह neighborhood हमी से open होता है तो यहां पे कोई पॉंट होंगे तो वह निकाल सकते है we can find a point of land segment x0 x2 for some value of lambda lambda कि किस value के लिए पॉंट के लिए इस पे यहां पे एक value पॉंट हमार पास मिल जाए क्योंकि जो lambda जो होता है lambda x0 प्लस 1- lambda x2 किसी lambda की एक value के लिए x1 बराबर x1 इस तरह से मिल जाएगा कि lambda कोई fix value होगी कि जो value होगी यह पॉंट होती है क्या सो करता है हमार पास land segment को सो करता है इस land segment को तो इस land segment पे किसी lambda की value के लिए यहां पे x1 की value अंदर बिल जाएगी वह अंदर बाला font हमने ले लिया है then ct x1 is strictly less than equal to strictly less than ct x0 क्योंकि function constant नहीं है तो strictly less than माल लिया क्योंकि यहां पे हमने ct x1 को और ct x0 सो strictly less than माल लिया now x1 equal to lambda x0 plus 1- lambda x2 क्योंकि उसको linear combination के रूप में लिखाया है हमने x1 को lambda को fix value के लिए for sum fixed lambda now ct x1 हमने ct यहां से ct था इसका हमने multiply कर दिया दोनों तरफ पे lambda constant है तो बारा जाएगा lambda ct x0 या इसको इस तरह लिख सकते है ct lambda x0 plus 1- lambda ct x2 अब हमें क्या चाहिए तो इसके लिए में x2 वाले term को एक तरह परका है और दूसी term को इस तरह ले गए है तो 1- lambda ct x2 को यहां लिख दिया है ct x1 जो की positive यह हो गया और यह इदर आया तो यह minus हो जाएगा minus lambda ct x0 minus lambda ct x0 यह हो गया by 1 जो equation 1 थी उसके according क्या थी यह अपने पास है ct x ct x1 less than equal to ct x0 इस equation से हमने बड़ी बड़ा नंबर है ct x0 ct x0 यहां पूट कर लेंगे यहां बड़ा नंबर पूट क्या चुकि यहां पर हम देखते हैं जो नंबर है ct x0 यहां पर में बड़ी बड़ा नंबर पूट कर रहें ct x1 की जगे यहां पर बड़ा नंबर हो जाएगा यहां पर बड़ा नंबर पूट कर रहें यह आहले बड़ा हो जाएगा मार पास ct x2 is less than equal to lambda ct x0 15 ct x0 महीं से कॉमन यहां तो यह हो गया 1-lambda ctx2 less than equal to 1-lambda ctx1 अब जो कि 1-lambda 1-lambda की value क्या होती है 0 और 1 की बीच में होती है हमेसा तो positive होती है तो 1-lambda से 1-lambda कट जाएगा और sign change नहीं होगा तो इसलिए लिकारमने 1-lambda is positive तो यह कहाँ सब्सक्राइब c2 x2 less than equal to ctx0 पर x2 क्या था हमारे पास कोई भी point था जो कि हमारे पास neighborhood से बाहर था उस point के लिए हमने प्रूब कर दिया कि वह x0 होगा वह minimum होगा तो यह होगा हमारे पास तो कह सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां पर इस प्रोबलम में एक बात सुचने वाली बात है जब हम यहां पर point लिया था हमने तो यह x1 को अंदर ही क्यों लिया था हम बाहर भी तो ले सकते थे नहीं लिया था क्योंकि अमने पहले पढ़िया है पने पास हिंधी जो value होती है उसकी यह तो तो इंटीर पॉंट पर होती है या फिर बाउंडरी पर होती है या तो इंटीर पॉंट या बाउंडरी तो इंटीर पॉंट भी बाउंडरी पर होता है जैसे यहां लेते तो हम यहां से पॉंट यहां वाले पॉंट के लिए कंडिशन सेटिस्फाइड नहीं होती यहां वाले आपका आमारे चनल में स्वागत है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह अपने पास graphical method to solve of rpp वह हमारे पास लीड़े प्रोग्राम प्रॉब्लम दिए होगी उसको ग्राफिकल मेतल से कैसे solve करते हैं वह पढ़ना है मैं जैसे के एक्जांपल के लिए एक हमारे पास प्रोग्राम दिए है maximum z equal to 2x1 plus 2x plus 3y subject to minus x plus y is less than equal to 1 and 2x2x plus y is less than equal to 2 and x and y greater than equal to 0 फिर्ष यह हमारे पास प्रोग्राम दिए है अब हम इसको solve करते हैं तो graphical solution में पहले जनरे method देखते हैं general method of and feasible reason जो होता है किसी भी graph solution के लिए जो feasible reason होगा उसको निकालने के लिए मैं general method देखते हैं first put the land on the graph यह पिर समारे पास graph है और first method कहारा है put the land on the graph जो land दी होई है minus x plus y less than equal to 1 एसको फिले हम एक land में change करते हैं तो इसके लिए inequality को equal to change करना होगा तो minus x plus y equal to 1 यह एक land है इसको में graph पूट करना है तो इसके लिए हम देखते हैं y equal to 0 पूट करें y equal to 0 पूट कर देते हैं तो हमारे पास आजाता x is equal to minus 1 यानि एक तो यह पूंट होगा हमारे पास जहां से जा रहा होगा और दूसरा अगर हम x ब्राबर 0 पूट करें तो y ब्राबर आता हमारे पास 1 यह इस लाइन के फिलेंस दो पूंट हो गए इस इन दोनों को मिलाने बाए जो लाइन होगी यह हमारे हमने फंच दे दिया इसको और यह हमारे लाइन हो गई और सेकिंड अपने पास 2x plus y less than equal to 2 पहले इसको लाइन में चैंज करने के लिए 2x plus y equal to 2 अब 2x plus y अब इस इस question में आगर हम x bar 0 रखें put x bar 0 तो y अदिए पास 2 एक तो यह पौंट हो गया और सेकिंड पूंट हो गया और सेकिंड पूंट होगा फिरिसमारे पास रावर जीरो पूट कर रहे है y ब्रावर 0 तो x ब्रावर 1 और आ जाता है एक यह पौंट होगा हमारे पास यहां पर पॉंट बन लेते हैं इस तरह से तो यह फ्रेंट्स यह जो हमारे पास graph बना दोनों को यह graph बन चुका है अब इन दोनों पॉंटों के हेल्प से हम इस पॉंट के निर्देशन निकालेंगे इस पॉंट के निर्देशन निकालने के लिए हमें क्या करना होगा इसमें 2 का multiply करें और add कर दें question number first में 2 का multiply कर दें और इसमें add कर दें तो इस अगर 2y sorry minus 2x plus 2y equal to 2 and 2x plus y equal to 2 दोनों के आड़े तो minus minus कर जाएगा 3y equal to 4 यानि कि हमारे पास आ गया y equal to 4 upon 3 and अगर y equal to 4 upon 3 यहां पर put कर दा है इस question में तो 4 upon 3 यह हो जाएगा इधर जाएगा तो 4 upon 3 minus 1 यह हो जाएगा हमारे पास 4 upon 3 minus 1 यानि minus 1 upon 3 तो x ब्रावर आगए 1 upon 3 तो हो गया x ब्रावर 1 upon 3 तो फ्रें इसके निर्दे सांग हो गए x ब्रावर 1 by 3 and 4 by 3 यह हमारे पास इसके निर्दे सांग किस्तर निकाल लिए हमने इसके लिए अब यहां पर second case अपने पास जो हमें चैक करना है तो दो तरिक हमारे पास है फश्म कंडिशन ऐख पास प्रोम उरिजन हुआ जो पहली से कंडिशन होती है Х şimdi ब्राव km से पास नहीं होती है हम एक दूराफ लेकर चलते हैं जहां पर जिस तरह x इस लेस्दिन इक्टो डू बाई यह हमारे पास कोई कंडिशन दिवर हुई यह में आगजांपल मी ले रहे हैं इस यहां से इस एक्जाम्पल से इसका कोई भी connection नहीं है तो यह हम सर्फ समझने के लिए ले रहे हैं x less than equal to 2y यानि x equal to 2y तो हम देखते हैं जैसे हम y की value रखते हैं तो x दुगना हो जाता है यहां से इस तरह से लैंज आएगी यहां से इस तरह से लैंज आएगी अगर ऐसा के सो कि अगर वह लैंज से जा रही हो तो उस केसमे हम देखते हैं x less than equal to 2y अब इस यह और इस जा रहे है तो उस पर हम निकालने के लिए चेक करने के लिए क्या करते हैं take a point on axis take a point on axis and see that it satisfy the given condition or not हमने कोई axis पर एक point ले लिया है जैसे यहां पर लेते हैं यहां पर हमने point ले ले लिया है यहां पर भी ले सकते हैं यहां पर कहीं भी ले सकते हैं इस पर ले लो तो हमने यह ले लिया है यह इस point के लिए सकते हैं माइनस बन एंड जीरो अपर इस point पर हम देखते हैं यह conditions को satisfy करता है यह इसको satisfy see that it satisfy the given condition or not हमने यह देखना है तो हम देखते हैं minus 1 less than equal to 0 condition satisfy कर रहा है क्योंकि by बावर 0 है तो यह condition को satisfy कर रहा है अब यहाँ पर if it satisfy the condition then feasible region is the region which is the side in point अगर यह condition को satisfy कर रहा है तो feasible region होगा वह reason होगा जो कि point की side में होगा मतलब की reason होगा यह reason होगा और अगर second condition if it is not satisfy the condition यह condition is outside of the point अगर इस condition को satisfy नहीं करता है जैसे अगर यह इंपर लेते हैं यहां पर क्या होता है वह बाइब परफाश पॉंट बन जीरो ले लिते हैं यहां पर तो सप्ट्रेशन में हम देखते हैं यहां लिख दण इको कंडिशन को साटिस्पाय नहीं करता तो जो रिजन होगा वह पॉंट की दूसरे तरफ होगा हमने यह पॉंट लेके चले तो नहीं जा रही है, then take origin 00 and put in the condition, हमें 00 origin जो है, उसको लेना है, और conditions पर apply कर देना है, अब condition क्या थे हमारे पास, condition थे हमारे पास minus x plus y less than equal to 0, अगर यहाँ पर 0 हो रहे हैं, तो 0 and 0, यह satisfy हो रहे हैं, हमने पास पहली condition satisfy है, यहाँ पर 00 करें, 0 less than equal to satisfy यह दोनों condition, फिरस ध्यान रहे हैं, दोनों condition satisfy हो रहे हैं हमारे पास, तो उस condition हमारे पास क्या करते हैं, if land does not pass from origin, then take origin, हम 00 ले लिया, if condition satisfy, then feasible region is in the side of the origin, condition satisfy कर रहे हैं, हमारे पास दोनों point land हो की, तो जो feasible region होगा, वो origin की तरफ होगा, यह region जो होगा, origin की तरफ होगा, यह region friends, यह दो, इस land का जो region है, वो origin की तरफ हो गया, इस land का जो region है, वो भी origin की तरफ हो गया, और साथ में हमारे पास दो condition होगा है, x and y greater than equal to 0, तो x and y greater than equal to 0 मतलब यह 0, यह greater than equal to 0, यह 0, यह 0, यह 0, तो हमारे पास ऐसा region जिसमें सारे point होगा, जो satisfy कर रहे होगा, वो कौन सा region है, यह region, यह जो बना है, तो कि इस region में सारे point condition को satisfy कर रहे है, इस region के point, तो friends, यह होगा है हमारे पास, इसका feasible region है, इस graph को हमने यहाँ पर draw कर लिया है, यही graph हमने draw कर लिया है, तो अब हम यहाँ पर देखते हैं, हमें point के निर्दे सांग भी निकाल लिया है, हमने बता चुका है कि y equal to 4 by 3, और x equal to 1 by 3 कैसे आया है, now z at x by, हमारे पास problem में क्या दिया हुआ था, वो दिया हुआ था 2 x plus 3 by, यह हमारे पास problem में दिया हुआ है, z at x ब्राबर हमने लिखे है 2 x plus 3 by, अफरे समने एक, आगे हम property पढ़ेंगे, जिसमें दिया हुआ है, जो feasible region होगा, वो हमेशा इस जो curve होगा, जो boundary line होगी, उन्हीं पर से होगा, और boundary line पर भी वहीं होगा जाकि यह vertex होगी, यह point होगे, वहीं पर जो feasible region के optimal solution होगा, वो उन्ही point पर होगा, तो हम उन point पर देखते हैं, इस point के लिएटर सांग क्या थे? 00, जीरो, इस point के लिएटर सांग 10, 01 और इसके 1 by 3, 4 by 3, सभी पर देखते हैं, 00, पर देखते हैं, 0 आ जाता है, 01 पर देखते हैं, 3 आ जाता है, 1 upon 4, 1 upon 3, 4 upon 3 पर देखते हैं, तो 2 into 1 upon 3, plus 3 into 4 upon 3, equal to 14 upon 3, अब यहां पर हमें Z maximum निकालना है, तो Z maximum क्या है? 14 upon 3, तो Z max बराबर 14 upon 3, and optimal point, optimal solution जो रहा है, वो रहा है, हमारे पास X बराबर, X बराबर, sorry, X बराबर बन अपन 3, and Y बराबर 4 upon 3, यह जो solution रहा है, यह हमारे पास है, इसका जो optimal solution आ चुका है, और एकर इसमें minimum पूछता है, तो minimum क्या है आपने पास? 00, तो यह condition में 00 आ जाता है, और optimal solution हो जाता है 00. Hello friends, आपका हमारे चनल में स्वागता है, हमने जो प्राणी वीडियों पढ़ा था, वो पढ़ा था, हमने linear program problem किसे कहते हैं, और linear program problem की standard form क्या होती है, हम यह पढ़ चुके थे, अब हम पढ़ने वाल है convex set, convex set क्या होता है, a set S, subset of Rn, is set to be convex, if and only if, for all x1, x2 belongs to S, alpha x1 plus beta x2 belongs to S, यानि कोई set होगा हमारे पास S, उसमें कोई भी हम दो पॉंट ले रेंगे, x1 and x2, कोई भी यानि कि हमें किसी भी अपने arbitrary x1 यह x2 ले ला हमें, तो उसके लिए सभी x1, x2 के लिए, alpha x1 plus beta x2 belongs to S करना चाहिए, जहां पर alpha plus beta equal to 1, and alpha and beta दोनों ही alpha and beta 0 से बढ़े हैं, यानि कि alpha और beta की range है, वो 0 and 1 के बीच में हैं, दोनों की, अब ग्राफिक लिए अगर हम इसको सो करते हैं, ग्राफिक लिए कैसे कर सकते हैं, if and only if the line segment between any point, मतलब कोई भी हमार पास graph होगा, इस तरह से हमार पास कोई graph ले लेते हैं, प्रोंट है, इस तरह से कोई भी graph होगा, यह graph है, यह graph है हमार पास, से जोंवेक्स होगा, इस point से आगी पढ़ते हैं, a land segment between any any point, कोई एनी टूपॉंट एनी टूपॉंट आर्बिटरी होंगे वह एकस्वन और एकस्टू बलॉंग्स टू एस इस इन दा रिजन एस को हमारे पास एकस्वन एकस्टू को जोड़ रहा होगा वह एस में होगा यानि इसको हम बोल सकते हैं अपर एकस ने untersuxile Savior लगा इसमें तो इसके जो लेड हैं यहां से और यहां सब कोई भी फानकी यह में पास एकस्टू इस में ए सी लाइँ इसन तो उनकोर जो मिलाएंगे है व मैं और भी उसी आएगी अगर ऐसे हम यहां पर इ False conceptn поверх है से यहां से जहां मिलते हैं तो यहां सई हम लाने वाले point इस जी इन में हैं ये नहीं है friends, हमारे पर कोई point मिल गए हैं तो वह convex हो गई हम Prieben एहां पर us to सबने को जो पॉंट को पार देखते हैं इस पॉंट में यहां पर एकस दो सुने क्स देखें इन दोनों पॉंटों convex set then intersection of two convex set is also convex set यानि if s1 यानि s1 को ही convex set है s2 convex set है दो दोनों को intersection जो होगा s1 intersection s2 वो भी convex set होगा यह show करना है friends इसके प्रूब करने के लिए given that s1 and s2 are convex then we want to show s1 intersection s2 is also convex so we take two points from s1 intersection s2 जो हमें show करना है उसमें से हमने 2 points ले लिए वो x1 and x2 ले लिए इसमें से कोई भी 2 points हमने arbitrary ले लिए then we want to show lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 intersection s2 जहां 0 less than lambda less than 1 फिरस यह हमने यहां से लिए यह से हम पहले पढ़ रहे थे हमने पढ़ा था alpha 1 plus beta equal to 1 तो इससे alpha 1 ब्राबर क्या हो जाएगा 1 minus beta तो अगर यहां पर हम गामा ले तो 1 minus gamma हम कर सकते हैं इसको तो इस तरह से यह हो जाएगा हमारे पास lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 intersection s2 हमें यह सो करना अगर हम यह सो कर पाते हैं तो हमारे पास जो intersection s2 होगा वो convex होगा अपने यह सो करने के लिए हमने लिए जो पॉंट है x1 and x2 belongs to s1 intersection s2 से लिए हैं तो हमारे पास जो intersections हैं तो इसका मतलब x1 and x2 belongs to s1 भी करेंगे and x1 and x2 belongs to s2 भी करेंगे चूँकि s1 and s2 both are convex then lambda x1 plus 1 minus lambda x2 s1 belongs to s1 करेगा क्योंकि s1 है वो convex है और x1 and x2 belongs to point है वो अपने पास s1 के हैं तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 and इसी तरह जो x1 and x2 जो point हो s2 के भी हैं तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s2 अब चूकि यह lambda x1 plus 1 minus lambda x2 s1 में भी विलोंग कर रहा है और lambda x1 plus 1 minus lambda x2 s2 में भी विलोंग कर रहा है तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 intersection s2 s1 intersection s2 is also convex now friends हमारे पास अगली जो थोरा में वो है if s1 and s2 are to convex then s1 union s2 need not be convex इसके लिए हमने friends इसको प्रूव करने के लिए कि convex नहीं होगा उसके लिए हम एक example कर रहे है let s1 वराबर x0 x belongs to rn friend s1 क्या है हमारे पास s1 है वो हमारे पास x0 x belongs to rn यानि कि जो हमारे पास 2d में हम देखें तो यह हो जाएगा x0 x की value है है लेकिन y की value 0 है तो यह x-axis हो गया x-axis हो गया और s2 है वो हमारे पास जो s2 है वो हमारे पास है 0y यानि कि y-axis y belongs to r r यह हो गया हमारे पास y-axis friends यहां पर हम देखते हैं पहले हम s1 को s1 को convex प्रूव करते हैं करने के लिए हम simply देख लेते हैं यहां से यह s1 है पूरा अपना यहां पर कोई भी दो पॉंट ले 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 तो उनको मिलाने बाले पॉंट ले इस लाइन पर आएगा तो यह हमारे पास s1 है को convex है इस तरह s2 को देखते हैं तो s2 को यह लाइन यहां पर यहां से और यहां पर किसी कोई भी पॉंट ले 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 इसको मिलाने वाले पॉंट रवे सकते हैं तो अब हम ले रहेते हैं इनका कोई एक पॉंट ले रहेते हैं हमें इनका Union लेना है तो S1 Union S2 में इसे एक पॉंट हमने यहां ले लिया तो वह यह हमारे पास 1 0 ले लिया हमने जैसे यहां से ले लिया सुरी जीरो वन यह ले लिया हमने वन एंड जीरो अप्रेस दोनों पॉंट एस्वन यूनियर एस्टू में हैं क्योंकि यह पॉंट हमने एस्वन में से लिया है तो यह यह भी बिलोंग एस्वन यूनियर एस्टू से कर रहा है लेकिन इस पॉंट को मिलाने बाले पॉंट अब इसको एक्जाम्पल के लिए हम यहां पर मिडल पॉंट लेते हैं तो वो जाएगा हमरे पास बन बाइट टू बन बाइट टू जो मिडल पॉंट होगा यह ना तो हमरे पास S1 मा रहा है ना ही S2 मा रहा है तो हम कह सकते हैं जो जो कि S1 unit S2 है वो हमरे पास Convex नहीं होगा अफ्रेट समार पास एक अलिटोरम में if S is a Convex in Rn then so that alpha so that alpha belongs to R R alpha S is also a Convex in Rn यानि हमरे पास दिया हुए S जो है वो Convex है वो कोई alpha एक number है जो कि R से है तो हम सो करना है alpha S जो हमारे पास आएगा वो भी alpha S Convex होगा अब उसको प्रूब करते है given that S is Convex in Rn हमारे पास यह दिया हुए Convex है let X1 X2 belongs to S क्योंकि Convex है तो lambda X1 plus 1 minus lambda X2 हमेशा S में ही S में ही रहेंगे जहांपे lambda 0 से और 1 के बीच में है अब हमने let X पराबर lambda X1 plus 1 minus lambda X2 यहां प्रेंट से X क्या प्रूट कर रहा है where X dot the R point of land segment X1 to X2 जो कि X1 जिसे यहां से X1 है और यहां X2 है तो इन इन पॉंटों मिलाने वाला है इस land के सभी पॉंटों हो पर लेमडा के अलग अलग वेल्वी रखने पर हमारे पास लेमडा की कुछ वेल्वी रखेंगा हम जैसे लेमडा की बन भाई टूर रखते तो मेंड्वा पॉंट्ट आ जाएगा बन भाई थिर रखते कुछ अधर यह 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 भी यहां पर पास कोई font है उस पर हमने कोई constant का multiply क्या तो alpha x इस तर यह कोई constant का multiply क्या तो अंदर चला जाएगा तो यह लेम्डा बारा जाएगा और यह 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 यह इसो करना था यह इसो हो गया है तो lambda s is also convex set अफ्रेस हम इस एक ग्जामपल ले रहे हैं so that s equal to s को इस सेट है xy इसमें अभियाव में belongs to rn so that x square plus y square less than equal to 4 हमें इसको convex show करना है let x1 y1 belongs to s and x2 y2 belongs to s हमने x1 and x1 y1 क्योंकि जो s के भी हमें वो xy के रूप में है तो हमने x1 y1 belongs to s ले लिया and x2 y2 belongs to s ले लिया then xy equal to koye xy lambda की हर एक value के लिए koye x and y मिलते जाएंगे हमारे पास तो lambda xy plus 1 minus lambda xy x2 y2 sorry x1 y1 1 minus lambda x2 y2 यह हमें belongs to s show करना है तो इसके लिए हमें यह show करना काफिय हो कि x and y जो होगा वो lambda की हर एक value के लिए s में belong करेगा यह show करना है friends तो कि x1 y1 and x2 y2 belongs to s so x1 square plus y1 square less than or equal to 4 x2 square plus y2 square less than or equal to 4 इसको हम start दे देते हैं इसको double star दे देते हैं यह हमारे पास दो equation आगे जिनके हमें आगे use करना है now x और y क्या है हमारे पास xy बराबर इसको characterisation product कर लेते हैं अंदर तो lambda x1 lambda x1 और lambda y1 यह हो जाएगा यहाँ पर multiply करते हैं 1-lambda 1-lambda x2 1-lambda y2 यह हो गया तो इसका हम सम करते हैं तो यह होगा lambda x1 plus 1-lambda x2 lambda y1 plus 1-lambda y2 यहाँ जो x होगा वो इस फॉर्म में होगा lambda x1 plus 1-lambda x2 और y जो होगा वो होगा lambda y1 plus 1-lambda y2 इस फॉर्म में होगा so for xy belongs to s it is supposed to show that xy belongs to s show करने के लिए क्या show करना होगा x square plus y square is less than equal to 4 यानि की lambda x1 plus 1-lambda x2 का all square plus lambda y1 plus 1-lambda y2 का all square is less than equal to 4 so हमने rhs ले लिया इसका अब यह show करने के लिए हमने rhs ले लिया तो यह होगा lambda x1 plus 1-lambda x2 का all square plus lambda y1 plus 1-lambda y2 का all square अब हमने इस square को खोल दिया तो यह होगा मार पस lambda square x1 square plus 1-lambda x2 square plus 2 lambda 1-lambda x1 x2 इस तरह इसको खोला तो यह होगा lambda square y1 square plus 1-lambda y2 square 2 lambda 1-lambda y1 y2 यह होगा फ्रेंट्स अब हमने यहां से x1 square और y1 square वाले इसे lambda x4 common ले रहे है तो lambda x4 common ले तो यह होगा x1 square plus y1 square इस तरह हमने 1-lambda x4 यहां से common ले लिए यहां दोनों से तो यह होगा 1-lambda x2 square plus y2 square plus यह इन दोनों में से हमें 2 lambda 1-lambda common ले लिए तो यह होगा x1 dot x2 plus y1 dot y2 यह होगा फ्रेंट्स हमारे पास हमारे पास x1 plus x2 x1 square plus y1 square वह क्या है 4 से छोटा है यह दे होगा x1 square plus y1 square less than equal to 4 तो इसका यूज करके हमने ये बड़ा नंबर ले रहे हैं यहां पर इस नंबर की जगे हम बड़ा नंबर x1 x2 plus y1 y2 now x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 फूर यह 4 है यह आर इसका र होता है तो वह आर से कम होता यह x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 by langer as inequality यह फ्रेंगर as inequality को हम प्रूब भी कर सकते हैं यह इसको हम शो करें गया भी कि x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 कैसे आ यह शो करने के देखते हम अफ्रेट 2 show that x1.x2 plus y1.y2 less than equal to 4 अब हम यह show कर रहे हैं तो x1 minus x2 का hollow square plus y1 minus y2 का hollow square greater than equal to 0 क्योंकि दोनों ही square है तो या तो 0 होंगे या 0 से बढ़े होंगे 0 छोटा नहीं हो सकता क्योंकि यह negative हो x1 minus x2 या positive हो तो कोई effect नहीं पढ़ेगा क्योंकि जो square है उसको हमें सा positive बना देगा तो यह हमें सब greater than equal to 0 होंगे तो इसका हमें square खुल दे तो यह होगा x1 square plus x2 square और इसका square खुल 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 प्लस x2 square minus 2x1 x2 यह लिख दिया हमने इसका इसको खुल दो y1 square plus y2 square minus 2y1 y2 greater than equal to 0 अब फिर 2y1 y2 को हमने एक साल ले गए यहां इदर ले गए यहां हम करे रहे हैं तो इदर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा पहले हम इसको लिख रहे हैं instant को तो 2y1 y2 plus x1 x2 और बागी को हम इदर ले गए और यहां पर minus को प्लस उनागे के minus का multiply करदा हैं तो भी हम यह कर सकते हैं तो less than equal to साहना जाएगा greater than equal to less than equal to साहना जाएगा वह हो जाए x1 square plus x2 square x1 square plus y1 square यह x1 square plus y1 square plus x2 square y2 square यह आ गया हमारे पास तो फ्रेंस यहां से 2 common ले लिए हमने यह होगा x1 x2 plus y1 y2 अब फ्रेंस यहां पर x1 square plus y1 square क्या था हमारे पास हमारे पास पहले भी 4 था यहां से x1 square plus y1 square less than equal to 4 and x2 square plus y2 square less than equal to 4 तो इसी condition का में यूज करके हमने यहां पर यहां दोनों से यहां पर 4 put कर दिया यहां 4 put कर दिया तो यह होगा y1 plus y2 2 y1 plus y2 plus x1 x2 is less than equal to 8 यह हमारे पास conditions थी तो हमारे पास 2 का हमने divide कर दिया तो यह होगा y1 y2 plus x1 x2 less than equal to 4 और x1 x2 plus y1 y2 less than equal to 4 जो कि यह हमने language inequality बताई थी यह हमने language inequality को हमने prove कर दिया यहां पर तो यह जो condition है यह भी 4 से चोटी है तो यहां पर हमने 4 put कर लिया तो यहां पर 4 put कर लिया तो यहां पर lambda plus 1 minus lambda को all square है यह तो यह इसको अगर खोला तो lambda plus 1 minus lambda यह लेवड़ा से lambda कर जाए 1 रहे और 1 का square 1 रहे तो less than equal to 4 यह पर हमने यहां पर so कर चुके हम हमने यहां पर यह जो inequality हमने so कर दिया कि यह quality 4 से छोटी है तो यह हमने so करना था so हम कह सकते हैं कि जो s है वो हमारे पास convex है so s is convex let's अब हम पढ़ना है clc of two points let x1 and x2 कोई 2 points है तो हमारे पास clc होगा वह होगा x equal to lambda x1 plus 1 minus lambda x2 clc क्या होता convex linear combination combination तो यह हमारे पास clc of two points x1 plus x2 के लिए हमारे पास lambda x1 plus 1 minus lambda x2 जहां 0 less than lambda less than equal to 1 यह हमारे पास जो होगा यह land segment होगी हमारे पास joining x1 and x2 को जो join कर रहे होगी यह हमारे पास clc of two points होगा now of clc of m points x वराबर कोई भी हमारे पास point जो होगा clc का convex linear combination के कोई point होगा वो इस तरह से होगा x equal to x1 alpha 1 plus x2 alpha 2 plus dot dot x and alpha n जहां पर where alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha m equal to 1 alpha i greater than equal to 0 i about 1 to m this give all optimal all the points inside and on the end dimensional graph कोई भी graph होगा उसके जो अंदर के point होगे और जो graph के boundary भी point होगे उन सारे point को यह हमारे पास देदेगा यह कि lambda 1 alpha 1 alpha 2 जो अलग-अलग value होगे उसके लिए देदेगा अब त्योंब पढ़ते हैं फ्रेंट यह तोरह में आज सेट s is convex if and only every convex linear combination points of s in s यह में सो करना है अब प्रूब करते हैं फ्रेंट let every clc point of s in s clc point जो है उसके x1 x2 जो भी point होंगे यहां पर x जो point होंगे वो सभी हमारे पास s में है this then this result is true for n equal to 2 then s is also convex क्योंकि हमारे पास यह condition है यह condition है convexity condition है अगर यह हमारे पास convex point जो होंगे वो हमारे पास s में है तो हमारे पास convex हो गई अब only part आता है फ्रेंट से only first we will show this result by mathematics induction इस result में क्या करना है हमेरे पास कोई clc point होंगे उसको convex proof करना है तो इसके लिए हमें we will show this result by mathematics induction, mathematics induction का method लेंगे for k बराबर 2, k बराबर 2 के लिए क्या होजागा x बराबर x1 alpha 1 plus x2 alpha 2 यह फिरेंट से उसी में होंगे जहांपर alpha 1 plus alpha 2 equal to 1 होगा क्योंकि s यह हमारे पास इसलिए होंगे क्योंकि s है वो हमारे पास convex है यह हमारे पास imply करेगा क्योंकि s convex है क्योंकि यह convex की definition होते है now let us assume that the result true for x प्राबर k अब हमने यह assume कर लिया है कि जो result है कि जो k बराबर n बराबर k के लिए हमारे पास यह condition true हुए है तो इस condition में हमने मान लिया alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot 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 alpha k xk belongs to s where alpha 1 plus alpha 2 dot dot alpha k equal to 1 यह हमने मान लिया friends now we want to show that this result is also hold for n बराबर k plus 1 हमने n बराबर k के लिए इस result को हमने true मान लिया है तो हमें n बराबर k plus 1 के लिए इस result को true show करना है आई if we want to show इसका मतलब है हम show करना चाहते है वो है x बराबर alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 dot dot alpha k xk plus plus alpha k plus 1 xk plus 1 where alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha k plus alpha k plus 1 equal to 1 यह है अब फिस अगर हम जो alpha k plus 1 जोड़ते हैं वो है तो हमने assumption कहता कि बाकि जो alpha k है वो one है तो उसका assumption से हमारे पास यह true हो जाएगा और अगर alpha k plus 1 equal to 1 जोड़ते हैं यह alpha k plus 1 की value 1 रखते हैं then we can take सभी हमें हमें alpha 1 equal to alpha 2 dot dot alpha k हमारे 0 ले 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 हैं तो हमारे पास alpha k x से बच जाएगा जो कि x में belong करेगा then result is true क्योंकि हमने इसके alpha 1 plus alpha 2 dot dot alpha k plus 1 equal to 1 हो गया हमारे पास नाव लेट अस्यूम डेट 0 less than alpha k plus 1 less than 1 हमने एग्जिम कर लिया क्योंकि ना तो हमने 0 मान रहे हैं उसम ना ही 1 मान रहे हैं इनके बीच में हमने इसके alpha k plus 1 को एजिम कर लिया है तो हमने इसके 1 बीच में क्या है तो 1-alpha k plus 1 with 0 नहीं होगा क्योंकि यह 0 सिर्चोटा है तो x पराबर हमने 1-alpha k plus 1 का multiply कर दिया यहां पर और alpha 1 x1 plus upon 1-alpha k plus 1 का तो पर हम lcm लेंगे तो यह lcm आएगा lcm लेंगे cut जाएगा है 1-alpha k plus 1.1-alpha k plus 1 और alpha n तक alpha n xn और जो अगली term थी alpha k plus 1 x k plus 1 इसको हमने leave कर दिया अपर यहां पर alpha i upon 1-alpha k plus 1 इस term को हमने beta i मान लिया इस term को beta i मान लिया तो हम यह कह सकते हैं इस term को सभी alpha i alpha 1 upon alpha k plus 1 1 है से हमने चलते हुए alpha k 1-beta k plus 1 और यहां पर x1 और xk तो यह हो गया beta 1 x1 plus beta 2 x2 dot dot beta k x2 belongs to s यहां पर हमने यह कर लिया नाव यह हमने 1-alpha k plus 1 का multiply किया और यहां बे अलग से हमने constant दिखा दिया है तो हो गया x1 minus alpha k plus 1 और इसको हमने एक अलग से y दे दिया इस y तो यह हो गया y plus alpha k plus 1 x k plus 1 यह हो गया अपर यहां अगर हम दोनों को जोड़ने तो sum हो जाए गा 1 which is the clc of two points यह दो points का linear convex linear combination हो गया करना था अपरेंस अगला अगली definition आती है वह हमारे पास extremum point अपरेंस extremum point क्या होता है a point x is set to be extremum point यह vertex जो होता है of a feasible set s of a LPP if any two distinct point x can be expressed as x परावर alpha x1 plus 1 minus lambda 1 minus alpha x2 यहने कि इस condition को जो satisfy कर रहा होगा वह point होगा हमारे पास extremum point होगा आपका हमारे तरह में स्वागत है आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वह linear programming problem फ्रेंस सबसे पहले हम देखते है linear programming problem होती क्या है linear program problem कहते है in problem p कोई हमारे पास problem दी होगी problem p if the objective function f and g g हमारे पास constraint है for all g are linear then the problem p is called linear programming problem और अगर यह हमारे पास f and g linear नहीं है तो इस condition में हम कहेंगे वह problem होगी वह non-linear program problem होगी अब फ्रेंस यहां पर हमारे पास दो आहे हैं दो बड़ आहे हैं object function and हमने जो जी को वोला वो constraint यह क्या होते हैं अब यह देखते हैं object function क्या होता object function the function which have the maximize or minimize optimize जो हमारे पास function optimize के जाता है is called objective function यां कोई भी हमारे पास function दिया होगा जिसको हमें minimum पूछा होगा या maximum पूछा होगा वो function होगा हमारे पास वो हमारे पास function जो होगा वो objective function कर लाएगा अब फ्रेंस जो भी हमारे पास conditions दियोंगी जिस तरह कोई LPP है तो maximum और minimum दिया होगा हमारे पास ctx यह तो हमारे पास होगा objective function और साथ में हमारे पास कुछ condition दियोंगी जिस तरह कि हमारे पास condition दियोंगी जो वो condition वो condition होगी वो हमारे पास construct the relation on the variable जो variable जो हमारे पास condition दियोंगी gi i बाब 1 to m is called constraint अब फिर हमारे पास आता है phasible region feasible region क्या होता है कोई एक set होता है जिसमें x ऐसे point क्या सकते है या ऐसे set में ऐसे point होंगे जो कि हमारे पास rn से होंगे और g j x less than equal to 0 यानि g j x j में हमारे पास condition दियोंगी यह फिर हमने एक उसके लिए ले लिया कि g j x j थी वो सारे condition less than equal to 0 थी अगर greater than equal to 0 वाले होंगी तो g j x j greater than equal to 0 जो भी condition होंगी उसको satisfy कर रहा होगा इसका मतलब जो भी हमारे पास g j x j less than equal to 0 अगर हमारे पास constraint g j x greater than equal to 0 हो तो वह वाले इसका condition होगी उन condition को satisfy करेंगे points वह point होंगे वह हमारे पास feasible region कैलाएंगे then s is called the feasible region if x not belongs to s if x belongs to if x belongs to s and not equal to 0 which optimize maximize or minimize our objective function is called optimal point point और optimal solution friends यानि कोई हमारे पास जो point होगा जो कि s का point होगा और उस function पे उस point पे हमारे जो function की value होगी fx की value objective function है इसकी value maximum होगी या minimum होगी वह point हमारे पास क्यालाएगा optimal point और जो हमारे पास value आएगी यह होगे optimal value यह optimal solution होगा optimal solution अब दाफ प्रोब्लम P is called classified into two parts जो problem P होगी उसको दो पार प्रोब्लम डिवाइड कर सकते हैं फर्श्ट होगा linear programming problem LPP और second होगा non-linear programming problem अब linear program problem की definition पहले ही पड़ चुक है एन problem P एफ दाब objective function F and G for all G are linear then the problem P is called linear programming problem otherwise non-linear programming problem फिर्स अब आता है हमारे पास standard form of LPP को हमारे पास linear programming problem होगी उसकी standard form क्या होगी optimization function may be maximize or minimize जो objective function optimization function होगा हमारे पास यह objective function कहीं से वो या maximum में दिया होगा या minimum में दिया होगा और RHS of all constant greater than equal to zero यानि फिर्स हमारे पास इस तरह कोई condition होगी अब यह ले हमें यह एक्स ब्राव बी तो जो बी में जो भी constant होगे बी में जो भी constant होगे वो greater than equal to zero होगे तो उस condition में हमारे पास यह ले होगे और आगल यह ले वर्येवल मस्ट भी नों डेटिव आल वर्येवल यानि जो एक्स फन एक्स टू जो भी वर्येवल होगे मारे पास वो greater than equal to zero होने चाहिए आल constant are an equation जो हमारे पास equality होंगी उसको हमें equation में change करना है उसके बाद जो form आएगे मारे पास वो आएगे standard form वर LPP अगर हम किसी LPP को change करके देखते हैं फ्रेंस अब फ्रेंस हमारे पास यह problem है maximum z equal to 2x1 plus x2 और जो इस constraint वो देवा है मारे पास x1 plus x2 less than equal to 1 2x1 plus x2 greater than equal to minus 4 x1 greater than equal to 0 x2 less than equal to 0 है फ्रेंस हमारे पास इसको में find standard form निकालनी है इसकी तो इसको solve करते हैं तो हमारे पास पहली condition क्या थी हमारे पास condition थी पहली जो हमारे पास objective optimization function may be maximize or minimize जो optimization function है फ्रेंस वो भी maximum होना चाहिए या minimize होना चाहिए तो हमारे पास object function है वो maximum है अपने पास z equal to 2 x1 plus x2 और अगली condition थी हमारे पास rhs of all constant greater than equal to 0 हम देखते हैं तो यहाँ पर यह देखते हैं minus 4 यह negative है तो इसको में positive बनाना होगा तो पहले यह तो positive ही है तो यह होगा x1 plus x2 less than equal to 1 and 2 इसमें minus का multiply करके प्लस बना लेते हैं तो जाएगा minus 2 x1 minus x2 less than equal to क्यों sanction जो जाएगा minus का multiply कर रहे हैं 4 यह होगा है friends हमारे पास अब अगली जो condition हो हमारे पास all variable must be non-negative all variable must be non-negative अब हमारे पास यहाँ क्या दिया हुआ है x2 is less than equal to 0 यानि कि हमारे पास non-negative नहीं है यह negative आ रहा है तो x2 को हमारे नेगिटिव बनाने के लिए x2 dash हमारे पास define कर देते हैं अब यहाँ पर पर भी x2 है वहाँ पर x2 dash minus x2 dash से replace कर देना है तो यह करेंगे maximum z equal to 2x1 minus x2 dash subject to the constant type हो हो जाएंगे 2x1 sorry x1 यह x2 minus x2 dash से हो जाएगा तो minus x2 dash less than equal to 1 और 2x1 plus x2 तो 2x1 और यह x2 plus x2 जाएगा यह minus x2 dash less than equal to 4 यह हो गया तो और हमारे पर x1 greater than equal to 0 x2 greater than equal to 0 अब फिर्स यह हमारे पास third condition हमने satisfy करा लिए इसके लिए अब fourth condition है वह हमारे पास all consistent are in equation अब हमें जो consistent है इनको equation में change करना होगा तो equation में change करने के लिए क्या करेंगे हमें यहाँ पर select variable जोडने होंगे अगर फिर्स यहाँ पर greater than equal to equal to sign होता है तो surplus variable जोड़ देते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास maximum z equal to 2x1 minus x2 dash अब select variable यहाँ पर हम s1 जोड़ेंगे यहाँ पर s2 जोड़ेंगे select variable जोड़ेंगे select variable जोड़ेंगे वह s1 है and s2 है तो उसके corresponding optimization function होगा वह होगा 0s1 plus 0s2 फिर्स select variable इस तरह जोड़ते हैं कि उस objective function हो उसके value पर कोई भी effect ना पड़े तो इसके लिए हमें 0 से multiply कर देते हैं उसको और subject to condition हो जाएगे मारे पास x1 minus x2 dash plus s1 equal to 1 and x2 x1 minus x2 dash plus s2 equal to 4 and जो भी select variable है वह भी greater than equal to 0 होंगे तो यह होगा है हमारे पास x1 greater than equal to 0, x2 dash greater than equal to 0, s1 and s2 greater than equal to 0 यह होगा है प्रेंट्स यह हमारे पास standard form आप चुकी है इसकी Hello friends आपका हमारे चनल में स्वागत है आज जो हम पंड़े बाले हैं वह अपने पास algebra of divided difference हम पहले पढ़ चुके हैं कि divided difference क्या होता है अब उसके हम कुछ algebra जो कि उसके 20 गंड़े जो होती है उसको हम पढ़ेंगे अब इसमें पहला जो होता है इसका यह होगा हमारे पास constant divided difference of fx where c is any constant second prove करेंगे हमें the divided difference of the algebra sum of any two function कोई भी दो function होंगे उनका हम जो sum होगा उसका divided difference लेंगे is the algebra sum of the individual divided difference है यानि कि जो अलग-अलग से जो divided difference होगा उनका उनका जो algebra sum होगा इसका यह हो गया और थर्ड जो हम प्रूव करेंगे वह है the divided difference of the linear sum the divided difference of the linear sum of two function is a linear sum of divided difference यानि कि हमें इस तरह के function है वह हमें divided इसे प्रूव करना है कि वह c1 del f c1 divided difference of f x plus c2 divided difference of g x यह प्रूव करना है फेर्स हम इनको प्रूव करते हैं तो सबसे पहले हम पहला प्रूव करते हैं प्रूव फर्स्ट क्या है हमारे पास the divided difference of a product of the product of a constant and function यहाई कि हमारे पास function और constant है उसका product है यह हमारे पास तो यह रहा हमारे पास del f del c dot f x equal to c del divided difference को हम डेली बोल रहे हैं यहापे del f x यह हमारे पास तो अब इसको solve करना है हमें तो by lhs हमें lhs क्या है del dot c f x यह हमें c dot f x को हमें क्या मान लिया है इसको हमें इसको मान लेते हैं let f x पराबर c f x यह मान लिया अब फ्रेंट्स यहाँ पर हमने x की को हमें कोई तो दो value लेंगे हमें हमें पर यहाँ पर एक्स वराबर a and x वराबर b दो value हमारे पास वहाँ पर हमें divided difference करना है तो यह होगा हमारे पास divided difference of f x वराबर f a minus f b upon b minus a अब यहाँ पर f a क्या होगा फ्रेंट्स यहाँ यहाँ पर f x पराबर क्या एगा c small f x तो यह होजाएगा f a minus f b upon b minus a यह होगा है फ्रेंट्स हमारे पास है अब जब फ्रेंट्स यह आ गया तो इसको हम equation number 1 देते हैं अब हम RHS solve करते हैं RHS के हमारे पास c dot del f x यहाँ डेल f x क्या होता हमारे पास b minus a और यहाँ पर c का multiply कर दें तो c divided difference of f x equal to c c का multiply होगा है यहाँ पर sorry friends f यह यहाँ पर हमने यहाँ पर f a b है f a है तो f b f a यह होगा f b minus f a upon b minus a यह होगा है friends और यह question number 2 और यह question number first and two दोनों equal है so question number first क्या है हमारे पास है divided difference of capital f x capital f x क्या है divided c f x तो इसको कह सकता है कि divided difference as c f x equal to c divided difference of f x hence proved अपरेंस हम second theorem prove करते हैं second कैता है मारे पास second है that divided difference of the algebraic sum of any two function is the algebraic sum of their individual divided difference इसका मतलब है divided difference of f x plus g x equal to divided difference f x plus divided difference g x यह prove करना है तो solve solve करते हैं तो by lhs हमने lhs ले लिया del divided difference f x plus g x यह लेट हमने हमने यहां यहां पर माल लिया f x plus g x equal to capital f x जो पहले माले था उसी तरह हमने यह माल लिया है अफिरस capital f x माल लिया तो इसका divided difference क्या होगा और कोई दो पॉंट माल लिया लेट x बराबर a and x बराबर b any two point two point और यहां equal not b reference क्योंकि अगर equal b होजाएगा तो divided difference नहीं होगा मारे पास तो यह होजाएगा del divided difference of f x बराबर capital f a capital f a minus sorry capital f b minus capital f a upon b minus a difference f x बराबर यह है तो हमारे पास हम यह से लिख सकते हैं f b बराबर a equation से equation number first दे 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 लिख सकते हैं इसको f a minus sorry f a plus g a f b बराबर लिख रहे हैं f b बराबर तो f b minus g b यह लिख सकते हैं and f a बराबर बराबर लिख सकते हैं इसको f a plus g a अफरेंस यह दोनों value हमें question में put कर देनी है तो divided difference of capital f x equal to यह हो जाएगा हमारे पास f b की value हो जाएगा तो यह हो जाएगा f b plus g b अब इसकी value रखने हैं हमें हमें रखने हैं यह पर minus f a की value रखने तो यह हो जाएगा f a plus g a लेकिन f a plus g अब बार minus multiply है तो यह हो जाएगा minus f a minus g a divided by b minus a equal to This центр přेंस हम इसको ख़के अब f b minus f a upon b minus a plus g b minus ga upon b minus a यह लेकिन सकते हैं इसको तो फ्रेंस यह क्या हो इसकी है हमारे पास यह क्या है ड़्यदे लिफ्रेंस ओप f मारे पास नहीं इसको ओ लेंगे ऑग मारे पास प्योंस सुनों ऐसे चोंद सुने सुने अलचे बने इसको ये अलचेति आसे मारे पासद है अब यहां पर यह हो गया तो डेल एफ़ ब्राबर क्या है हमारे पास एफ़ ब्राबर था हमने पास इसके अकोर्डिंग एफ़ ब्राबर यह हो जाएगा जी एफ़ प्लस जी ए यह हो जाएगा यह फ़ते हैं इफ़ प्लस जीए एकोल टू डेल एफ़ प्लस डेल जी ए यह किसी एक्सक लिए लेंगे हम इसको यह यह करे लिए था है हमारे पास खुष और पास कोई आर्बितर रिक तो इसको लिख सकते हैं देल fx plus gx equal to divided difference of fx plus divided difference of gx यह जो कि मैं प्रूव करना था अपर समार पास जो थर्ड के स्था वो था पने पास that divided difference of a linear sum that divided difference of a linear of the linear sum of two function is the linear सब्स Paterson करिए हमारे पास उसे प्रूव करने संच्पार्थ मैं रिसका प्रूब कर सकते तो यह इसकुट्री कर रहे हैं तो लेट है कर डिल्प फेक्पिछ वराबर संधी द्याओ इसको माहन लेते हैं एक C1 f X plus C2 G X then by definition definition divided difference definition के Eference del B F A हम यहाँ पर देल भी लिखना है रहे हैं क्यृक्तों लिखने की इस मारे पास यह हो गया इफिरभी माइनस में अपों बैदेयर हो गया अफिर ने फोट कर देविला बैटैल में यहां पर एक इक साइबाद रख़ंगे से स्तीतीर भी अब यहां प्र बन प्लस data यहां पर यहां पर यह थो टो यह थो यह थो कर दो रखाए हम तो यह याद आए हमारे पास सीबन एफे माइनस क्योंकि प्लस प्लस माइनस का मुल्टिप्लाइए होगा तो यह मैनस हो जाएगा सीटू जी ए अपोन यह होग यहां से एक हम सी बन कमन ले लाएं और सी बन कमन ले लिए यहां से यह जाएगा तो यहोग अपॉन मैनस एपउन एक प्लस यहां से दोनों में यह वाझD क चृट biz मैंने जी एपोन रकी जो घर आपासी डिवाइड डिफार्ण सोफ एप फलस सीटु डिवाइड डिफ्रार्ण सोफ एप या किसी आर्बिटरी के लिए हम कह सकते हैं आगे पास पूसे करना था वही हो जाएगा अगर यहां पर हमने निकाल लिए था कि एफ ही की एक लिए निकाल लिए था अब एक ये जग्ये एक सकर तो हमार पास एह फर्मूल आ जाएगा सब्सक्राइब करना था जाएगा फ्रेंड्स आपका हमारे चनल में स्वागत है अब तक हमने जो पढ़ाता वो डिवाइड डिफ्रेंट्स के फॉर्मूले कैसे के निकाले जाते हैं और उनके कुछ यूज पढ़े थे उनकी कुछ प्रोपर्टी जामने पढ़ी थी आज हम पढ़ रहे हैं तो उस रिट्रीट को एक्जांपल पढ़ेंगे इस वीडियो में तो पहला एक्जांपल है य मीन ऑफ न्यूटन्स डिवाइड डिफ्रेंस फॉर्मूला फैंट वैल् पर 1210 थर्टीन पर 2028 अब फ्रीट यह दी होई है मारे पास अब हम इसको सौल करते हैं प्र फैंस सौल करने के लिए डिवाइड डिफ्रेंस फॉर्मूला क्या होता है मारे पास जैसे इसको एक्जिरो माले लेते हैं इसको एक्ज़वन माले लेता है और यह टू एक्ष्व of f x0 x-x0 x-x1 divided difference of double divided difference होता था f x0 का उसी formula हमने यह बेर रिपुट कर दी तो f x ब्रावर हो गया f 4 x-x4 divided difference of 5 f 4 plus x-4 x-5 divided difference का square double divided difference हो जाएगा यह है और f 4 x-4 x-5 x-6 उसके बाद triple divided difference हो जाएगा वो जाएगा f 4 इसका और इसी तरह से formula आगा हमारे पास अब फेर्ट हम इसके लिए पहले table बनाते हैं क्योंकि table बनाने पर हम इनमें divided difference f 4 की divided difference का square f 4 divided difference का cube f 4 इनकी value को निकाल पाएंगे तो इसके table बनाने के लिए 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 हमने यहां पर divided difference of f x divided difference of double divided difference of f x triple divided difference of f x and fourth divided difference of f x यह निकाल ले हैं अपर इसमारे पास जो f x value लिए है 4 5 7 10 11 13 तो उनको यहां पूट कर लेते हैं फूर फाइब 7 10 11 13 यह हो गया अपर इस इस पर एफ एक्सी value दिए है 48 100 294 900 और यह सारे value हम यहां पूट कर लेते हैं यह हो जाएगा हमारे पास f x यह पूट कर लेक्स पर इस बहुत दो यहां पर थी अपने पास 48 यह थी 100 यह थी अपने पास 294 यह थी 900 यह 1210 और तो थाउजन ट्वेंटी एट यह वेल्यू थे फ्रेंट्स हमारे पास अब हम फिस्ट डिवाड़ी डिफ्रेंट्स निकालते हैं तो फिस्ट डिवाड़ी डिफ्रेंट्स यह लिजा करना होगा 100-48 तो यह उजाएगा 52 यह उजाएगा यहां से 100-48 divided by 5-4 तो यह उजाएगा यहां पर 52 यहां पर किया दो 294-100 तो होजाएगा 194 divided by 2 तो यह जाएगा 97 इस तरह इसमें से इसको माइनश क्या boat divided by 10-7 3 तो जाएगा हमारे पास 202 यहां से किया तो यहां पर ऊजाएगा 310 और यहां पर क्या तो यह हो जाएगा हमारे पास 409 अब फिर सेकंड डिवाइड डिफरेंस निकालते हैं तो सेकंड डिवाइड डिफरेंस के लिए क्या करना होता है मैं 97-52 97-52 divided by 7-4 यानि कि हमें इस वार दो कांतर लेकर चलना है इसको बीच वाले को उटा देना है यहां पर यहां पर किया हमें तो 202-97 divided by 10-5 तो फिरस यह हो जाएगा मारे पास 21 इस तरह 310-202 divided by 11 upon 7 तो यह हुजाएगा हमारे पास 27 और यह हुजाएगा प्राइस इस तरह 33 अब डेल की एफेक्स निकालते हैं तो यह हुजाएगा हमारे पास 21-15 divided by 10 upon 4 तर्ड निकाले हैं तो हमें 220 में से लिव करते हैं तो 10-4 तो यह हुजाएगा अपने पास फिर्ण 1 यह भी 1 और डेल 4 ज़ाएगे वो सब जीरो जाएगा एक ह mg यहां पर अलग होते हैं तो यहां पर होता है अलग अलग होते हैं डेष्ट होते हैं ja पर मैंफ करते हैं यह होजाए पर यह भी 15 अपर फॉर्मूले ऋ चुके हैं यह पर्हिंड यह जो 48 f4 equal to 48 plus x minus 4 divided difference of f4 plus x minus 4 divided difference of f4 because 52 plus is there x minus 4 x minus 5 x minus 4 x minus 5 double double divided difference of f4 तो यह हो जाएगा 15 15 plus x minus 4 x minus 5 x minus 7 and multiply by 1 यह 1 हो जाएगा तो फिर्स यह fx पराबर आगए हमारे पास अब हम इसको और solve करें तो यह हो जाएगा हमारे पास इसको solve करने पर फिर्स हम देखते हैं यह जाएगा हमारे पास value जो आएगी x cube में आएगी तो यह हो जाएगा x square इसको solve आप कर सकते हो मैं सीधा बेर लिख रहा हूँ x square x minus 1 यह solve करने पर जाएगी अब फिर्स हमारे पास पूछा क्या f2 पूछा है तो f2 इसमें 2 x square 2 रख देने पर फूर हो जाएगा f8 पूछा है तो f8 हो जाएगा 448 एक 15 पूछा है तो वह जाएगा 3150 यह value आप यहां पट करके check भी कर सकते हो friends हलो फ्रेंट्स आपका मरे चैनल में स्वागत है आप जो पढने बाले हैं वह हैं सब्सक्रापर्टी ऑफ डिवाइड़े देट्वेंस क्या होता है और उसकी कुछ यसे एलजेवरी प्रोपर्टश हम पढ़ जूके हैं फिरंट्स जो प्रादी वीडियो आपको देख मिल जाएगीाँ पूपर्टी जो property the value of divided difference is independent of the order of the argument ie इसका मतलब यह यह divided difference is symmetric function of their arguments यानि हम पास को डिवाइड डिफरेंस होगा वो हमारे जो उसका क्रम होगा उसके उसे independent होगा उस पर हमारा पास dependent नहीं होगा रहसे ब्राइंस प्रूफ करते हैं इसको प्रूफ इसको प्रूफ करते हैं तो let f fx fx because you divided difference a fx let fx is a function and divided difference difference of fx divided difference of fx निकालते हैं तो यह जो divided difference होगा x0 and x1 यह निकालते हैं यह हमार पास क्या होता है fx1 minus fx0 upon x1 minus x0 यह इसमें दोनों तुरप से minus common लें उपर से minus common लें नीचे से minus common लें तो इसको लिख सकते हैं fx0 minus fx1 upon x0 minus x1 तो फैंस क्या लिख सकते है fx1 x0 यह लिख सकते हैं तो यह हो गया हमारे पास यह si प्रेंट यहां पर हमने दिखा कि इसको भी कुछ भी हो हम उसको लिख सकते हैं यह इसको हम क्या लिख सकते हैं इसी को अगर हम लिखना चाहें तो यह हो जाएगा यह प्रेंट यहां प्रेंट इसको हम क्या लिख सकते हैं यह तो हमने इसके अलप से लिखा है और इसके अलप से लिखने चाहें तो यह बजाएगा नहीं यह बजाएगा फ्रेंट यहां पर अमेरे से करम चेंज हो गया लेकिन जो हमारे पास वैल्यू थी वह सेम रहेगी यह हो गया अफ्रेंट प्रेंट लाव 4 x equal to x1 x2 and x3 यहां 3 के लिए लेने तो हम यहां पर x0 ले देते हैं x0 x1 x2 यहां इसके लिए देखते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास f x0 x1 x2 equal to यह क्या होता है फ्रेंस यह होता है हमारे पास f x2 x1 minus f x1 x0 यहां इसको हम यह भी लिख सकते हैं क्योंकि हम दे चुगा है क्रम चैंज नहीं होता इससे तो क्रम चैंज करें x1 x2 लिख सकते हैं इसको और इसको 0 1 कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि हम पहले देख चुगा है नहीं पर दा हाँ परदेगर से कोई फरक में आपक्षागे पाण में सबस्क्राइब Verfाणों स घर यह हो गया तो इसको अंहीं नियुक्त Wait रहें तो f x1 x2 value क्या आएगी जैसे इसके coding आएगी जो आज आएगे हमारे पास यहां से गर value put कर दें हम तो यह हो जाएगा f x2 minus f x1 upon x2 minus x1 minus f x1 minus f x0 divided by x1 minus x0 यह हो जाएगा हमारे पास अब फ्रेंड यहां से हम क्या कर सकते हैं इसका हम LCM दे रहे हैं तो LCM आजाएगा यहां पर इसका LCM दे रहे हैं तो यह तो 1 upon x2 minus x0 रहे गाए बार जो अंदर का LCM आया वो x2 minus x1 and x1 minus x0 आगया तो x2 minus x1 के divided किया तो यह होगा x1 minus x0 multiply by fx2 minus fx1 तो इसे multiply क्या तो यह हो जाएगा मारे पास x1 fx2 minus x1 fx1 यह हो जाएगा फ्रेंड अब इस पर x0 से multiply क्या तो माइनस का माइनस का साइन से multiply तो यह हो जाएगा प्लस साथ में यहां पर x0 आएगा यहां पर x0 यहां पर भी x0 fx1 अब इदार हमने multiply क्या यहां से यह cut जाएगा इसका multiply क्या तो यह हो जाएगा मारे पास plus sorry minus minus के सान आएगा यहां पर तो यह x2 का पहले multiply करें तो x2 x2 fx1 और आगे जो टर्म हैंगी वो आजाएगा मारे पास यहां पर लिख रहे हूं टर्म्स को तो x2 यह minus or minus multiply क्यों प्लस हो जाएगा तो प्लस x2 sorry x2 fx0 अब x1 का multiply करें तो minus minus plus हो जाएगा यह हो जाएगा प्लस x1 fx1 and minus minus and minus 3 multiply तो minus रहेगा और यह हो जाएगा x1 fx0 यह हो जाएगा हमारे पास friends अब friends हम यहां पर देखते हैं fx0 का का पर है fx0 यहां पर है last में अपने पास यहां पर आ रहा है x0 x0 यहां पर रहा है तो हमने fx0 को मन ले लिया तो जाएगा 1 upon x2 minus x1 divided यहां हो जाएगा पहले fx0 को मन ले लिए तो fx0 तो उसके साथ बच गया हमारे पास x2 minus x1 x2 minus x1 divided by x2 minus x1 x1 यहां x2 minus x2 minus x1 यह और यहां x1 minus x0 यहां यह हो जाएगा अब प्लस अब इस पर हमने fx1 वाली टर्म को कॉमन ले तो fx1 वाल टर्म कॉमन ली हमने तो मारे पास क्या बच गया fx1 वाल टर्म ले तो यह बच गया हमारे पास अंदर यहां पर x1 माइनस का यहां पर हमारे पास x0 यह तो x0 minus x1 और वह हमारे पास टर्म है यह आगा हमारे पास यह x2 प्लस है लेकिन यहां पर देख देए x1 minus x1 minus x1 यह 1 है यह आगया फ्रेंट्स हमारे पास और divided by x2 minus x1 x1 minus x0 प्लस इस वार हमने fx2 वाल टर्म कॉमन ली तो fx2 वाल टर्म कॉमन ली हमने तो यह बच गया हमारे पास x1 minus यहां तो x1 बच गया है यहां से और यहां से हमारे पास minus x0 divided by x2 minus x1 and x1 minus x0 यह आगया हमारे पास अब इसको क्या लिख सकते है यहां पर देखते हैं x2 minus x1 से x2 minus x1 कट जाएगा तो यह हो जाएगा fx0 divided by यहां पर क्या कर सकते हैं x0 यहां से minus common ले और यहां से minus common ले तो यह हो जाएगा वार पास x0 minus x1 and x1 minus x2 यह हो जाएगा इसको फ्रें आप दूसरी टर्म में लिख रहे हैं तो यह हो जाएगा मारे पास fx0 upon x0 minus x1 and x1 minus x2 यह आ गया और फ्रेंट यहां पर fx1 वाले में हमारे पास कटेगा तो कुछ नहीं लेकिन अगर जैसे हम यह करते हैं fx1 x0 minus x1 तो यह कट जाएगा हमारे पास इसको अलगा टर्म में डिवाइड कर लेते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास प्लस इसका तो अंदर multiply होगा यह हो जाए 1 upon x2 minus x0 and divided by इससे होगा पूरी टर्म से और यहां पर होगा fx1 और फ्रेंट सब पहले हम इससे कर रहे हैं तो x0 minus x1 से multiply किया इसका और इसका तो यह हो जाएगा मारे पास x0 minus x1 कर जाएगी यह और यह हो गया और यह हो गया और प्लस fx1 यहां पर इससे multiply किया हमने तो यहां पर x1 minus x2 यहां यह कट जाएगी x1 minus x2 यह हो गया पर मायनस का साहिन कोमन लेताएगा यह हो जाएगा उन्स में पास fx2 यहां ट्रेंट सब्सक्राइग यहांन से X0 कट गया तो यह बच गया है X2 माइनस X0 X2 माइनस X1 यह बच गया है मारे पास अब फिर इसको तुम यह ही लिख देते हैं F X0 को यह रखते हैं तो यह बच गया है X0 माइनस X1 and X1 minus X2 और फिर दूब यहां फिर माइनस माइनस साइन कोमन लेके और F X1 common लेके और F X1 के साथ क्या लिख सकते हैं X2 माइनस X0 लिख सकते हैं इन दूनों टर्मस पर अगा है और अंधर जो बच गया है हमारे पास बन अपोन यहां से x2-x0 को में लेदे दो x2-x1 प्लस बन अपोन x1-x0 यह बच गया प्लस और यह हमारे पास fx2 यह हमारे पास यह है यह x2-x0 x2-x1 यह हो गया तो इसको क्या लिख सकते हैं यह तो हमारे पास fx0 रहेगा अपोन इसको तो कोई चैन्ज ही नहीं करना हमें x1-x2 माइनस अब इसमें चैन्ज करना हमें तो इसमें चैन्ज करने के लिए इसका lcm ले लेते हैं लेते हैं तो इसका lcm क्या जाएगा x2-x1 x1-x3 multiply हो जाएगा उपर जाके हो जाएगा मारे पास fx1 upon x2-x0 और इसका lcm लिया तो वह हो गया मारे पास x2-x1 x1-x0 और इसका multiply करने के लिख जाएगा हो जाएगा मारे पास x2-x1 divide किया तो x1-x0 plus x2-x1 फ्रेंस यहां से देखते हम x1 से x1 कट जाएगा और लाइस की चर्म जो आएगा मारे पास वह हो है x2 fx2 upon x2-x0 x2-x1 यह हो गया तो इसको लिख सकते हम fx0 upon x0-x1 x1-x2 यहां से यह कट गया हमारे पास क्यों x1 कट गया अब x2-x0 बच गया तो यह भी x2-x0 है तो यह हो जाएगा हमारे पास x2-x0 x2-x0 दोनों जगए है हमारे पास तो यह कट जाएगा और हम क्या कर सकते हैं साथी अगर यहां से माइनिस कॉमन ले लें x1 से यहां से माइनिस कॉमन ले तो यह हो जाएगा हमारे पास fx1 divided by यहां से माइनिस कॉमन ले ले तो प्लस हो जाएगा यह हो जाएगा x1-x2 यह हो जाएगा अमारे पास x1-x2 और यह तो है हमारे पास x1-x0 यह हो गया प्लस fx2 divided by x2-x0 x2-x1 अब फ्रेंस यह हो गया कि जो हमारे पास function था वह x0 x1 और x2 के लिए भी हमारे पास सम्मित है यानि कि यह symmetric function है अब हम यहां पर मान लेते हैं कि function किसी n के लिए हमारे पास symmetric है हम यहां पर मान लेंगे कि n के लिए symmetric है function तो उस condition में n के लिए हम क्या कर सकते हैं friends n के लिए अब n के लिए prove करेंगे इसको तो वह जाएगा f x0 x1 dot dot xn वरावर दो mathematical index method से हम इसको लिए सकते हैं f x0 upon x0 minus x1 x0 minus x2 dot dot x0 minus xn plus f x1 upon x1 minus x0 x1 minus x2 dot dot x1 minus xn plus इसी तरह अग्ली term चलता हुए जब भी n भी term होगी f xn बरावर होगा f xn minus x0 xn minus x1 xn minus xn minus 1 यह होगा जो कि हमें प्रूव करना था क्योंकि हमारे पास n बरावर टर्म के लिए mathematical index से आ जाएगा जो कि हमें प्रूव करना हैंस प्रूव हलो फ्रेंट्स आपका हमारे चल्म में स्वागते हैं आज जो पंड़ने बाले हैं वह हमारे पास Central Difference Interpolation के अंदि अब Central Difference Interpolation में हम क्या पढ़ेंगे पहले Central Difference Operator and Relations Central Difference Operator Space क्या होता है कोई del को फंक्शन है f x इसको Central Difference Operator को हम del से सुकरते हैं तो इसको हम यहां पर del लिख सकते हैं तो Central Difference Operator यह होता है अगर इस पर हमने f x पर अप्लाई कर दिया तो यह हो जाएगा f x प्लस 1y2h माइनस f x माइनस 1y2h यह Central Difference Operator होता है इसको हम और क्या लिख सकते हैं इसको फ्रेंट से हम लिख सकते हैं e की पावर इसको लिखना चाहें तो e 1y2f x यहां e क्या है यह अपने पास यह अपने पास अगली टर्म को सो करता है जैसे e पास 1y2h तो इसका मतलब यह फंक्शन होगा वह f x plus 1y2h हो जाएगा इसके माइनस यहां पर जाएगा e minus 1y2f x अगर 1y2f x common ले लिए जाए तो यह जाएगा e 1y2 minus e power minus 1y2f x यह हो जाएगा फ्रेंट्स अब हम आपके सकते हैं dell equal to जो होता है वह होता है e 1y2 minus operator e minus 1y2 यह होता है अब फ्रेंट्स dell square f x निकालते हैं second जो difference होता है वह निकालते हैं second operator यह निकालते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना होगा dell f x यह निकालना होगा तो dell f x क्या है अपने पास friends dell f x यह है अपने पास तो यह हो जाएगा dell of f x plus 1y2 h minus f x minus 1y2 h यह हो जाएगा friends अब हमने इसी definition के according इसका हमें difference निकालना है इसको apply करना है तो यह हो जाएगा हमारे पास इसमें पहले क्या 1y2 h जुड़ेगा तो यह हो जाएगा f x plus h minus f इसमें बनबाइ 2h जुड़ेगा तो यह x रह जाएगा अब बनबाइ 2h minus होगा minus का sign लगके यह minus होगे तो यह हो जाएगा f यह तो x रह जाएगा minus यहाँ पर 2 और f x plus e inverse f x यहाँ इसको लिख सकते हैं फ्रेंस e minus 2 plus e inverse f x यह सो कर सकते हैं फ्रेंस को यह इसको आगे हम लिख रहे हैं तो e minus e sorry e की पर बनबाइ 2 minus e 1 by 2 का whole square of f x यह लिख सकते हैं फ्रेंस को खोल के हम चेक कर सकते हैं क्योंकि यह e का इसका रोगा तो 1 हो जाएगा minus 2 e 1 by 2 e की पर minus 1 by 2 तो e की पर 0 हो जाएगा तो 2 रह जाएगा पिलस e inverse का whole square e की पर minus 1 by 2 whole square तो e की पर minus 1 पर जाएगा यह हो गया फ्रेंस यह आ जाएगा मारे पास अब इस देगा हम डेल n निकालें डेल n fx निकालें तो उसको क्या लिख सकते हैं फ्रेंस यह डेल n-1 f x plus hy2 minus del n-1 fx minus hy2 यह लिखा हैं तो यह हो जाएगा फ्रेंस यह आप आर बाबर जेरो टू इंपिनिटी रवर जेरो टू एन माइनस बन की पावर आर एन फैक्तोरियल आर फैक्तोरियल एन माइनस आर फैक्तोरियल fx plus nhy2 minus rh यह हो जाएगा यह बेल्यू आजाएगा फ्रेंस अब यहां पर देम टेबल मनाते हैं तो इसके लिए क्या चाहिए एक्सी कुछ वेल्यू होंगी जैसे यहां पर कुछ वेल्यू चल रही होंगी यहां से टीट चलती हुए जाएंगे कुछ वेल्यू तो इस्पे निल ले लेते हैं रहां 122 ले लेते हैं तो dal ही यह क्या हो जाएगा del y-3y2 हो जाएगा del y जो हो जाएगा इन दो लों के बीछ का तो-1y2, dely2, dely3y2 और यहाँ पर dely अब इस तरह del square y निकालते हैं del square निकालते हैं तो फरें al square y गोजाएगा पने पास del square y-1 del square y यहाँ पर निकालते हैं del square y zero 109 के लिघ्र 45as Unzone 1 अब यहां पर ड्रीव निकालते हैं अब यह बयास QỆ sequencing रबाइब तो ए यह क्यों के लिए वह फॉल्मुल को सबस्क्राइब मारा पर लिए यह निकालते हैं प्रेंस सबस्क्राइब .. 2 그냥 4ए 0 यह जाएगा हमसरें के से करला एक आरे हमारे प्रेक्सनिक्तन होते द्रंप humor होते हैं गआ बाबर ऑ किति परड़ कि रहे से माइनस से माइनसस बंौन भाइट मिफर टू यह होता है प्लील व्यटीया वाल फोर्मूला लगा देने तो आने डल का पढ़ाता हो यह फोर्मूला डल का होता है किसी ऐन के लिए यह वराब जो भी वेल्य होगी वह हमें इसमें पुट करते हैं और जो वेल्य आ जाए हो हमारे पास रगदेंगे अब फिर सम्परते हैं average operator, average operator क्या होता है average operator को new से सो करते है new equal to होता है मारे पास 1y2 fx plus hy2 plus fx minus hy2 यह होता है मारे पास यहां इसको हम क्या कर सकते हैं new fx equal to होता है 1y2 1y2 plus 1y2 of fx यह सो कर सकते हैं and new fx तो यह हो जाएगा मारे पास new पराबर हो जाएगा 1y2 1y2 plus 1y2 यह होता है यह हमारे पास average operator होता है अब एक और operator आता है थर्ड़ operator जो होता है वो होता है हमारे पास central sum operator central sum operator central sum operator क्या होता है फ्रेंट्स central sum operator यह operator होता है fx equal to यह जो operator होता है सिगमा इसको हम यह सिगमा operator इसको हम सेंट्र डिफरेटर कहते हैं हम कुछ रिलेशन पढ़ते हैं इनके बीद में अब फेरेंट्स हम यह पढ़ते हैं रिलेशन बिट्विन ऑपरेटर ई डेल नेवला डेल डेल यह यह operator जो अपने पास है यह central difference operator बाला डेल है म्यू एंद सिगमा इनके बीद में हम रिलेशन पढ़ते हैं सबसे पहले हम पढ़ते हैं फर्ष्ट पढ़ते हैं रिलेशन बिट्विन रिलेशन बिट्विन सिगमा सो डेल एंड इस डेल यह इन दोनों के बीद में पढ़ना है अब फर्ष्ट डेल fx ब्राबर क्या होता है यह central difference operator जो होता है यह होता है मारे पास fx plus 1 by 2h minus fx minus 1 by 2h यह होता है तो इसको क्या लिख सकते हैं कि 1 by 2h sorry 1 by 2fx minus e minus 1 by 2fx अगर फर्ष्ट है आपने हम यह common ले रहे हैं हमें से यहाँ पर e लाना है और यहाँ पर minus 1 लाना है तो इसके लिए हमें e inverse common लेना है एक बार minus 1 by 2 common लेना होगा एक बार minus 1 by 2 common ले लिया तो जाएगा e fx minus 1 fx यह इसको लिख सकते है e minus 1 by 2 e minus 1 fx so e minus 1 by 2 लेना होगा फर्ष्ट होता है तो यह जाएगा e minus 1 by 2 so e del होता है तो del fx तो यह होगा हमाँ पस del fx equal to e minus 1 by 2 del fx यह जाएगा delta delta equal to so e del equal to e minus 1 by 2 delta यह होगा हमारे पास अब हम सेके न जो पढ़ते है वो पढ़ते है relation between del and nevla अब यह पढ़ते हैं तो del fx ब्राबर क्या होता है हमारे पास यह होता है minus e power minus 1 by 2 fx यह इसको लिख सकते है e की पावर 1 by 2 minus e की पावर minus 1 by 2 of fx अफिरस e की पावर नेvla बराबर क्या होता है हमारे पास नेvla बराबर होता है minus 1 by 2 fx यह 1 minus e इंवर सकते हैं बराबर क्या बदाबर नेvla एक पावर 1 by 2 fx यह पावर नेvla एक पावर 1 by 2 fx यह पावर नेvla नेvla relation between new delta and e यह relation पढ़ना है हमें तो इसके लिए हमें new बराबर क्या होता है फिरस new बराबर होता है 1 by 2 हम पहले यह पढ़ चुके हैं e पर 1 by 2 plus e minus 1 by 2 यह होता है तो new square क्या तो इसका square कर देंगे हम तो यह हो जाएगा 1 by 4 और square square करने पर यह हो जाएगा मारे पास e क्योंकि इसका square क्या तो 1 हो जाएगा plus 2 plus e minus 1 यह हो जाएगा मारे पास अब फिरस इसको हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं 1 by 4 तो बाहर यह e minus 2 plus e inverse plus 4 यह लिख सकते हम तो यह हम यहाँ पर हमने 2 को add किया है और 2 ही minus किया है अब फिरस यहाँ से हमने पहले पहले पढ़ा था अब थोड़ी देर पहले पढ़ा है हमने यह पढ़ाता है e minus 1 by 2 minus e 1 by 2 sorry e 1 by 2 minus e 1 by 2 का whole square equal to e minus 2 plus e inverse यह होता है यह हम पढ़ चुके हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास 1 by 4 यह हो गए e 1 by 2 minus e minus 1 by 2 का whole square plus 4 पर यह क्या होता है फ्रेंड्स यह हमारे पास del operator होता है यह जो operator होता है वो हमारे पास central difference operator होता है फिर central difference operator की definition क्या थी यह थी हमने पास तो जाएगा 1 by 4 यह हो जाएगा del square और 4 का multiply के अंदर तो plus 1 तो फ्रेंड्स हमारे पास आ गया एक relation आ गया हमारे पास new square by hour 1 by 4 del square plus 1 यह relation आ गया हमारे पास अब फ्रेंड्स अगर यह new है हमारे पास new में 2 का multiply करें तो new में 2 new बराबर हो जाएगा मारे पास e 1 by 2 plus e minus 1 by 2 यह होता है और del बराबर क्या होता है हमने पहले पढ़ चुके हैं यह होता है e 1 by 2 minus e minus 1 by 2 यह होता है अब हम दोनों को add कर दें दोनों को sum कर दें तो यह हमारे पास कट जाएगा उनली क्या बच जाएगा हमारे पास हम दें 2 new plus del equal to e 1 by 2 2 times यह बच गया हमारे पास तो यह वो गया हमारे पास new plus del by 2 equal to e 1 by 2 यह आ गया यह भी हमारे पास इनके बीच में रिलेशन आ गया है इसी तरह हम इसमें से इसको minus करें तो यह हो जाएगा 2 new minus del equal to 2 e minus 1 by 2 यह new वराबर हो जाएगा मारे पास e new वराबर यह इदर चला जाएगा तो यह हो जाएगा minus 1 by 2 plus 1 by 2 del यह भी एक रिलेशन आ गया हमारे पास अब यहाँ पर हमारे पास new है mu and del दोनों को multiply कर दें तो यह हो जाएगा मारे पास mu क्या होता है 1 by 2 e की पावर 1 by 2 plus 1 by minus 1 by 2 और del क्या होता है फ्रेंड्स होता है e की पावर 1 by 2 minus 1 by 2 यह होता है हम दोनों multiply कर दिया तो यह हो जाएगा मारे पास 1 by 2 इसका multiply किया तो यह हो जाएगा मारे पास e की पावर 1 by 2 and sorry यह प्लस है तो यह हो जाएगा e यह माइनस b का होल यह माइनस b प्लस b a माइनस b है तो e square minus b square हो जाएगा तो यह हो जाएगा e and यह हो जाएगा मारे पास e inverse यह हो जाएगा अगर फिर से हमें से e inverse common ले ले तो उसके लिए हमारे पास 1 by 2 यह बारा जाएगा यह हो जाएगा e square minus 1 यह हो जाएगा यह यह को क्या लिख सकते है फिर से यह पर e common ना लेकर e inverse को 1 by e लिखें तो सीधा ही हो जाएगा 1 by 2 यह e को जो हमने common लिया है यह e inverse common लिया है तो e inverse को नीचे लिख रहे है तो यह हो जाएगा e square minus 1 upon e यह हो जाएगा तो इसको क्या लिख सकते हैं e plus 1 e minus 1 लिख सकते हैं तो 1 by 2 e plus 1 e minus 1 upon e e यह हो जाएगा हमारे पास है तो फिरस यह तो हमारे पास e minus 1 लिख सकते हैं 1 by 2 यह तो डेल हो जाएगा हमारे पास इसको हम आगे लिख लेते हैं तो यह तो डेल रह जाएगा अब e plus 1 by e plus 1 upon e रह गया तो इसको क्या लिख सकते हैं 1 plus e inverse को कि यहां पर डिवाइड किया तो तो यह e inverse हो जाएगा यह हो गए हमारे पास है अप्रेस डेल का अंदर multiply कर जाएगा हमारे पास बन बाइटू तो बार यह डेल प्लस डेल e inverse यह हो जाएगा हमारे पास है तो हमारे पास पर से relation आ गया है और relation हमारे पास यहां से new del equal to 1y2 डेल प्लस डेल e inverse यहाने कि relation तो आपने पास हो आया है यहां पर लिग देते हैं वो relation new del equal to 1y2 डेल प्लस डेल e inverse यह relation आगया है फ्रेंटस हमारे पास अब फ्रेंट्स हम पढ़ते हैं relation between sigma and e यह पढ़ते हैं relation between sigma and e पढ़ते हैं तो वो हो जाएगा मारे पास sigma and e fx बराबर क्या होता था फ्रेंट्स हम एपलाई करते हैं सिग्मा fx प्रेस बनबाई 2 h माइनस fx माइनस बनबाई 2 h यह होता था तो इसको क्या लग सकते हैं इसको लगए sigma कुछ तक यह हो जाएगा e की पावर 1y 2 fx माइनस e की पावर एक बार माइनस 1y to एक यह हो जाएगा अगर फिर यहां पे हम एक बार माइनस 1y to multiply कर लें 1y to fx तो यह हो जाएगा हमारे पास सिगमा और यह अंदर multiply हो जाएगा इसका तो यह लागे लिए कमेंटीटिट होते हैं यह हम जानते हैं तो यह हो जाएगा एफ-एफ-एफ-एफ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ-ए-फ इंबर्स यह हो गया यह सब लिख सकते हैं सिगमा बराबर एक बार माइनस बन बाई टू डिवाइड़ बाई डिवाइड़ वाई यह हो जायगा बन माईनस इंबर्स यह हो जायगा अगर इंबर्स पर दाबर बन बाई ए रख लें तो यह हो जाएगा मारे पास एक बार माइनस बन बाई टू 1-1 upon e L-CM लेकर हो जाएगा हमारे पास e का अंदर में उपर multiply हो जाएगा तो e के पाफ 1 by 2 बच जाएगा और हो जाएगा e minus 1 यह जाएगा यह फ्रेंट्स रिलेशन आगए हमारे पास sigma और e की बीट में हेलो फ्रेंट्स आपका हमारे चनल में स्वागत है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह हमारे पास परीमित अंतर कलन फाइना डिफ्रेंस यह कुछ हम एक्जांपल सॉल्व करेंगे उस जो पहला डिफ्रेंस एक्जांपल है वह अपने पास सो देट समफ डेल स्कार एफ के एककल टू जीरोटू एं माइनस वन एककल टू डिल एफ एफ जीरो फेट्स यह कुछ नहीं हमारे पास जोदपूर उनिवर्शी दोजार दो माया अजमिर दोजार चार माया उदपूर दोजार चाहाए दोजार आठ राइस्तन दोजार आठ सब्सक्राइब दोजार आठ और दोजार बारह के बाद कभी आया होगा तो मुझे पता नहीं है क्योंकि मेरे पास बुक पुरानी है अब हम यह सोल्व करते हैं फिर से सोलिशन है बाइल एलेचेस पास एक वरावर जी रो टू एत्वन डेल स्कूर की होता पने पास विदेल होता है 오 Baldwin हमारे प्रानी वीडियो हम पढ़ चुके थे हमने यह सूवी किया था हमने तो यह तो यह पुट कर देंगे हम तो यह हो जाएगा के बराबर 0 to n-1 e-1 का होल स्क्वार और fk यह हो गया तो अब हम इसको अगर इसको उपन करना है तो यह हो जाएगा अपने पास के बराबर 0 to n-1 e-square-2e-1 of fk अब फ्रेंज इसको हम एपलाई कर रहे हैं fk को अंदर ले आ रहे हैं तो e-square fk यह हो क्या जग है के बराबर 0 to n-1 e-square fk इसको लिख सकते हैं e-square fk माइनस 2e fk फिलस fk यह हो गया अब फ्रेंज इसको क्या कर सकते हैं के बराबर 0 to n-1 चल रहा है e-square fk मतलो fk यह हो गया k फ्रेंज fk फ्रेंज fk फ्रेंज 2e fk फ्रेंज प्लस h प्लस fk यह होगा है फ्रेंज हमारे पास यहां पर दिया हुआ है अपने पास है पर आपर आपर है वह बन दिए लिए हुआ है एस वार लेकर हम सॉल कर रहे है इसको यह बराबर 0 to n-1 fk फ्रेंज 2 माइनस 2 fk फ्रेंज 1 प्लस fk यह हो गया अब हम के बराबर 0 हम एपलाई कर रहे हैं समय अपलाई कर रहे हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास एफ 2 माइनस k बराबर 0 पर कर रहे हैं एफ के बराबर 0 पुटके तो 2-2 f1 प्लस f1 प्लस यह हो गया k बराबर 0 पर अब k बराबर 1 पुटके तो यह हो जाएगा हमारे पास प्लस यह जाएका लाइस में हमरे पास फ्रेंट्स एसे तरह प्लस अब एप के बारबर 3 पुट करते हैं तो यह हो जाएगा अब पास F4 M-2 F3 Q-2 P-2 plus F2 प्लस चलता जाएगा है इस तर्य इस हमारे पास के बार माइनस टू पूट करें एन माइनस टू पूट कर लेते प्ले रिस्ट के बार माइनस टूट कर रहे हैं तो यह और यह पास f n-3 तो यह हो जाएगा आपने पास n-1-2 यहां k-3 पुट किया आपने तो जाएगा f k-3 की जाएगा k की जाएगा n-3 तो यह हो जाएगा n-2 प्लस f n-3 अब फिर के वरावर n-2 यहां पर 3 पुट करना है तो यह हो जाएगा f n-2 पुट किया है प्लस यह हो जाएगा f n-1 पुट करें तो यह हो जाएगा n-1-2f यह हो जाएगा अपने पास n-1-1 यह हो जाएगा अप फिर्णस यह पर देखते हैं तैसे यहां से हम देखते हैं 2f 1 यह पर है अपने पास प्लस का f1 प्लस का f1 2f 1 तो यह माईनिस 2f 1 हो गए है इन दोनों से यह कट जाएगा यहां पर एक F2 है यहां पर एक F2 ने पास तो यह 2F2 भी चला जाएगा इस तरह फ्रेंट्स हमारे पास फ्रेंट्स यहां पर हमारे पास F0 था भी पत्ति प्रेंट्स हां फ्रींट्स यहां पर का हम-ख यहां पर फिसमेंट्स फ्रेंट्स हाण रहा यहां पर यह रहेगा और अगली तर्म आएगा वह एक तरी इससे कट जाएगा इस तरह और चलते जाएंगे तो अब यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं फ्रेंस तो यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं यह किये रहा यह किये रहा तो ये कट जाएगा, n-2 तो यह राब 1n-2, 1n-2 बच जाएगा यह बच गया, फर यह 1n-2 बच गया, मतलों यह बच गया मारे पास, minus f, n-2 बच गया यहाँ पर, तो यह बच गया, अब यहाँ पर देखते हम, i mean minus 2 fn तो यह रह घाया अपने पास jp-fn रह गया अब n-2 कहीं और भी देख सकते है प्रसर यहां पर n-2 है तो n-2 एक यहां पर हमारे पास ऐसलिस्स देख देखते हैं n-1 यहां यहां पर हमारे पास बच झायगा वह मारे पास है फनाश थे डाई हम एक हममारी पास यह एफ 10 प्लस वन ही यह फिर नहीं कट हमने यह यह फिर से कट रूगा है यह बच गया हमारी पास माइनusz एफएन और साथ यह मारी पास लिख सकते हैं EG bus 11 एफन मानस एफ 15 प्लस F0 या फिर इसको लिख सकते हैं Fn-1, sorry Fn-1-Fn-1-Fn-1-Fn-1-F1-F0 तो यह तो होगा हमारे पास Del Fn और माइनस यह होगे Del F, यह फिर Del F0 हो गया हमारे पास जो कि हमारे पास RHS है हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चनल में स्वागत हैं आज जो हम पढ़ने बाले हैं वह एपने पास Algebra of Divided Difference Algebra of Divided Difference हम पहले पढ़ चुके हैं कि Divided Difference क्या होता है अब उसके हम कुछ Algebra दो कि उसको पढ़ेंगे अब इसमें पहला होता है Divided Difference of the product of a constant and a function is equal to the product of a constant and divided difference of the function यानि कि Divided Difference से constant से multiply होके function का constant and function का divided difference से वह होगा हमारे पास constant divided difference of fx where c is any constant second prove करेंगे हमे the divided difference of the algebraic sum of any two function कोई भी दो function होंगे उनका हम जो sum होगा उसका divided difference लेंगे is the algebraic sum of the individual divided difference यानि कि जो अलग-अलग से जो divided difference होगा उनका जो algebraic sum होगा इसका यह हो गया और थर्द जो हम प्रूब करेंगे वो है the divided difference of the linear sum of two function is a linear sum of divided difference यानि कि हम इस तरह के function है वो हमें divided इसे प्रूब करना है कि वो c1 del c1 divided difference of fx plus c2 divided difference of gx यह प्रूब करना है इसे इनको प्रूब करते हैं तो सबसे पहले कि पहला करते हैं प्रूट्फ हश्ट क्या है हमारे पास द इवाइड डिफरेंस ओफ अफ प्रोडर्डेक्ट ऑफ अफ प्रोडर अफ ऑफ फंक्षेंट या हमारे पास फंक्षन और प्रोडर्डेक्ट यह हमारे पास यह रहा हमारी ल्श हमें लख सेंगा सि एल्श के लंड दोट फ इस का क्या lending क्या मानलिया इसको इसको माल लेते हैं मैं आए अपक्स और प्विदद्वeu इससी अपक्स यह माल लिया हम्यां प्रेंश आप में जयाक हम्यों कुई दो क्या ईया है जोड़े यहां में हमारे पाas ब्लोल जाएगा में टेक्टने कालना है , उसम्हा खिण पर दो अ हमआरे पास तर है तो यह होगा मारे पास डिपारेदर डिफसे काले ना टो यह होगा हमारे पास आपनटिवरेडग़ परका बहुत अ cash और सिंदे पास आप help that और यह होजाएगा fx minus c dot fx upon b minus a अब फ्रेंट्स यहाँ पर simply c को हम कॉमन ले सकते हैं तो यह होजाएगा f a minus fb upon b minus a यह हो गया फ्रेंट्स हमारे पास अब जब फ्रेंट्स यह आ गया तो इसको हम equation number 1 दे लेते हैं अब हम rhs solve करते हैं rhs के हमारे पास c dot del fx यहाँ डेल fx क्या होता हमारे पास फ्रेंट्स यह होगा वो हमारे पास क्या होता है यह fb minus f a point वह ही है b minus a और यह हम सी का multiply कर दें तो c divided difference of fx equal to c c का multiply हो गया है यहाँ पर sorry friends f यह यहाँ पर हमने यहाँ पर f a b है f a है तो f b f a यह होगा f b minus f upon b minus a यह होगा है friends और यह question number two और यह question number first and two दोनों equal है so question number first क्या है हमारे पास से divided difference of capital fx capital fx क्या है divided c fx तो इसको कर सकता है कि divided difference c fx equal to c divided difference of fx hence proved अफरे हम second theorem prove करते हैं second कहता है हमारे पास second है that divided difference of the algebraic sum of any two function is the algebraic sum of their individual divided difference इसका मतलब है divided difference of fx plus gx equal to divided difference fx plus divided difference gx यह prove करना है तो solve solve करते हैं सो तो by LHS हमने LHS ले लिया देल divided difference fx plus gx यह लेट अब हमने यहां पर मान लिया fx plus gx equal to capital fx जो पहले माने था उसी तरह हमने यह मान लिया है अब फिरस capital fx मान लिया दो इसका divided difference क्या होगा और कोई दो पॉइंट मान लिया let x बराबर a and x बराबर b any two point two point और यह a equal not b reference क्योंकि अगर a equal b हो जाएगा तो divided difference नहीं होगा हमारे पास तो यह हो जाएगा del divided difference of fx बराबर capital f a capital f b minus capital f a upon b minus a अफिर से fx बराबर यह है तो हमारे पास हम आशे लिख सकते हैं f b बराबर इस equation से equation number first दे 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 इस equation से यह लिख सकते हैं इसको f a minus sorry f a plus g a यह लिख सकते हैं f b बराबर लिख रहे हैं f b बराबर तो f b minus g b यह लिख सकते हैं and f a बराबर लिख सकते हैं इसको f a plus g a अफिरस यह दोनों value हमें इस equation में put कर देनी है तो divided reference of capital f x equal to यह हो जाएगा हमारे पास f b की value हो जाएगी तो यह हो जाएगा f b plus g b अब इसकी value रखने हैं हमें हमें रखने हैं पर minus f a की value रखने हैं तो यह हो जाएगा f a plus g a लेकिन f a plus g a बार माइनस कम ब्लिप्लाइए तो यह हो जाएगा minus f a minus g a divided by b minus a equal to इसको फिर्स का लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं f b minus f a upon b minus a plus g b minus g a upon b minus a यह लिख सकते हैं इसको तो फ्रेंट्स यह क्या हो है हमारे पास यह क्या है divided difference of f divided difference of f x है यह फ्रेंट्स मारे पास प्लस divided difference of g a तो हमने प्रूब कर दिया प्रेंट्स डेल f a के पिटल डेल f a equal to डेल f a plus डेल g a अब यहां पर यह हो गया तो डेल f a बराबर क्या है हमारे पास इसके अपने पास इसके अकोर्डिंग f a बराबर यह हो जाएगा f a plus g a यह हो जाएगा f a plus g a equal to डेल f a plus डेल g a यह आपको किसी x के लिए लेंगे हम उसको यह तो यह के लिए था यह हमारे पास कोई आर्भी ट्री था यह एक्सप्राबर यह हमने प्लस कोई आर्भी ट्री थी तो इसको लिख सकते हैं fx plus gx equal to divided difference of fx plus divided difference of gx यह जो कि मैं प्रूव करना था अब फिर्स हमार पास थर्ड के स्था वो था पने पास that divided difference of a linear sum that divided difference of a linear of the linear sum of two function is the linear sum of divided differences यह हमारे पास linear sum का divided difference निकाला है तो वह हमारे पास divided difference का linear sum आ गया कि यह निकाल प्रूव करना है तो इसको प्रूव करने की difference हम क्या कर सकते हैं थर्ड थर्ड प्रूव कर रहे हैं तो लेट कैपिटल fx ब्राबर नहीं पास function दियाओ उसको माल लेते हैं c1 fx प्लस c2 gx देन वाइड डेफिनेशन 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 के प्लस c2 g a माइनस अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर रखेंगे हम तो यह आ जाए हमारे पास c1 f a माइनस क्योंकि प्लस प्लस माइनस का मल्टिप्लाइए होगा तो यह माइनस हो जाएगा c2 g a एपोन b-a यह ओगा यहां से कर दो यहां से हम c1 कोमन ले लाए और c1 कोमन ले लिए यहां से यह हो जाएगा f b- f a एपोन b- a प्लस यहां से c2 कोमन ले लाएं दोनों मेंसे तो यह वह सी टू कमन ले लिए तो यह ओगा यह ओगा जी बी- माइनस जी एपोन b- a जोगे फिर्स क्या है मारे बार बास यह डिवाइड़ डिफरेंस ओफ एप ए डिवाइड़ डिफरेंस ओफ ए प्लस यह डिवाइड़ डिफरेंस ओफ एफ बी यह किसी आर्बिटरी के लिए हम कह सकते हैं अगर एक्स के लिए इसको एक्स के पुट करते हैं इसको तो यह हो जाएगा मारे पास जो कि में प्रूब करना था वह हो जाएगा फ्रैंस अगर जैसे यहां पर हमने निकाल लिया था कि एफ एक के लिए हमें निकाल लिया था अब एक ही जगे एक्स रखेंगे तो हमारे पास यह फोर्मूल आ जाएगा तो आपका यहां पर पढ़ने वाले वह टोपिक आपके पास डिवाइड डिफ्रेंस इंटर पोलीशन विवाज़ित अंतर अंतर विशन फ्रेंट्स divided difference क्या होता है या विवाज़त अंतर क्या होता है विवाज़त अंतर प्रिविश्टी के दो उत्र उत्र मानों के अंतर को उनके संगत्र के मानों के अंतर से विवाजन द्वारा परिवासित क्या जाता है तो divided difference क्या होता है फ्रेंट्स यहां पर अपने पास कोई दो value होंगे हमारे पास जैसे x की दो value होंगी जैसे x function है y बराबर fx ये function है हमारे पास x की दो value होंगी x1 and x2 then इसके जो divided difference होगा वो होगा हमारे पास fx2 minus fx1 upon x2 minus x1 यानि जो हमारे पास जो फलाण को value थी fx2 minus fx1 की difference को हमें divide करना है जो की x2 और x1 की difference से ये फिर हमारे पास दिवाज़त इंतर होता है अब इसमें हम देखते है first divided difference जो आता है वो आता है आपने पास first divided difference क्या होता है कि हम यहां पर माल लेते हैं let y equal to fx is a function and function x की हमें पास कुछ value हुई है हमारे पास x value है and take x equal to x0 x1 x2 dot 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 xn तक यहां पर difference जो होगा जरूरी नहीं है कोई वो equal हो वो unequal भी हो सकता है यहां कि x1 minus x0 equal not x1 minus x0 equal or equal not x2 minus x1 यह हमारे पास condition हो सकते हैं मतलब जरूरी नहीं है कि वो हो या unequal हो unequal कोई परक नहीं पड़ता है इस वाद से हमें और जो हमारे पास function की value है हमारे पास function की value है वो इस तरह से हमारे पास fx0 fx1 fx2 dot dot fxn यह हमारे पास function difference क्या होता है first difference पहले हम यह इसमें देखते हैं first difference fx0 and x1 के बीच में relation दिखा दें तो fx0 and x1 जो यह relation होता है इसको हम इससे दे देते fx1 minus fx0 upon x1 minus x0 फिर्स यह होता है इसको हम simply क्या लिख सकते हैं इसको हम यह भी लिख सकते है fx0 minus fx1 upon x0 minus x1 दोन तरफ से ने minus common ले यहां पर सिर minus common ले लिया और इसको लिख सकते है fx1 x0 यह होगा इसको हम simply क्या सो करते हैं तो simply हम जो करते हैं वो करते हैं यहां डेल डेल की अंदर डॉट होता है एक्सवन यह एक्सवन के अकोर्डिंग है तो डेल डॉट एक्सवन fx0 यह होता है इसी प्रकार similarly fx1 x2 equal to हम लिख सकते हैं fx2 minus fx1 upon x2 minus x1 equal to fx1 तो एक्सवन लिख सकते हैं और इसको सो करते हैं यहां पर x2 आएगा fx1 यह जो अगली टर्म आती है वो फैंस नीचे आती हो जो function होता है वो यहां fx1 आता है इसी तरह हम लिख सकते हैं fxn minus 1 xn जो last की टर्म होगी वो इस तरह से होगी इसको भी लिखेंगे fxn minus fxn minus 1 upon xn minus xn minus 1 equal to fxn xn minus 1 क्योंकि इसको क्रम से कर सकता है इसका तो यह हो जाएगा अपने पास del और यह हो जाएगा अपने पास xn fxn यह हो जाएगा n minus 1 प्रेंट्स यह minus 1 यह कमारा तो यह fx minus 1 हो जाएगा अब जनरल इसमें लिखने चाहिए जनरल इन जनरल इन जनरल fx i x i plus 1 किसी i वाले टर्म के लिख रहे हैं तो उसको लिख सकते हैं fx i plus 1 minus fxi upon xi plus 1 minus xi equal to del xi plus 1 fx और फ्रेंट्स इसको क्या लिख सकते हैं इसको यह भी लिख सकते हैं इसी टर्म को fx i plus 1 xi यह लिख सकते हैं अब फ्रेंट्स आता है अपने पार सेकंड डिफ्रेंट्स सेकंड डिवाइड़ डिफ्रेंट्स क्या होता है यह जो फलन होता है फलन जो fx होता है वो अपने पास x 0 x 1 x 2 के लिए होंगी उनके लिए जो विवाज़त अंतर होगा उसको सेकंड डिवाइड डिफ्रेंट्स कहते हैं इसको सिंपिल हम क्या कहते है fx 1 जैसे x 0 x 1 x 2 के लिए तो fx 0 x 1 minus fx 1 x 2 upon यहां पर क्या जाएगा फ्रेंट्स यह हो जाएगा x 0 minus x 2 यह हो जाएगा यह इसको लिख सकते हैं फ्रेंट्स यह और इसको लिख सकते हैं fx 2 x 1 minus fx 0 x 1 divided by x 2 minus x 0 यह फ्रेंट्स क्या होता है अपने पास यह हमारे पास यह होता है जो जो हमरे पास जो value आए होती है है मरे पास इसमें मरे पास यहां पर value आए थी वह वो मरे पास fx 0 x 1 यह value आए थी fx 2 x 1 यह value आए थी यह दोनों value का difference upon x 2 minus x 1 यह इनका difference जो divide वहने पार रहा हमारे पास आएगा तो वह même value आ जाएगी अफिर इसी तरह हम बाइक के लिए लिख सकते हैं और इसको कि क्या रूप्ट कर सकते हैं इसको रूप्ट करते हैं एफ डॉट इसको जो एक्स बन जो बड़ी टर्म उनको यहां पर लिखते हैं एड एक्स जीरो स्कॉर तो इसको रहेए को इसका मतलब यह लिए हमारे पास डू बार आ है यह इसको हमने शिकते हैं ए फटर सुप कर सकते हैं अदिasmine स infinus को इसी परकार हमें पास जो जै इन यन्स में लिखते हैं जैनरल में लिखेंगे हैं घाल क्या लिएगा मेरे पासे f xi xi plus 1 xi plus 2 इकोल क्या लिख सकते हैं इसके जनरल के लिख रहे हैं तो इसको हम लिख सकते हैं f xi xi plus 1 minus f xi plus 1 xi plus 2 upon xi minus xi plus 2 यह लिख सकते हैं यह इसको लिख सकते हैं f xi plus 1 यह इसको हम उल्टा भी लिख सकते हैं पहले पढ़े पढ़े चुके हम कि यह f xi plus 1 xi plus 2 equal to f xi plus 2 f xi plus 1 अगर क्रम चैंज कर लेगा लेगा कोई फरिख नहीं पढ़ाँ तो यह होजाएगा f xi plus 2 xi plus 1 minus f xi plus 1 and xi करें यह xч क्रांश कर दियर यह लिख सकते हैं इसको करते है रया है लिश्ट बिख sesरी तो आज जागे नो lot nth divided difference nth divided difference क्या होगा फिरेंश यानकि f x0 x1 dot dot xn तक है तो इसको किसे सो कर सकते हैं यह आएगा हमार पास f x1 x2 dot dot xn minus f x0 x1 dot dot xn minus 1 xn minus 1 तक जाएगा अपोन x यह जाएगा हमार पास x1 x0 minus xn या इसको इसको फिरेंश से xn minus x0 क्योंकि यह लाइश टर्म यह है हमने पास xn highest और यहां पर 0 यह है तो यह जाएगा xn minus x0 यह इससे सो कर सकते हैं और इसको इसको नोटेश करते हैं इसको नोटेशन इसका f डेल n f x0 x1 x2 dot dot xn अब फेंड़ समपड़ते हैं डवाइडिंडिफरेंस टेबल टेबल कैसे बनाते हैं वह देखते हैं जैसे कि यहां पर हमार पास independent variable होंगे यहां पर x की value होंगी यहां पर f x दिया हुआ होगा हमार पास f x दियोंगी f x हम निकाल सकते हैं या दिया हुआ होगा कुछ भी हो सकता उसके लिए function दिया होगा function की value दियोंगे function और यहां पर हमार पास जो first होगा first divided difference यहां पर second होगा divided difference यहां पर third होगा अपने पास divided difference इस तरह हम सोन होंगे मारे पास चलते जाएंगे आगे अब जैसे x की value हमार पास दिया हुए है यहां पर x 0 दिया हुआ है x बन दिया हुआ है x 2 दिया हुए x 3 दिया हुए x 4 दिया हुए यह हमारे पास आगे भी दिया सकती है तो उन्हें भी हम इसी करम में निकाल लेंगे हम x 4 दिया हुआ है और फिर फंक्सन की value है f x 0 दिया हुआ है f x 2 दिया हुआ है f x 3 दिया हुआ है f x 4 दिया हुआ है अफिरेंस यहांपे जो आएगे हमारे 1st divided difference में क्या होता है x 1-x 0 divided by x 1-x 0 दो f x 1-f x 0 divided by x 1-x 0 तो इसको क्या सोब करते हैं इसको f x 0 x 1 अब यहांपे 2nd difference होगा जो वह होगा f x 2 minus f x 1 divided by x 2 minus f x 1 तो इसको क्या सोब करते हैं f x 1 x 2 इस तरह यहां पर आएगा f x2 x3 f x3 x4 और फ्रेंस फूर सेक्ट इवारे डिफेंस होता है वह होता है मारे पास इसका यह जो वेल्यू आएगी इस वेल्यू में से इसको माइनस करना है और x2 माइनस x0 तो उसको जैसे f x1 x2 माइनस f x0 x1 डिवारे डिफेंस दिवारे डिफेंस होगा वह होगा एक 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 स्टू x3 माइनस f x1 x2 divided by x3-x1 तो यह जाएगा f x1 x2 x3 इस तरह यह जाएगा f x2 x3 x4 अब यहाँ पर अगला जो डिवारे डिफेंस इस तरह से होगा यहां पे इसके लिए निकालना है हमार्थ घ्रड होगा तो T Magnus and करना इस्ट करते हैं यह फंग्शन ऐस्पन-टू-टू-फाक प्रफ्ञ ह expensive x2 x1, x2, x3, जापर x0, f x0, x1, x2, x3 जो होगा हमारे पास, f x2, x3, x4, minus f x1, x2, x3, divided by x4, x4, minus x1, यह होगा, फिर इस तरह से हमारे पास टेबल बन जाएगी, यह अग्ली जो टेबल होगे हमारे पास, वो होगे हमारे पास, f x0, x1, x2, x3, x4, यह होगी, और इसकी जो वैल्यू होगे, वो होगे हमारे पास, f x0, x1, x2, x3, minus f x1, x2, x3, x4, तो f x1, x2, x3, x4, minus f x0, x1, x2, x3, divided by x4, minus x0, यह होगे हमारे पास वैल्यू, अब फिर समय पास यह एक्जाम्पल है, अब इसको solve करते हैं, function हमें पास दिया हुआ है, f x परावर 1, y, x, then so that f ab equal to del b, 1 upon a equal to minus a upon v, इस तरह f abc equal to del square, b c f a equal to del dos square, 1 upon a abc, इस तरह थर्ड दिया हुआ है, यह हमें so कर नहीं है, friends, solution, पहले हमें f ab निकालते हैं, तो इसके according हमारे पास जो f ab क्या होगा, f ab हमारे पास होता है, friends, f ab equal to, इसको इसको पिरिट यह इसे हो करते है, del b fa, तो यह हो जाएगा हमारे पास, f b minus, f a upon b minus a, यह होता है हमारे पास, तो यह हो जाएगा f b क्या होता है, friends, f b क्या होगा है, तो fx ब्राब बन अपॉन x है, तो f a upon b minus, बन अपॉन f a upon a हो जाएगा, upon b minus a, यह हो जाएगा, तो friends का lcm लिया तो हमने पास यह होगा है, हमारे पास, a minus b upon a b multiply by b minus a, लेकिन यह हमारे पास इसको क्या लिख सकते हैं, यह हमारे पास a minus b है, यह a b है, हमने minus sign common ले लिए, तो minus sign दोर उपर आजाएगा, और यह हो जाएगा a minus b, यह हो गया हमारे पास कट जाएगा, तो यह हो जाएगा minus 1 upon a b, जो कि हमें सो करना था, अब फिर सहम divided difference table बनाते हैं, divided difference table, अब यह table बनाते हैं, तो यह हमारे पास बोज़ेंगे, x के value दी हुई है, हमारे पास f x ही दी हुई है, अब फर्स्टे difference को हम क्या करते हैं, डैल f x सो करेंगे, इसको second को डैल square fa से करेंगे, और थड़ को हम करेंगे डेल Q F A से यह इस तरह सो करना है हमें और डेल Q तरह किने निकालना हमें तो X की पहले जो दिए हैं मारे पास वह हैं मारे पास A, B, C, D तो A, B, C, and D यह पहले दिए है फ्रेंट्स तो इस पर फंक्सन की पहले हो फंक्सन क्या है Fx प्राबर 1 upon F X तो फ Fx बराबर अब हमने निकाला है यहां पर यह पीछे मारे निकाला हुआ है डेल Fx बराबर यह हो जाएगा minus 1 upon AB यह हो जाएगा मारे पास minus 1 upon AB इस तरह बन अपन B यह फंक्सन कालेंगे तो 1 upon C minus 1 upon B divided by BC तो यह हो जाएगा minus यह इसको लिख सकते हैं बन अपन C minus 1 upon B divided by B minus C yes C minus B यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा minus 1 upon BC इस तरह इसको निकालते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास 1 upon D minus 1 upon C divided by D minus C तो यह जाएगे मायनस बन आपन डी सी कि गयर अब मैं स्टो Sur anybody स्टोर निकलने के लिए क्या करना है इस मैं से एसको माइमस करो अपन डी तो तो भान माइमस को यह सि अभी चैश्व मैंस कर आफ बिस खाल कर दो यह एडर साय न दाएगा यह अफर इसको solve करेंगे तो यह हमारे पास आजाएगा 1 upon a b c इसी तरह इसको हम यहाँ पर solve करके देख सकते हैं आराम से minus 1 upon b c plus 1 upon a b और divided by a c minus a तो इसमें से हम यहाँ पर क्या common ले सकते हैं 1 upon b common ले सकते हैं 1 upon b common ले लिया यह हो गया हमारे पास 1 upon b minus 1 upon c इनको में change कर दिया है तो यह हो जाएगा हमारे पास c minus a यहाँ पर band upon b नहीं press band upon इस b common ले लिया तो हमारे पास यहाँ पर बचा अ हो press का a था a और यहाँ पर c यह भचा हुगा है हमारे पास अफ्रेट इसका LCM लिया तो हमने यह हो गया हमर बंद पॉन B इसका LCM लिया तो यह आगया अपने पास LCM थब हो आगया हमारे पास A.C इसको हम यहाँ पर इसको करते हैं बंद पॉन B LCM तो इसको नीचे लिए जा सकते हम क्योंकि यह मुल्टिप्लाई में है यह हो जाएगा C-A और इसका LCM लिया तो A C divided by यह हो जाएगा मारे पास C-A इसको लिख सकते हम C-A यह हो जाएगा A C नीचे पहुन जाएगा तो A B C C-A इकवलटो बन आपोन A B C दो यह जा हमकिया है अब इसी तार यह को करने तो बन आपोन यह करना है माइस जाएगा प्रस बन आपोन B C तो यह जाएगा घाना फ्रफुन डिवाडबव।्अ बन आपोन बी और भाई च्वैशी हो जाiles प culinary भाईबम स्वह से इसको माइनस करना है और डिवाड़ ड़ी माइनस या ई तो यह हो ऐन मारे पास अब हमराब पाइज वह कृष्टन मिन पूचा क्या है पूच्छन मिन पूचा है हमारे पास हमारे मेतं है यह फेस्ट में सो करنا है एकक् determination टू हमारे लिख सकत है डेल स्क्वेर स्क्राइबी सी यह मतलब यह हमारे catalog है, इसको 18 सब्सक्राइब पूछारे तो इसको एप अधर लिख सकते हैं। fbc-fab divided by यह c-a तो यह बजाएगा fbc क्या हमार पास fbc यह रहा 1-1 upon bc, यह मार पास second solution कर रहे हैं friends प्लस किया माइनस माइनस फ्लेस हो जाएगा यह भाणापन अपूब क्या नहलं किया यह यह पुरा इसका स्ट्रोइशन आप इसली संप्रोप कोपी कर सकते हो यहां से फिर बन पूछान है ओर यह सो यह करना है तो तो कि यहां पास फोर धा यह जो इसका solution है, इसका solution होगा तो हमारे पास यही इसका solution आ जायगा. इस question का solution, यानि हमें एसमें से इसको minus करके, हम यह solution हो थो how to write. इस फोलिशन करना तो हमारे पास third solution हो जाएगा Trung الج 1 यह हैंद आफ आपश हमारे पास a b c and f a b c d यह हमें निकालने तो solution फ़स्ट हम यह करते हैं f a b निकालते हैं तो f a b वराबर क्या होगा हमारे पास f a b वराबर होता है f b minus f a divided by b minus a तो यह हो जाएगा f b क्या हो जाएगा हमारे पास बन अपॉन b square minus बन अपॉन a square divided by b minus a तो इसका l से हम हो गया तो वह हमारे पास b square dot a square और यह b minus a multiply में लग से यह हो गया हमारे पास a square minus b square तो यह हो गया हमारे पास f a minus b a plus b यह हो गया b square dot a square और यहां से बने minus common ले लिए है तो यह minus common लेने पर यह हो जाएगा मारे पास a minus b और minus a बार जाएगा तो a minus b से a minus b क्थज़एगा यह आ गया हमारे पास f a plus b minus k divided by b square dot a square यह आ गया हमारे पास इसको हम क्या लिख सकते हैं Del Dos FA और B अब फिन इसी तरह हम अगर यह निकाले हैं अब Second आपर Second आगया है हमने पर Second FAB and C तो वह FABC बराबर क्या होता है FBC- FAB divided by C-A अब फिरस fbc की value हमार पास क्या आता है a b की value क्या है हमार पास fbc की value है a plus b divided by b square dot a square इसी दर अगर bc value निकालेंगे तो वो आजाएगे हमार पास minus a plus b divided by sorry b and c के बीट में तो b plus c divided by b square dot c square minus अब इसकी value जो थी वो minus तो पहले ही तो minus minus प्रेस हो जाएगी यह हो गए हमार पास a plus b upon a square dot b square divided by c minus a यह हो गए friends तो यह हम इसमेंस क्या कर सकते हैं यह हमार पास 12 जाएगा one upon minus का c minus a यह हो गया अब यह हमें minus कर यह इसको minus करना है तो इसमेंस क्या कर सकते हैं b square common ले सकते हैं तो बन upon b square common ले लिया तो यह बच गए हमारे पास friends a plus b upon a square minus b plus c upon c square इसको में पीछे ले दिया यह कर दिया हम देशका तो यह हो जाएगा हमारे पास minus one upon c a sorry minus का साइन तो ही यह हो बन upon c minus a one upon b square और जो lc हम आगा है वो आगा है a square dot b square और यह हो गए हमारे पास इसमें a square dot c square sorry a square dot c square अब हम a square के डिबाइड किया तो यह हो गए c square से multiply करेंगे तो यह हो जाएगा मारे पास a c square plus b c square minus अब minus इसमें a square से multiply करना तो यह हो जाएगा a square b minus a square c यह हो जाएगा friends अब यह हो गया है मारे पास तो हम भी जाएगा सकते हैं माइनस बन अपोन c minus a बन अपोन b square और यह a square dot c square अब यहां पर हम इसमें कुछ खंड बनाते हैं तो हम यहां देख सकते हैं a c अगर यहां से कॉमल ले दो a c यहां से कॉमल ले रहे हैं a c कॉमल ले लिए हमने friends यहां से और इसमें से यह बच गया हमारे पास c minus a यह बच गया है अगर इसमें से हम b c कॉमल लेना है तो b c यहां से ले लिए हमने यह यहां तो बच राएगा हमारे पास c minus अगर हम यहां c minus a यह हमें खंट बनाना है c minus a तो इसके लिए हमने b c square यानि कि हमने b c square यह कि इसमें एक्स्टा टर्म जोड़ी है हमने so b c a b c a हमने एक टर्म अलग से जोड़ी है माइनस तो यह बीसी माइनस की अलग टर्म हो गई तो इसको एक बार लग देंगे a b c यह हो गया अब इसमें से और इसमें से मतलब कि हमने यहां पर क्या क्या है हमने एक बार तो a b c जोड़ दिये और — a b c करते हैं अब इसमें से b c square और इस टर्म में से इन दोवर blanket में से यह बच गया हमार पास c b c को म मर लगता c minus a अब इसमें से और इसमें से हम कर रहे हैं तो इसमें हम क्या और को मन लेने पर हमार पास सिय मैंस अब हम फिसमें से बच जाएगा c minus लिख सकते हैं माइनस बन अपों C माइनस A divided बन अपों A स्क्वार B स्क्वार C स्क्वार A C प्लस B C प्लस AB and divided multiply by C माइनस A यह हो गया और फ्रेंज यह हमारे पास आगया तो यह हमारे पास आगया फ्रेंज यह आगया तो C माइनस A C माइनस से कर जाएगा यह आगया हमारे पास माइनस बन अपों A स्क्वार B स्क्वार C स्क्वार multiply by A C प्लस B C प्लस AB जो कि हमारे पास F A B C बराबर आ गया है एक एप एबी सिवारे वारे पासे वैल्व आ चुकी है उसी तरह हम फ्रेंट सम एप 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 इप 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 सी और डी उसके वैल्व नकालने के लिए एक डिन गरने के लिए ऐफ बी सी डी माइनस एफ ए बीजी डिवाइड इसके एकॉर लिख सकते हैं तो इसमें इन दोने को मैंने करके हैं बेलु निकाल सकते हैं जो कि हमारे पास आएगी minus ABC plus BCD या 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 ऐगी value आएगा हमारे पास minus ABC minus बार आएगा ABC plus BCD plus ACD plus ABD डिवाड़ेड़ वाई A square B square C square B square ये पर से आप खुछ कोनी कर सकते हैं जो हमने पहले दोनों निकाले इसी तरह से इसको सौफ़ करना है थेंक क्यू फ्रेंड्ड्स हेलो फ्रेंड्स आपका पर्चेल में स्वागतändern आज जे पड़ेवालें वह लेंग्राज इट्रॉपूलेशन फोर्मूला परिड़से जो फोर्मूला होता है समान जो 17-72 होता है लेक्राज एट्र पुलेशन फोर्मूला एब फोर्फ एकूल कर दोनों पर हमारे पास डिफ्रेंस से वो एक्वल हो यार इक्वल नहीं हो दोनों कडिशन में उसको उज़ कर सकते हैं जो फॉर्मूला होता है वह तावने पास formula यह वता है fx equal to x minus x1 x minus x2 dot dot x minus xn upon x0 minus x1 x0 minus x2 x0 minus xn fx0 plus x minus x0 इस condition इस वार हमने x minus x1 को छोड़ देना friends x minus x1 को छोड़े तो x minus x2 x minus x3 आएगा उसे वार चलते हुए x minus xn आएगा upon x1 इस वार x1 minus x0 x1 upon x minus 1 नहीं करेंगे तो x1 minus x2 dot dot x1 minus xn और यहाँ होगा fx1 फ्रेंस इसी तरह चलता हुए फ्रेंस इस लाइश टर्म होगी वोगी इसके x minus x0 x minus x1 और लाइश की चलता हुए आप x minus xn minus 1 upon यहाँ होगा xn minus x0 xn minus x1 और चलता हुए xn minus xn minus 1 fx है फ्रेंस यह फॉर्मूला होता है अब इसको हम प्रूव करते हैं प्रूव इसको प्रूव करने के लिए फ्रेंस में क्या करना हुगा कोई एक फंक्शन मानना हुगा एक फंक्शन मानना हुगा जोगी n गात का फंक्शन होगा let f is a function of nth order प्रेंट जा function अपना nth order को तो इस condition में हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं fx को इस तरह से लिख सकता हैं कि a0 x-x1 x-x2 यहां पर हमने x-x0 नहीं लिखा फ्रेंट्स यह चलते हुए x-xn प्लस A1 यहां पर हमें X-X0 ज्यालों करना है लिकर X-X1 नहीं लिखना है X-X2 dot dot X-XN प्लस चलते गगे फ्रेंड यह लाइस्ट के पदत होगा उगा हमना An X-X0 X-X1 प्रेंध चलते गगे X-XN फ्रेंट ननinek कोई टो फंक्सिंट कर लिया है जहाँ पर यह जिरो एवन एटू डॉट यह हैं तक सों यह अर कॉंस्टेंट है अब घ्रस हमें क्या करना है यह इस फॉर यह फंक्सन है और हम यह कुछ से करानी है इसको करने ले हम क्या करेंगे सबसे पहले फैट्सcc f f be put s equal to s 0 उस condition में यह हो जाएगा आपने पास f 0 तो यह हो जाएगा f 0 equal to यह हो जाएगा a 0 इन्हों से पर यह फर्क पड़ेगे यह हो जाए x 1 sorry x 0 minus x 1 x 0 minus x 1 x0-x1 x0-x2 यह चलता हुआ x0-xn और फिर अगर x इस में यहां पर इस टर्म में हम रखा है x ब्राबर x0 तो यह 0 हो जाएगा क्योंकि इस कंडिशन से बाकी टर्म में भी x-x0 आएगा तो वो भी 0 हो जाएगे जोन सभी 0 हो जाएगे तो यह हो गया हमारे पास तो फ्रेंट्स यह 0 पराबर आगया है fx0 अपोन यह x0-x1 क्योंकि यह 0 पराबर निकाले तो x0-x1 x0-x2.x0-xn यह हो गया फ्रेंट्स अब नाव fx पराबर x1 पुट करें अब x पराबर x1 पुट करेंगे फ्रेंट्स तो इस कंडिशन में यह टर्म हमारे पास पराबर x1 से यह x1-x1 हो जाएगा तो 0 हो जाएगा लेकिन इसमें कहीं यहां पर x1 नहीं है तो यह 0 नहीं होगी बागी तरम 0 हो जाएँगे तो इस कंडिशन में हो जाएगा हमारे पास हो यह fx1 हो जाएगा यह हो जाएगा fx1 equal to a1 x1-x0 x1-x2 dot dot x1-xn या फिर यह पर यहां से निकाल सकते हैं वो आएगा a1 equal to fx1 upon x1-x0 x1-x2 dot dot x1-xn यह हो जाएगा अब फिर इसी तरह हम यह n की वेलु का सकते हैं यह n की वेलु के आएगा हमारे पास fxn upon xn-x0 xn-x1 dot dot बशल के वेलु यह n-xn해서 यहां से हम देखसके इंजी सकते हैं एंगर इसमें x with x ease X input तो एक्षन हो जाएगा बाकि यह term 0 हो जाए क्यों x-xn आ रहा तो इस एक्षन मानेस एक्षन मानेया पर चर्टिसी यह इसमें पहर हमोना सहर है अगर यह सब यह में अगर को सब्सक्नरागी वधा करु मृटने को सब्सक्नरा यह क्रिए न bon बबूद ऑपन इसक्तुर हमारे से यह बैलाबaterial थेक्न आएगा यहां पर हमने पहले यह 0 value पूट कर दी यह 0 value यह पने पास तो यह पूट कर दी तो यह हो जाएगा fx0 upon और साथ में यहां पर क्या है यह 0 यह इस से multiply हो रहा है x-x1 x-x2 x-x1 x-x2 dot dot x-xn upon x0-x1 x0-x2 dot dot x0-xn plus अफिर यह 1 value put करेंगे तो यह जाएगा मारे पास पहले तो यह multiply में रहे हैं x-x0 x-x1 2 x-x0 x-x2 dot dot x-xn अब यह 1 value put करते हैं तो यह जाएगा हमारे पास fx1 और divided by x1-x0 x1-x2 dot dot x1-xn यह आगा है फ्रेट जो कि हमारे पास फोर्मूला था वह के एक क्वल्य है जो हमारे पास प्रूफ हुगा है hence प्रूफ अब हम भी एक एक्जामपल पढ़ते हैं जो कि लेंगराज फोर्म से find the form of function given by the following data यह अपने पास एक्जामपल है जहां पर हमारे पास दिया हुगा x की value दी हुई है और उस पर function की value दी हुई है x की value 3 पर function की value 3 है 2 पर 12 है 1 पर 15 है – 1 पर –21 है यह हमारे पास फिर्ट फिरë गिया जिए है और इस पर हमें function की आयाध करना कि कौ own से function था जिसमें value put करने पर यह हमारे प하세요 주र्स है value आई हूई है हमें function नकालना है vft function नकलने मतलब कि हमें Fx नकलना है το Fx solution करते हैं इसको तो solution के लिए हम फ्रेंट यहां पर जैसे इसको हम X1 दे लें इसको X2 दे लें X3 तो X4 तो FX1 यह रहा FX2 यह रहा FX3 यह रहा FX4 यह रहा अब देशने हम X1 इक्वल तो 3, X2 इक्वल तो 2, X3 इक्वल तो 1, X4 इक्वल तो माइनस 1 यह हमार पास फ्रेंट यह रहा है वह जो लेंगरज फॉमूला होता है वह क्या होता है हमारे पास फंक्षन FX बराबर होता है X- X0 से start नहीं किया फ्रेंट तो हम एक्षजिरो को लिखने ही ज़रुत नहीं किया है start कर सकते है इसको जो हमने formula बढ़े तो इसको X0 से start किया तो X0 इसको X1 दे लेता है इसको X2 दे रहते हैं इससे X3 तो यह जाएगा पर हमने formula बढ़ा था formula किया तो function X-X1 X-X2 and X-X3 फिरस यहां तो 3 ही है तो हमें XN बराबर है वो 3 है लाइस तो यहां तर जाएगा यह जाएगा यह जाएगा हमारे पास X0-X1 X0-X2 X0-X3 and Fx0 प्लस इसको यहां पर अगली टर्म जो आएगी अगली टर्म आएगा अपने पास X-X1 sorry X-X0 X-X2 X-X3 upon X1-X0 X1-X2 X1-X3 यहां यह यह फ्रेंट्स और Fx1 प्लस इसी तर चलते हो यह लाइसी टर्म भी इसी तर्म आएगी अपने पास हो आएगी X-X0 यहां पर लिए लिए फ्रेंट्स टर्म को अपन X-X3-X0 X3-X1 and X3-X2 और Fx3 आएगा यह आएगा यह आएगा अब उसमें अगरा हम बेली पुट करें तो मारा पर फंक्शन की जो बेलू हैंगे बेली पुट करें नहीं हो जाएगा हमारे पास यहां पर यह 0 और यह 2 क्योंकि इसके अखोर्णिंग करना था यह 3 यह हैं हमारे पास तो यह जाएगा हमारे पास fx0 और यह जागा 2 x-2 और यह जागा x-1 and x plus 1 upon यह जागा 3 minus 2 3 minus 1 3 minus or minus plus जागा तो plus 1 और fx0 क्या 3 and 2 3 plus x minus अब इसमें बुट करेंगे तो x0 जागा x minus x3 x minus अब इसमें को छोड़ देना हमें तो यह जागा x-1 and x plus 1 divided by 2 minus 3 2 minus 1 2 plus 1 and 2 function की बेरी क्या 12 12 यह आगा है friends आगे फिर हम करते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास x minus 3 x minus 2 x plus 1 upon minus 1 minus 3 1 minus 2 1 plus 1 into 15 plus x minus 3 x minus 2 x minus 1 upon minus 1 minus 3 minus 1 minus 2 minus 1 minus 1 into minus 2 minus 2 minus 2 minus 1 फिर्ट इसको solve करते हैं तो यह जाएगा हमारे पास इसको solve करते हैं फिर्ट यह जाएगा यहां तो आएगा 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 पास बनापोन इसको जाएगा यह जाएगा यह फ्रेंट से और और साथ में 3 का मल्टिप्लाइगा तो 3 by 8 और साथ में इसको मल्टिप्लाइगा तो यह जाएगा हमारे पास x cube minus 2x square minus x plus 2 इस तरह पर इसको solve करते हैं तो यह जाएगा हमारे पास minus का sin के साथ 4 x cube minus 3x square minus x plus 3 अगले तरम इसको solve करें तो यह जाएगा 15 upon 4 x cube minus 4 x square plus x plus 6 और यह जाएगा हमारे पास 7 upon 8 x cube minus 6 x square plus 11 x minus 6 और इसको solve करते हैं तो इसको solve करने के बात function आजाएगा हमारे पास function आजाएगा x cube minus 9 x square plus 17 x plus 6 और यह वो function है जिस पर हमने value put की तो हमारे पास जो value आए थी यह value किस पर put करने पर आए थी यह हमने function निकाल लिया जो किसके solution है अब फिर सब्सक्राइब लेते हैं नेक्स एग्जामपल लेते हैं यह नेक्स एग्जामपल है यह means of language formula prove that यह हमारे पास एक प्रूब करने के लिए दिया हुआ है फश्ट है यह हमने पास y0 equal to 1y2 y1 minus y1 plus y-1 minus 1y8 1y2 small question 1y3 minus y1 so y3 minus y1 minus 1y2 y-1 minus y-3 और यह अपने पास y1 equal to y3 minus 0.3 into y5 minus y minus 3 plus 0.2 into y minus 3 minus y minus 5 यह हो गया और y3 वा रावर 0.05 into y0 plus y6 minus 0.3 y1 plus y5 plus 0.7 y2 plus y4 यह हमारे पास प्रूब करना है फ्रेस तो पहले हम इसको solve करने के लिए यह को प्रूब करते हैं तो फ्रेस हमारे पास जो value दी हुई है यहां पर यहां पर हम देख सकते हैं अगर x परावर 1 है तो y यह x है और y यह कोई function है तो x परावर 1 पर हमारे पास value क्या है इसकी y1 x परावर minus 1 पर क्या है value इसकी पर क्रम बाइल लेते हैं प्रेस को तो क्रम बाइल लिखने के लिए कोई करते तो यह जादा x क्रम बाइल लिखने के ज़रूत नहीं है मैं लिख रहा हूं इसको माइनस 3 पर इसकी y-1 माइनस 3 पर इसकी y-1 1 पर y1 एंड 3 पर y3 इस तरह हमारे पास यह value दी हुई है अब जो हमारे पास यह value दी हुई है तो हम फॉर्मूला होता है function उसका तो वह क्या होता है fx ब्राबर x-x0 sorry x-x1 x-x2 dot dot x-xn upon x0-x1 x0-x2 dot dot x0-xn fx0 यह होता है तो हमारे यह value पूट कर दे रहे हैं तो यह function नमर पर पूचा गया है तो जीरो पर यह value होगी तो y0 equal to यानि हमारे पास x जो दिया हुआ है 0 दिया हुआ है तो अब यह value put करनी है हमें तो यहां पर आजाएगी अपने पास 0-1 होजाएगा तो 0-1 होजाएगा यह होजाएगा जीरो प्लस 1 यह अगरे टर्म में 0-1 एं 0-3 अपोन-3 प्लस 1-3-1 हम पर आज से बहुत सुरु बहल पूट कर रहे हैं यह होजाएगा यह होजाएगा तो यह अब दिया यह होजाएगा तो यह होजाएगा तो यह अगरे प्लस 0-1-1-1-1-1-3 यह होजाएगा y minus 1 plus 0 plus 3 0 plus 1 0 minus 3 upon 1 plus 3 1 plus 1 plus 1 and 1 1 minus 3 plus 0 plus 3 1 plus 0 0 minus 1 upon 3 plus 3 3 plus 1 3 minus 1 और यहां पर यह आ गये फ्रेंस अब इसको solve करते हैं तो यह आ जाएगा हमारे पास इसको solve करने पर जाएगा 1 upon 16 minus का y minus 3 इसको solve करते हैं तो यह जाएगा अपने पास plus 9 upon 16 y minus 1 plus यह इसको solve करते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास 1 upon 16 y3 और फ्रेंस हमें प्रूब क्या करना है y1 and y minus 1 दोनों को एक साथ लेना है तो इसको एक साथ लेने के लिए हमें क्या करना है y1 and y minus 1 दोनों को एक साथ लेना है तो इसको लेने के लिए फ्रेंस हम क्या कर सकते हैं और साथ में क्या लेना है 1y2 भी लेना है तो इसको हम लिख सकते हैं 1y2 y1 plus y minus 1 ये लिख दिया फ्रेंस minus ये 1y2 हो गए इसमें से 1y2 उमने outside कर दिया इसमें से अगर इसमें से 1y2 minus कर दें तो फ्रेंस हम देख सकते हैं इसमें minus 1y2 क्या तो ये हो जाएगा मार पास 16 9-8 तो 1y2 ये हो जाएगा 1y16 ले जाएगा तो ये जाएगा 1y16 y3 minus y1 minus y minus 1 minus y minus 3 जो कि हमार पास ये जाएगा y2 y1 plus y minus 1 minus 1 अपोन एट इसमें से कोमन ले लिया और 1 अपोन 2 को अंदर इचोड़ दें फ्रेंट्स हमने तो जाएगा 1 अपोन 2 y3 minus y1 minus 1 अपोन 2 y minus 1 minus y minus 3 जो जाएगा जो कि हमार प्रूव करना था अफिर इस तरह हम ये प्रूव कर सकते हैं अगला question ये फ्रेंट्स हो आपके लिए छोड़ते हैं ये question आप कर सकते हो थैंक यू फ्रेंट्स हेलो फ्रेंट्स आपका हमार चनल में स्वागत है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह हमारे पास परिमेत अंतर कलन्ण फाइडा डिफ्रेंस एक उच्छह हम एग्जामपल करेंगे इस पहले डिफ्रेंट्स एक्जामपल हो अपने पास वह आपने पास सुदेट सम उफ ड्यल स्कवार एफ के एकक्वल टू 0 टू N-1 एकक्वल टू डेल एफ N-डेल F0 पर्ट्स ये हमारे पास जोदपूर उनिबर्शिटी 2002 माया अजमिर 2004 माया उद्रपूर 2006-2008 राइस्तन 2008 विकानिर 2008 और 2012 के बाद कभी आया होगा तो मुझे पता नहीं है क्योंकि मेरे पास बुक जो है पुरानी है कि अब हम यह सोल्व करते हैं फिन्ट से सोलिशन कि बाई एले एसस अ एलेह इस क्या कित हमारे पास एक के बरावर 02-1 डल स्कुरस के एक क्योंट फ्रेस्ट प्रेस्ट डल स्कुरस क्या होता अपने पास डल होता है वो हमारे पास e-1 होता हम पहले प्राणी वीडियों हम पढ़ चुके थे हमने यह सूवी क्या था हमने तो यह डेल स्कूर आप यह पूट कर देंगे हम तो यह हो जाएगा के बराबर 0-2 n-1 स्कूर यह हो गया तो अब हम इसको अगर इसको उपन करना है तो यह हो जाएगा अपने पास के बराबर 0-2 n-1 इसको हम एपलाई कर रहे हैं एक को अंदर ले जा रहे हैं तो यह स्कूर एफ के हो क्या जाएगा के बराबर 0-2 n-1 स्कूर एफ के इसको लिख सकते हैं यह स्कूर एफ के माइनस टू एफ के प्लस एफ के यह हो गया अब फ्रेंड इसको क्या कर सकते हैं के बराबर 0-2 n-1 चल रहा है हिस्वेट एफ के मतलई है एफ एक यह होका है एफ के प्लस टू-एफ है के प्लस एज फ्रेंड प्लस वो 1 दिया हुआ है एक बराबर 1 लेके हम solve कर रहे हैं इसको तो यह हो गए अबर पास k बराबर 0 2N-1 fk प्लस 2 माइनस 2fk प्लस 1 प्लस fk यह हो गए अब हम k बराबर 0 हम एपलाई कर रहे हैं समय अपलाई कर रहे हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास f2- k बराबर 0 पर कर रहे हैं कि बराबर 0 पुट किया तो 2-2f1 प्लस f1 प्लस यह हो गए k बराबर 0 पर अब k बराबर 1 पुट किया तो यह हो जाएगा हमारे पास f3 प्लस यह हो जाएगा लाइस्ट में हमारे पास फ्रेंट से फ1 इसे तरह प्लस अब k बराबर 3 पुट करते हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास f4-2f3 k बराबर 2 पुट कर रहे हैं प्लस अब अब हम k बराबर 1-2 पुट कर लेकर प्लस k बराबर 1-3 पुट कर रहे हैं तो यह हो जाएगा हमने से पास f n-3 को यह हो जाएगा अबने से आपने से तो यह हो जाएगा हमने कि जागे एन मायनस 3 तो ये हो जाएगा एन माइनस 2 प्लस f n माइनस 3 अब फिर के बराबर n मैंस के बराबर n- यहां पर 3 पूट करना यह हो जाएगा f n सुरी f n हो जाएगा यहां पर kya है मायनस 2 f n-1 प्लस f n-2 अब n-1 पूट करना है लाशनू तो यह हो जाएगा प्लस यह हो जाएगा अपने पास का इन माइननस सोरी प्लस एफ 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 माइनस बन यह हो गया अपिर इहां पर देखते हैं तो यह यहां से ने पास प्लस का F1 प्लस का F1 2F1 तो यह माइनस 2F1 हो गया है इन दोनों से यह कट जाएगा इस तरी फ्रेंट्स हमारे पास यहां पर पर पास F0 था सोरी यहां पर F0 था हमारे पास F1 एक बार ही हमारे पास F1 तो यह यहां पर देखते हैं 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 तो यहां पर देखते हैं यह किये रहा यह किये रहा तो यह कट जाएगा एन माइनस 2 तो यह रा एक N-2 एक N-2 बच जाएगा यह बच गया फिरस एक N-2 बच गया मतलब यह बच गया हमारे पास बच गया अब यह बच गया अब यह बच गया अब यहां पर देखते हैं एक यहां पर हमारे पास एक N-2 इस दर भी आएगा तो N-2 से N-2 चला जाएगा हमारे पास अब यह बच गया वह बच गया वह बच गया अब यह बच गया और माइनस F1 और साथ हमारे पास यह बच गया माइनस FN यह बच गया तो हम इसको लिख सकते हैं FN प्लस 1 माइनस FN माइनस F1 प्लस F0 या फिरस इसको लिख सकते हैं FN-1 सोरी FN प्लस 1 माइनस FN प्लस सोरी माइनस कुछ टेक से बाद दे तो F1 माइनस F0 तो यह तो हो गया हमारे पास डेल FN माइनस यह बच गया फिरस डेल F0 हो गया हमारे पास जो कि हमारे पास RHS है हलो फ्रेंड्स आपका हमारे चल्म में स्वागत हैं आज जो पन्ने वाले हैं वो ट्रांस्पोर्टेशन प्रॉलम है Shof the following Trans affiliation problem Given by the following data एंड साथ ही मार पास दिया हुआ है एंड इफ दा वैलू ओफ दिया हुआ है इसको सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने के लिए सब्सक्राइब बनाने होगी टेबल बनाने के लिए यहां पर यहां पर सूर्स लिखने है नहीं फ्रॉम कहां कहां से वन यहां वन टू थ्री फूर फाइव यहां पर यहां पर इसले लिखेंगे हैं यहां फाइफ फूर यह नहीं फाइब रो है मारे पास अब कॉलम में क्या लिखते हैं कॉलम में लिखते हैं जहां के लिए जा 5 highest 5 है इसमें भी है यहाँ 3 5 highest है यह तो इस तरह से हम इसमें बहुन पूट करनी हमें तो C12 एकल टू क्या है C12 एकल टो 20 तो 20 इसे तरह से 13 equal to 40 40 C14 equal to 10 और और जहां पर नहीं है हमारे पास C11 नहीं है और C15 नहीं है तो वहां के लिए दिया गया है कि हमारे को पर रूटाइजस नहीं करता तो रूटाइज नहीं करता इस कंडिशन प्रेंट सम्वापि जो अपनी कोस्ट वैली होगी उसको इंफनिटी माल लेंगे इंफनिटी इंफनिटी इस तरह आप इसमें देखते हैं सी 2 1 इकल टूटी सी 23 इकल टूफाइव C25 equal to 10 और बाकी जहाँ पर नहीं दियावाई पर infinity हो जाएगा इसी तरह यहाँ पर दियावाई C3 1 equal to 4 तो यहाँ 4 C3 2 equal to 5 5 C3 4 equal to 6 C3 4 equal to 6 C3 5 equal to 6 और जहाँ पर नहीं दियावाई infinity माल लेंगे अब फिर इसी तरह यहाँ पर देखते हम C4 1 equal to 10 C4 3 equal to 6 C4 5 equal to 20 और जहाँ पर नहीं दियावाई वहाँ पर हमें infinity ले लेना है और आगे दिखते हम C5 2 equal to 10 C5 2 equal to 10 C5 3 equal to 6 C5 4 equal to 20 और जहाँ पर नहीं दियावाई वहाँ पर infinity लेना है हमें अब फ्रेंट समय इसमें मिनिमम करना है इसको तो इसके लिए क्या करना होगा सबसे पहले हम प्रत्य पंक्ति की प्रत्य पंक्ति की प्रत्य पंक्ति की प्रत्य पंक्ति की मिनिममम एलिमेंट होगा उसको उसी रो में इससे घटा देंगे जैसे इस रो में मिनिममम एलिमेंट तो 1 2 3 4 5 अब यहां फिराइज 10 है minimum 10 है तो 10 हमने माइनस करना है तो infinity में 10 माइनस करेंगे तो infinity minus 10 equal to infinity रहेगा तो infinity रहेगा यह हो जाएगा अपने पास 10 यह रहेगा अपने पास 30 यह 0 यह इनफिनिटी रहेगा अफरेग इसमें देख देग तो सबसे minimum 5 यह 5 को माइनस करना है तो एन तो फिफटिन रहेगा ये जिरो इंफ very इए अरो ये रहेगा अपने पास अब इसमें देखे तो इसमें फॉर सबसे मिनिमम है तो फॉर को माइनस करना है तो ये जिरो ये वण इन फिलीटी ü सीडाँ इवा अब इस तर्ट हमें मैं देखते हैं तो इसमें 6 minimum है तो 6 minus करते हैं 6 minus करते हैं तो इस condition मैं जाए है 4 infinity 0 infinity and 14 अफिरे इसमें देखते हैं तो इसमें minimum अपने पास वो 6 है आपर यह minimum 6 अपने पास 6 minus करते हैं तो इस condition में जाएगा infinity 4, 0, 20 में से 6 माइस के तो 14 and 0 अब फिर्स यह आ गया, अब हम every column देखते हैं, अब column में अगर हर column में 0 present है तो हम यहाँ पर 0 को काटेंगे, अगर column में 0 present नहीं है तो इस condition में 0 बनाना होगा इस column में देखते हैं, यहाँ 0 है, इस column में देखते हैं, यहाँ 0 नहीं है, फिर्सके इस column में 0 नहीं है, तो इसका मतलब है हमारे पास हमें एक table और बनानी पड़ेगी अफिरे हम ने table में बनाते हैं, तो इस table में क्या करना होता है यह जो Column है इन मेंसे जो minimum है उसके Cora में से खटा देना है तो यहां पर देखते हैं 123451290345 इस Column में देखते हैं तो इस Column में मिरनी पास क्या है जीरो मेंनिमम में जीरो का होगा 9 ये इनफिनिटि रहेगा यह जीरो ये इनफिनिटिए रहेगा और यह आ जाएगा पने कहन выпускे पर फिरूम में देखें तो इस इसमें इस condition में माइनिस करी कोई जूरत नहीं है जिरो इन्फिनिटी 2 को इन्फिनिटी यहाप पर 燃फर्टीन में देसे हैं और है अजिम कि миन्याशच की में देखते हैं यहाँ पर देखते हैं आज यह नहीं तो इसमें मैनिस कानेक्स जोरद नहीं इंफिंटी एस एजटे जालेगर इंफिंटी 5,2,14,5,2,14 and 0 अप्छे सहुमारा काम होता है हम यहां अपर एंट्री करें टो एंट्री करने के लिए हम रोपाइज करते हैं तो पहली रूम हम देखते हैं यहां पर यहां पर जीरो आ रहा है तो हम यहां पर एंट्री कर सकते हैं इस जीरो को एंट्री करने के बाद हमने इस रूम में जो भी कि यह पेνट्री कर दिन्ह ने विक और विक्सकों को काट देंगे लेकिन यहां को और जिरू नहीं है तो नहीं कटेगा अब फिर मैं यहां पर कर सकते हैं यहां पर क्रत कर सकते क्य FRE showed यह जिरो है we are the only çıkar दी उसके पार इस इस फॉल में जो भी जिरो है उनको काट देना है तो यह जिरो और यह जिरो कट जाएंगे अगर डुबल जिरो है तो हम एंट्री नहीं करेंगे तो यह पर यह गीरिमार पास नहीं कर सकते हैं तो सब्सक्क्राइब कि हम इस इट्र करने को हिस्त करतेु तो इस रो में हमार पास कोई जिरो नहीं है क्योंकि यहां पर इस इस जो जहां पर यहां पर यहां पर यहां पर चाछ बार देंगे इस तरह इसमें देखते हैं तो कोई भी जरुनहीं है जो कि हमारे पास सबसे पहले इस तरह जीरों को काटना होगा कि जिसे में कहते हैं हिंगोरियन में इस तरह से ढगना है कि लैनों का नंबर हो मिनीमम हो उनसे में काटना है तो उसको काटने के लिए तो सबसे पहले हम देखते हैं अधितर जीरो कि इसमें मिल रही है तो यहांपर अगर इसको काटने तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा यहां पर है करत देते हैं यह हमने काट दिया और फिर इसमें हमें यह जीरो भी काट नहीं है लेकिन यह जीरो भी काट नहीं है तो हम यह काटने की बजाए हम यह काटना पसंद करें क्योंकि इसमें हम दो जीरो को साथ में कोमन ले सकते हैं यह ले दिया हमने दो जीरो काट चुके हैं अब फिर इसमें तपर देखते हम स्कॉलम में यहां पर भी 0 है इस तरह काटें तो कोई फरग नहीं पड़े काटें तो गयुंक हमें पर उड़ यह जो इनने हमस्त й हो एनल्स पर शिवाकर हमें इस तरह काटेंगे उपंगे हो Chapel पर कोई भी 0 आशल प्रजय कोई बलागरों मैंने 177 ša इताइव इंफिनिटी पर चैनल फोर फुर्टी इस तरह अब हमने आगा हमना प्रूमर्ण natuurs रोटीन अप्र टेहर मूंब नमब थ्री बनाते हैं 12345 12345 अफ प्रेया स्टेवल नंबर फूर इसमें क्या करते हैं जो हमारे पास दीरो उसे लाइनों से ठके वह पुए पूंट नहीं है इनमें मिनिम्म देखते हैं जैसे 50 इंफिनिटी 5 4 फ्रेंगेड़ would TV फोर्त फ्रोको म मैं भी ड़कि होओं नहीं उन एविडियर से माइनस कर मैंने च्रोप हो रहा है यह कर रहा है यहां पर क्रोस कर रहे हैशे हां पे कर रहे हैं यहां पर कर रहे हैं कर रही है क्रोस वहां पर अपने में और pazik होई तो इस तरह Hence अधो सकना होगा हुआ यह एक है यहां से इस तरह इस दॉपर नहीं है तो यहां पर इस क्रोस नहीं है तो यह हमारे पास one हो जाएगा अब यहां पर दका हूँवा है तो ठका होगा है तो धका कंडिसन दो हमने चलों का पर शुनित को रहेगा तो ष्रामर्सным का दिया मैस फिड 尬न का यहाँ सिर्फ डिका हुत हुआ है कटके हो नहीं तो यह को जाएगा हमारे पास Zero यह मारत सिंफूर रहेगा फोर्टीन अब इसमें देखते हैं ढङ्द लेकिन यहां फिर दोनौं लाइन क्रोस कर रहा है है फिर फिर फोर एड़ू मत इस संपर यह है तो फिर cz बाफि diğer biology इस में और कोई 0 नहीं तो यह 0 को गरे ने लग देंगे बाकी जो 0 इस column में हो गे इस column तो उसको कार दें ल 활ना कोई 0 नहीं है तो नहीं कारें गे इसमत्स नियुक्त है इस पूल रहा पने अपने डेल छोग इन ग्रै को नहीं ले लिया ए और इस column इस column क wyp еще 0 को जाएगी और जो उपर इस कोल में जोब जीरो hơn और境 नहीं काटी अब हम क्टाइगा इसे थो यहां पर देखते हैं इसमे यह होगती जीरो है यह हो जाएगा और फैर यहां पर इस को appeals Environment नहीं तो समस्वरों चुरूम heала पॉलम कि अंट्र नहीं कटाए हैं क्योंकि इस में Zeroạo प। हमारी पास टिक हो चुकिंप है, अब इसमें देखते हैं तो इसमें हम यह जी है, इसमें Entry कर देंगे, अगर इस रोओं में कोई Zero होँजी तो हम कारण देते, अब friends यह जेसे है, आगे में हम Чeck करें हैं हम हुआ थो इस कंडिशन हमारे पास यह थो टेवल है और टेवल है सु मैं टेवल थरी एज आप टिमल और ऑप्टिमल बैल्यू अप्टिमल बैल्यू क्या है फैसे हुमारे पास यह आई है c14 एक्वल टू सीवन फूर एंड सेकंड आया अपने पास सीव टू थ्री और थरड़ा आया अपने पास सी थ्री टू या सीव फूर बन और सीव फाइब बन अब फ्रेंस अप्टिमल बैल्यू नकालते हैं यह दो अप्टिमल पॉंट हो गए अपने पास ओप्टिमल बैल्यू वो नकालने के लिए हमें क्या सीवन फूर क्या अपने पास फिर सीवन फूर यहां से देखना है हमें C14 10 यहां से देख सकते हूं यहां पर भी यह सारी एंट्री है मारे पास तो C14 क्या आपने पास यह राज C14 10 तो यह हो गया यह तो 10 हो गया प्लस C23 क्या आपने पास C23 5 तो इस कंडिशन में आपने पास C32 तो C32 देखते हैं तो इस कंडिशन में आ जाएगा यहां पर हमारे पास C325 तो C325 अगले आपने C41 तो C41 दो देखते हैं तो C41 हो जाएगा एमारे पास 10 है तो है 10 है प्लस अब देखते हैं यहां पर जो लैस्ट है C45 Third तो C55 है यह यहां पने जीरो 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 लेके चलें क्योंकि हमारे पास हमने यहां पर इसको dolphin इसको हमने बाई mistake जीरो माझनने सब लिए इसको तो यहां पर जीरो कर देते हैं तो इस प्रोडम में स 5 5 से घाए गा हमने पास जीरो यह आ गया इस इस condition में जो अप्टिमल वैल्य तो 15 15 प्लस 15 योगे 30 जो फिर ऑप्टिमल वेल्यू होगे 30 योगे हमार पास यह आंसर है थेंक्यू फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चनल में स्वागत है हमने जो प्रानी बीडियों पढ़ाता वो था न्यूट्रन ग्रिवरी फॉर्मूला फूर्वर्ड इंट्रपोलिशन और इसमें में पढ़ना है वह पढ़ना है न्यूट्रन ग्रिवरी फॉर्मूला फूर्वर्ड इंट्रपोलिशन यह पढ़ना है फ्रेंड्स यह फॉर्मूला होता है क्या है एक्स ब्राबर एफ ए प्लस नह प्लस ए नीबला, F I plus N, upon H plus, X minus I plus N, X minus I plus, I plus N, नीबला, F I plus N, upon 2 factorial, H square, plus, चलते हुए, friends, यह चलेगा आपने पास, X minus A plus N, से चलते हुए, यह जाएगा, X minus A plus H तक, यह सारी टर्म से माइनस हो जाएगे, यह जाएगे, और लाइस्ट में आएगा, नेबला, N, F A plus N, H upon N factorial, H की पावर N, यह सो करना है, friends, हमें, तो यह सो करने के लिए, हमें सबसे पहले क्या करना होगा, सो प्रूफ, प्रूफ करते हम कि हमारे पास जो हमने यह फॉर्मूला है, यह सही है, यह मानने के लिए, friends, let Y equal to F X is a function, where, where, F X equal to A, A plus H, A plus 2H, dot dot, A plus N, H, यह हैं, तो हमारे पास जो F X दिया हुआ है, यह जो interval है, वो equal है, तो F X जो आ रहा है, वो आ रहा है, हमारे पास F A, F A plus H, F A plus 2H, dot dot F A plus N, respectively, यह हमारे पास reference value है, हमारे पास, अब friends हमने फंक्सन मानना है, जहाँ पर फंक्सन है, उसको हम इस तरहीं define कर रहे है, A0 plus A1, X minus A plus NH, plus A2, X minus A plus NH, and cross multiply हो रहा है, साथ में, X minus A plus N minus 1, A plus N minus 1, H यह हो गया, प्लस चलते हुए हमारे पास फंक्सन, लाश्ट कर, लाश्ट पते हैं, यह N, X minus A plus NH, X minus A plus N minus 1, H, यह इस तरह से हैं, और लाश्ट कर पते हैं, जो है हमने पास, X minus A plus H, यह फिर से हमने लाश्ट कर पते हैं, जहाँ पर हमने वेर, A0, A1, A2 dot dot dot, A N are constant, हमने फ्रेंस फंक्सन को इस तरही डिफाइन कर लिया, और यहाँ पर हमने मान लेगे, A0, A1, A2 dot dot, size of A N है, हमने पास constant हैं, अब फ्रेंस, F, V put, X equal to A plus NH, हम X equal to A plus NH put करें, तो हमने पास क्या जाएगा, X equal to A plus NH put करें, तो F, A plus NH equal to, यहाँ पर यह जिरो, फ्रेंस यह टर्म होगी, A plus NH पर जिरो हो जाएगे, यह तर्म होगी, यह यहाँ पर यह जिरो हो जाएगे, इस तरह side term 0 हो जाएगे, तो A0 equal to होगा है, A plus NH, यह equation number first दे देते हैं, उसको, अब second देते हैं, second F, V put, X equal to A plus N minus 1H, अगर X equal to A plus N minus 1H put कर रहाएगे, friends हम, तो इस condition में हमने पास क्या होगा, यह Fx जाएगा, तो यह हो जाएगा, F, A plus N minus 1H equal to, A0 रहेगा हमेरे पास, क्योंकि वो constantus, वो कोई X, कोई effect नहीं कर रहा है, तो A1, यहाँ पर हमने put क्या, हमने क्या put क्या है, A1, और यहाँ पर X equal to A plus N minus 1H put क्या है, तो इस condition फिर्स यह से तो यह कट जाएगा, और NH का अंदर multiply होगा, तो यह यहाँ पर भी NH आएगा, तो वो कट जाएगा, यह Ns कट जाएगा, यह माइनस का साइगा, यहाँ तो रह जाएगा अंदर उल्ली minus H, minus H निकालना है, तो A1 की बीजिको निकालना है, तो A1 की बीजिश से लिए इस टर्म को उदना रहाएगा, तो यह कर रहा है, इस टर्म को इदर ले जाएगा, तो minus H हो जाएगा, यह लगा, a and h equal to, यह 0 क्या हमर पास है, यह 0 equal to f a plus n h, f a plus n h minus, अब यह इदर आया, तो यह minus होगा, यह होगा, f a plus n minus 1 h, यह होगा फ्रेंच, तो हमर पास यह वराबर होगा, f a plus n h minus f a plus n minus 1 h upon h, तो इसको लिख सकते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, नेवला f a plus n h upon h लिख सकते हैं, यह होगा हमर पास फ्रेंच, यह value तो a1 की value है, यह बन की value है, बान पास आच चुके, नेवला a plus n h upon h, अब similarly, f b foot, x equal to, जो अगली term में हमें a2 निकालना है, तो a2 के लिए हमें क्या करना होगा, हमें a2 निकालना है, तो हमें a3 में a3 से आगे बाली term को 0 करना है, तो x बराबर a plus n minus 2 h put करेंगे, तो फिर बागी साथ यह term हमरे पास 0 हो जाएंगे, यह 2 बाली term बच जाएंगे, a1 बच जाएंगे, a0 बच जाएंगे और यह बच जाएंगा, तो उस condition में आमरे पास इसी तरह solve करके, इसी तरह solve करना है में तो a2 बराबर आजाएगा मारे पास, नेबला square fa plus n h upon h square 2 factorial, इसी तरह यह 3 के लिए solve करेंगे, तो यह 3 बराबर आएगा मारे पास, नेबला square fa plus n h, तो नेबला q, h q and 3 factorial, यह आजाएगा, यह फिर्ट से आप पराणी वीडियो में जो हमने समझाया था, उसमें भी आप देख सकते हैं, आपने वह आपे del के लिए हमें निकाल के बताया था, यह 2 भी निकाला था, यह 3 भी निकाला था, यह हमने सीधे लिख दिया है, क्योंकि हम पहले वह दिखा चुके हैं, इस तरह फिर्ट से जो यह n आएगा, वो आएगा हमारे पास, नेवला N, F A फिलस NH, अपोन, H N, अन फैक्टोरियल, यह आ जाएगा इस तरह से, अफरेश यह value जो A1, A2, A3 की value हम इसमें put कर देंगे, यह function में put कर देंगे, function जो हमने माना है, क्या माना है, हमने function, यहाँ पर माना है, F A 0, A1, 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 A2, A3, इसमें put कर देंगे, तो इस condition में जो हमारे पास फोर्मूला था, वो इस तरह से जाएगा, फिर से यहाँ पर हम बहरे फूट कर रहे हैं, तो यह आ जाएगा हमारे पास, Fx एकल तो, F A plus NH, plus X minus A plus NH, del F A plus NH, upon H, प्लस, X minus A plus NH, plus X minus A plus N minus 1, H, dot multiply यह, फिर मल्टिप्लाइए, del square, F A plus NH, upon H square factorial 2, यह आ जाएगा, फिर इस तरह चलता हुगा, यह आ जाएगा, लाक्ष्ट की टर्म जोगी हमारे पास, X minus A plus NH, X minus A plus N minus 1, H, और यह multiply चलते हुगा, यह आ जाएगा, लाक्ष्ट मल्टिप्लाइए, X minus A plus H, यह कुश्टिक बंद, नेवला, सुरी नेवला है, फ्रेंस, यहाप में डेल गोलता हुगा, नेवला है, नेवला N, F, A plus NH upon N factorial, H की पावर N, यह आ जाएगा, फ्रेंस, अफ्रेंस, इसको, यह जो फॉर्मूला है, यह हमारे पास, न्यूटन, ग्रेगोरी फॉर्मूला है, यह पास, लेकिन हम जो फ्रेंस, फॉर्मूला यूज करते हैं, इसके लिए हम इसमें यूज नहीं करते हैं, उसके लिए हम एक्स पराबर कोई A plus NH मानते हैं, तो एक्स पराबर A plus NH put कर दें, यहां पर, तो हमरे पास फॉर्मूला हो जाएगा, A plus n by dawn करते हैं, यह किया है जाह पर हमसरे पहले हम पूछए होई hack a plus NH diet करते होगा तो यह हो जाएगा, x पराबर A plus NH put करना हैं, में है प्लस एने प्लस एच यू यह तो अपने लाइश्ट वाप पद होगा और एच यू यहां दिखाएगा तो पद हम कौन से निकाल रहे हैं उसके तो यह हो जाएगा हमारे पास अगर यह वेल पूट करें तो यह हो जाएगा एफ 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 इसे तर यह चलते हो, u, u plus 1, अगले जो तर्म होगी, u, u plus 1 अपन 2 factorial, नेवला स्क्वार, f, a plus, n, h, plus, चलते हो, जो लाश्टी तर्म होगी, फ्रेस होगी, हमारे पास, u, u plus 1, dot dot, u plus, n minus 1, अपन, n factorial, नेवला, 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 n, f, a plus, n, h, यह हो जाएगे, फ्रेंट्स, जो इस तरह से हम इस फॉर्मूले के यूज़ करके हम, जो बहरी वह हमारे पास, दिव, निकाले के लिए दिव होती हम, सॉल्व करते हों, अब फ्रेंट्स हमारे पास दिया हुआ है, गिव एक्स दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है हमारे पास, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और उन पर fx दिया हुआ है, 1 दिया हुआ, 8 दिया हुआ, 9 दिया हुआ, 64 दिया है, 125 दिया हुआ, 216 दिया हुआ, 343 दिया हुआ, है 512 दी हुई है यह दी हुई है और फिर इस हमारे पास जो पूछी है फाइंड कि एफ एफ 7.5 यह एक्स पर 7.5 पर हमें लिकालनी है यह हमारे पास पूछा है तो फिर इस कंडिशन में सबसे पहले टेबल इसको सॉल्ब करने के लिए क्या करेंगे जो यह एक्स की बहले है यह लगवागा है आज पास है इसके तो हमें इसमें फॉर्वर्ड की वजाए बैकवर्ड लगा ना फाइदा मन रहेगा तो एफ ए पिलस एनस क्या है अपने पास एपने पास एंड जहां पर यह बराबर क्या है वन है एच पराबर क्या है वन एंड एच पराबर क्या है एच पराबर क्या फ्रेंस जो पर धमार पास पूछा हूआ है वह अपने पास 7.5 एक्स पराबर 7.5 तो यहां पर लिख रहेते हैं a plus n h plus n h plus h u equal to 7.5 तो a plus n h तो अपने पास 8 हो गया और यानि कि h u equal to 7.5 minus 8 या u equal to 7.5 तो h की value अपने पास h की value क्या है एक फ्रेंस 1 तो 1 से divide करेंगे तो यह हो जाएगा यह बाइगा यह होजाएगा minus 0.5 यह वर फ्रेंट्स यह value आ चुक है हमारे पास अब हम एक टेबल निकालते हैं जो कि backward बैकवर्ड डिफ्रेंस टेबल होगी फिर्स बैकवर्ड डिफ्रेंस टेबल होगी फिर्स बैकवर्ड डिफ्रेंस टेबल होगी फिर्स बैकवर्ड डिफ्रेंस टेबल कोई भी इफेक्ट नहीं होता है सेम टेबल होती है तो यहां पर होंगे हमारे पास एक्स की वैल्यू इस वान पर वन थी यहान एट थी यहान 27 डिये 64 डिये 125 216 343512 यह भी हुमार पास डिये फ्रेंड है अब हमें निकालना है सबसे परें नेवला एफेक्स निकालने के लिए इस मैं से इसको घटा देना है मैनिस कर देना है तो यह हो जाएगा सेबिन इसमाइस किया तो ट्विन्टीवन इसमेंसिस्वं मैंस गया तो यह जाबास इंचेवन इसमेंसे इसका इएक c00 तर उप्श अप मशस्वं तो यहाँ जाएगा 12 अगला 18 इसमें से इसको क्या तो हो जाएगा पर 24 फिर 30 36 42 अब हम नेवला क्यू निकालना है नेवला क्यू एफेक्स वराबर वह जाएगा इसमें से इसको माइनस करते जाना तो यह 6 सभी 6 हो जाएगा पर इसमें निकालने क्या आगे जो निकालेंगे अगर डेवलपफ़ एफेक्स निकालना तो वह सब 00 आजाते हैं क्योंकि इसमें से माइनस करते हैं आगे निकालने कोई ज़रूत नहीं है अब हमें फॉर्मूला लगाना है फॉर्मूला क्या है हमारे पास फॉर्मैंट cz अप्राइ बूर्म प्राइड बुमूला क्या Whoops और रश्ग 你ित ल怖्ट उप्राइड निकालने काट्ड य्ग तिक वहां पर इसमिले इसमेंट दिक क्या प्राइडsembा क्यालन टें जोगं तोस्त दिक आगे निकालिवला स्कंड उप्रे इसमिलेक्ड नेवला q f a plus n h upon 3 factorial hq आगे फिर आगी टर्म हमें लिखने की जड़ात नहीं क्यों कि आगी टर्म जो हो रहे हैं हमारे पास 0 हो जाएंगे तो यह फॉर्मूलर रहा है इसके लिए हमारे पास तो हमारे निकालना है f 7.5 यह a plus n h plus h equal to 7.5 था तो यह निकालने के लिए f a plus n h यह अब यहां पर u की बहुती minus 0.5 and 2 और नेवला f a plus n h यानिक यह नेवला 8 पराबर के आपने पास 169 169 प्लस यह हो गया इस तरह से यहां पर minus 0.5 यहां पर u and u plus 1 तो यह 0.5 हो जाएगा और नेवला इसकोर f a plus n h यानिक 42 अपन फेक्टोरियल 2 इस तरह अगली टर्म आएगी वो आजाएगे हमारे पास u u plus 1 यह तो minus 0.5 यह हो जाएगे 0.5 and u plus 2 यह हो जाए 1.5 अपन फेक्टोरियल 3 और न्टू 6 यह हो जाएगा del q f a plus n h यह वेल्यों हमारे पास यह आगई अपर इसको solve करते तो यह तो आजाए 512 प्लस यह माइनस के आएगा माइनस 84.5 माइनस 5.25 माइनस 0.375 जो कि फ्रेंड्स अपने पास लगबागा जाएगा 421.875 इसके उक्वला जाएगा जो कि मारे पास solution है अलो फ्रेंड्स आपका हमारे चनल में स्वागता है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हमारे पास forward difference interpolation यह अग्रांतर इंटर्वाेशन फ्रेंड्स फ्रेंड्स फ्रफ्रेंड्स इंटर्प्रवेशन क्या होता है हमारे पास कोई FX होता है और हम पढ़ने पढ़ने पर समान इंतरा अलो के लिए पढ़नेंगे 4 4 एक्वल इंटर्वल फोर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व आप वे नुटन फर्मूला पूर फर्वर्वर्ट इंटर्पलिशन फर्मूला इंटर्पलेशन यह क्या होता है यह होता है हमारे पास कि प्ई एन एक्स यह निए हमारे पास कोई एक फंक्शन होगा जो कि आप इंट इंडिग्री में प्रंक्शन घाल एक तरा उसको फ पॉस्ट कर सकते हैं एफ एक्सकुल टू fa plus del fa upon h x minus a plus del square fa upon 2 factorial h square x minus a x minus a h plus del q fa upon 3 factorial hq x minus a x minus a minus h x minus a minus 2 h plus dot dot अब चलता हूँआ फ्रेंस लाइस्टर मोगी वो होगी हमारे पास del n fa upon n factorial h k power n यह होगा x minus a x minus a minus h और यह multiply चलता हूँआ है होगा हमारे पास x minus h sorry x minus n minus 1 x minus n minus 1 h and minus a यहनी की स्कोर इसको मिस्तरी लिख सकते हैं फ्रेंस यह होगा mma1 x h है और यह को इसको ऐसको और खपंद मतलब यह और इसको स्धियर tra Australis अब फैस्म कैसे निक यह पढ़ते हैं इसको निकालने के लिए फैस dl प्रूफ करते हो फैस को प्रूफ करते हम यह होता है यह प्रूफ करेंगे let y equal to fx is a function which value on x equal to a a plus h a plus 2s dot dot a plus n h जो fx है अपने पास है अपने पास f a f a plus h f a plus 2s चलते हुए f a plus n h और साथ में बनी माना जो fx है fx is a function of order n यह माना फ्रेंट से तो fx किस तरह fx है यह pnx इसको pnx भी बोल सकते हैं fx भी बोल सकते हैं इसको क्या सो कर सकते हैं a0 plus a1 x minus a plus a2 x minus a x minus a minus h plus चलते हुए यह आपने पास a3 लिखे तो यह आ रहा है 2h sorry dot a dot dot चलते हुए यह plus प्रेंट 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 यह plus चलते हुए यह अपने पास आ जागगे यह n बार multiply है इसका तो यह x to power highest जो होगी वह n होगी यह n x to power n जो होगा वो हमार last पर होगा तो हम कर सकते हैं जो यह polynomial है यह इसकी जो order है इस function का यह so pnx is a function यह function यह polynomial दोनों बोल सकते हैं polynomial of order n यह बोल सकते हैं फिर सब और साथ ही फिरेंट्स यहां पर जो यह 0 है इस जीरो यह बन डॉर्ट डॉर्ट यह एन तक चल रहे हैं हमारे पास यह आइन आड़ दी constant constant and हम जो एजिरो यह बन यह एन को इस तरह से चूज करते हैं पी एन ए ब्रावर हमारे पास एफ ए हूँ प्लस एच एकुल टू एफ एफ ए प्लस एच हो प्रस चलते हो यह पी जो फ्ल्स एफ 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 प्लस एफ एफ यह इस तरह से हम चूज करते हैं इनको अब फ्रावर स्क्राइट जाएगा एक्स ब्रावर एक्स ब्रावर एकृट करें इस question में एक्सफ ब्रावर a हमार पास रजाएगा p.n.a equal to p.n.a highlight और प्रेक्ष बादा प्रेक्षिअब सभेँminute 7 Że Supreme जेघंगे यहे पर 0 होसिजाएगा यह 0 होसिजाएगा 7 एच जाताएगा अब इस तरह P N A plus H निकालने तो यह आजाएगा महर पास यह पूट करने पर महर पास A 0 तो रहेगा और यहां पर अगर हम A plus H पूट करेंगे X प्राव A plus H तो इस कंडिशन में महर पास क्या जाएगा A 1 X तो हमें A plus H पूट करना तो A plus H minus A तो यह हो जाएगा हम्हारे पास A 0 बच गया A 1 plus A 1 H. यह हो गयी चुमक्ष एको और है यह प्लस a सब्सक्राइब स्ब्सक्राइबुल सब्सक्राइब सकते हैं यह क्या हमार पास पी यह प्लस एच इसको लिखते हैं प्यक्ते एफुल प्लस H एक्वल टू A0 प्लस A1 H प्लस A0 क्या है F A F A plus H एक्वल टू F A plus A1 H यहाँ से हम A1 बराबर क्या लिख सकते है A1 बराबर हमार पास अजाएगा F A plus H minus F A upon H यहाँ इसको लिख सकते है डैल F A upon H, तो A1 ब keyboard क्या होगा, फ्रेंच मेरे पास A1 ब Subscribe mau बबर होगा Dale F A upon H, अब फ्रेंच हम F A plus 2H पे देखते हैं, जाब A plus 2H पे Buffalo by Acter Can , एक्वार्व एक्वार एक्वार क्या है तो A plus 2H equal to A0 रहेगा, प्रेंच यहां पर ऐक्वारेका था एक्वार्व। ay से तो यहकट जाएगा और तू एच रह तो एच प्लस यहां पर पूट करेंगे तो यहां पर यहां पर आएगा यहां से हमारे पास आएगा एच तो 2 प्लस ट्रावर क्या होता है पी अलएंंट वर्यावर और अप ब्लस होगा उपकोल टूए जीरो प्लस एवन हुँसaste अप टू इस स्क्क्वाह्र क्या है दू तो फ्र सियरा अब क्या होगा मारब यह पास एप फ्लस टू एड्ड यह अगया है लां निकाल रहे हैं तो f a plus 2h तो इदर ही है उसी साइड में मतलब हमने बागी टर्म को इदर ले जा रहे हैं तो यह होगा f a plus 2h माइनस यह 0 की वेलू क्या आपने पास f a और f a1 plus 2h की वेलू क्या जो हमने यहां पर निकाली थी यह बन यह बन की वेलू काली थी वह थी डेल f a upon h यह इसको लिख सकते हैं f a plus h minus f a तो यह वोजाएगा हमारे पास माइनस f a plus h minus f a यह f a plus h minus f a upon h यह a minus f a higher है और साथ में इसमें multiply हो रहा है हमारे पास 2h का तो यह 2h का multiply हो गहां इसमें कि अब यह 2 बरावर में निकालना तो यह हो जाएगा मारे पास लिख यह 2H स्कूरे को यहीप रख रहे हैं इस टुई प्लस टूएज माइनस यह हो जाएगा एप एब लेक्ट करें कि हैं तो यहाप देख सकते हैं अंद्र मुल्टिप्लाइग कर दें मुल्टिप्लाइग करने पर H से हच कट जाएगा तो यह हो जाएगा F A माइनस F A माइनस यह हो जाएगा F A प्लस H 2 माइनस 2 F A माइनस और माइनस के मुल्टिप्लाइग कर प्लस हो जाएगा तो यह हो जाएगा F A प्लस 2 H माइनस 2 F A प्लस H और यह F A हमने यह X चा लिग दिया यह नहीं हमारे पास तो यह माइनस F A और 2 F A तो प्लस F A रह गया इसको क्या लेख सकते हैं फ्रस इसको लेख सकते हैं डेल स्क्वार एफ ए या इसको यह भी कह सकते हैं इसको क्या लेख सकते हैं इसको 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 लेख सकते हैं इसको इसको लेख सकते हैं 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 f upon 2H square यह इसको जो एक्सक्राइब स्क्राइब एक्सक्राइब अपॉन 2 फैक्टोरियल है इस्टार फ्रेट्स हम एक्प्लस 3S निकालें फ्रेफ प्लस 3S है नहीं कि हम निकाल रहे हैं यह बराबर श्री मअवर एक्स नावर एक प्लस 3S पुट्ट कर ने पर यह में है ये यह टर्म बचैनंगी चर्ब तो आस-दीन तक-बचैन घानुकर पासonder 3H A2 plus 3H dot 2H dot H यहां प्रेश 3H dot 2H और बचेगा यहां पर 3H dot 2H dot H और A3 यह बचेगा हमारे पास अब इसको हम क्या लिख सकते हैं A0 यह तो A0 है plus 3H A1 plus 6H square A2 plus 6H cube A3 अब फिर समय A3 की value नकालनी है तो A3 की value नकालने के लिए मैं क्या करना होगा इस तर्म को एक तर्ब परकना है और बागी तर्म को इदर ले आना और तो 6H cube A3 equal to अजाएगा हमारे पास F A plus 3H minus A0 minus 3H A1 minus 6H square A2 यह आजाएगा हमारे पास अफिर यहां से हम A1 A2 की value रख सकते हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास F A plus 3H minus A0 की value उपने पास यह F A है ही minus 3H और A1 की value क्या है हमारे पास A1 की value यह यहां से लगनी है हमारे यह माइनस A plus H minus F A upon H तो यह जाएगा माइनस F A plus H minus F A upon H minus 6H square sorry 6H square A2 की value हम यहां से पूट करेंगे A2 की value पूट करने हम यहां से पूट कर सकते हम अगर यह यह 2H square A2 ब्राबर यह था तो A2 ब्राबर क्या जाएगा यहां पर divide हो जाएगा तो यह जाएगा F A plus 2H minus 2F A plus H plus F A upon 2H square यह बच जाएगा अपर यह बच गया है तो हम देखते हैं अंदर multiply कर दें तो यह हो जाएगा मारे पास F A plus 3H minus F A minus 3H कर जाएगा तो यह हो जाएगा minus 3F A plus H plus 3 इसका अंदर multiply हो जाएगा 3F A इस तरह यहां पर multiply करेंगा तो यह हो जाएगा minus 3H square जाएगा 2 से 3 रह जाएगा तो यह 3 F A plus 2H 2H यह हो जाएगा मारे पास माइनस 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 multiply हो प्लस हो जाएगा प्लस और यहां से 2 से 3 बजगे लिगने 6 हो जाएगा 6 F A plus H माइनस यहां के अंदर multiply हो तो माइनस 3 F A फर इसको solve करते हैं तो यह जाएगा हमारे पास F A plus 3H अब हम A plus 2H देखते हैं फिर्स तो यह हमारे पास A plus 2H यहां पर है और कहीं नहीं है तो यह माइनस 3 F A plus 2H अब F A plus H देखते हैं फरस F A plus H यह दा माइनस 3 F A plus H और 6 F A plus H तो यह हुए 3 F A plus H और F A देखते हैं तो यह मैनस 3 F A minus F A और 3 F A तो यह 3 F A छला जा जाएगा यह माइनस F A बच गया है तो फ़र से आ गया हमारे पास इसको क्या लग सकते हैं e3-3e2-3e-1fa तो यह हो जाएगा e-1 का dell-3 fa तो यह हो गया हमारे पास है can be dedicated say शिक्स सी एक्प्विए ए फ़ेटा का फिर्पिब ड में आ गया तो हुआ हमारे पास यह तीपूरिल्द में सखने और इस व्यगिए प्रिफा कर फंब्र क्यों कि और फॉर एपन थ्री फैक्टूरियल है एच क्यू यह आगया हमारे पास अब फिर जब हमारे पास यह आ चुका है तो अब इसी टर्म से आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं यह फूर निकालेंगे इसी तरह से तो यह फूर ब्राबर हुआ जाएगा अपने पास यह पास डेल 4 एफ एप ओन फूर फैक्टॉरियल हुआ एच क्यू और इसी तरह से एए्ड जो आ जाएगा वह आजाएगा आपने पास डेल N F upon N factorial SQ अफिर इस हमारे पास A1 A2 A3 सभी की वेल्व आ चुकी है अब यह सारी वेल्व हमारे पास जब आ चुकी है तो हम क्या कर सकते हैं यहां से अगर A1 A2 A3 वेल्व अब इस equation ने पूट करनी है मुझे हमने माना था Y equal to यह माना था मैं PNX equal to माना था मैंने A0 plus A1 X minus A plus A2 X minus A अब इसमें पूट करनी है तो यहां जाएगा हमारे पास PNX equal to सारी वेल्व पूट करने A0 बराबर कहता F A plus A1 बराबर कहता अपने पास एबन जो निकालाता वो था डेल F A upon H तो यह हो जाए यह आपने पास डेल F A upon H जो पर लेमने निकालाता तो यह हो जाएगा डेल F A upon H और X minus A अब यहां पर इसी equation में यह तो की वेल्व पूट करते हैं तो यह तो की वेल्व क्या थी हमारे पास वो थी यह तो की वेल्व थी यह तो यह टेल Q E 3 की वेल्व पूट करते हों तो वो जाएगा हमारे पास Del Q F A upon H square upon three factorial HQ upon three factorial X minus a X minus a minus H X minus a minus two H plus dot dot चलते हो है अब हम्में N की वेल्व पूट करते हो और X-A यह multiply में चल रहा है X-A X-A-A-A dot dot चलते हुए X-A-N-1 times H यह होगा है फेर्ट हमारे पास जो कि हम प्रूव करना था अफ्रेर समय जो में पर जर्वत पढ़ती है इस equation में मेश मुशली जो हम solve करते हैं तो PNX यहां पर हमारे पास X जो होता कोई N वा पद होता है जहां पर हमारे पास हो एच होता है इंट्रवल होता है तो उसको निकालने के लिए यहां पर तो यहां पर x-a, जाएगा a की जगे a plus n x kट करना है हमें तो फिरस यहां पर a plus n x kट करेंगे तो h से यहां से a plus n x तो A से A कट जाएगा N H बच जाएगा तो N H से तो H कट जाएगा तो यहाँ जाएगा हमारे पास H से H कट जाएगा उस condition में जाएगा हमारे पास N प्लस इसी तरह यहाँ पूट करेंगे तो हो जाएगा N कोई टक N-1 डल स्क्वार F A अपॉन 2 फैक्टोरियल प्लस इस तरह आगले इंपूट करेंगे तो यह जाएगा N कोई टक N-1 अपॉन N-2 डल यहाँ यहाँ पे डल स्क्वार डल Q F A अपॉन 3 फैक्टोरियल प्लस चलते हुए लाइस में हो जाए बन अपॉन N फैक्टोरियल डल N F A बन खॉन से यह जाए फैक्ट से अब यह जो फोर्मूला होता है हम इस फोर्मूले से mostly questions solve करते हैं अब इसका हम इस एक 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 ग्जांपल पढ़ते हैं इस फोर्मूले किस तरह हम को स्वाव करते हैं वो ऑग्जांपल देखते हैं अब है हमारे पास प्रेट्स यए Ek PrimЗasi ये एक प्रब्लम है यूं मुला यू नूत चोन फोर्वर डिकान फोर्मुला और रोलना तो य वी भाई बाई जो व्हई यूख यूख हमारे पास है पराबर है जिन favor 0.5 है तो यह व PAUL फाइव हमें एक्स पराबर किया हमारे पास प्रेंट लिग मांट 6 इंग जए चूंड है फ्रॉफ्लम पड़ि थी प्रॉप्लेम सद्वर एक्स और प्लस एनेज तो एक्स प्लस एन इसमें पुट करते हैं तो यह हो जाएगा 3.62 एक्वल टू यह क्या दा 3.60 प्लस एन एन की जगा हम यू मान लेते हैं यू क्योंकि आज इतर बुक्स में उसको यू भी मान लेता है तो हम यू मान रहे हैं यू और हमारे पास 0.5 तो फ्रेंस यू बराबर हमारे पास निकालने के लिए यू बराबर आ जाएगा हमारे पास यह यहां से 0.5 एंटो यू यह आगा इसार यह मान इस किया तो यह आगा 0.02 तो हमारे पास यू बराबर आगा है फ्रेंस 0.4 अब यू बराबर 0.4 आ चुका है अब पहले इसको सॉर्प करने के लिए पहले फॉर्वर्ड डिफरेंस टेबल बनाते हैं तो उसके लिए क्या करना है एक की ब्यूर्व रखनी है में वाई की ब्यूर्व रखनी है और एक सी वैलू क्या है 3.60 3.65 3.70 3.75 और यह पास 36.598 38.475 यह सारी वेल्यू है हमारे पास 475 40.447 और यह लाश्ट यह अपने पास यह अबना 42.521 अब फिर यहां पर हम निकालते हैं तो यह अगली टर्म में से पिछले वाला बेल्यू गटा देते हैं तो 38-475-36.598 यह करते हैं तो यह आजाएगा 1.877 इस तर यह आजाएगा हमारे पास 40.447 में से 38.475 मैनिस करते हैं तो यह आजाएगा 1.972 इस तर यहां से इसमें से यह मैनिस करते हैं तो यह आजाएगा 2.074 अफरें डेल स्कूर य निकालते हैं डेल स्कूर य क्या करना है इसमें से मैं यह मैनिस करते हैं तो यह आजाएगा 0.095 इसमें से यह मै तो यहां जाग है जीरो पॉंट जीरो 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 सेविन अब आई टर्रों निकाल नहीं सकते हैं क्योंकि यह निकाल लिए हमने अब जो फॉर्वर्ड न्यूटन का जो फॉर्वर्ड डिफ्रेंस फॉर्मूला था क्या वो क्या था अपने पास वो मारे पास यह था P N X प्लस A H प्लस A H और F A N एन की जगे हमने यू माना हुआ तो U डेल F A प्लस U U माइनस 1 इस तरह से लिखना है तो यह हो जाएगा मारे पास फॉर्मूल लिख लेते हैं Y X यह Y A प्लस U H एक्वल टू यह आजाएगा हमारे पास Y A यह बराबर क्या हमारे पास 3.60 तो Y A प्लस U डेल Y A प्लस U U माइनस 1 डेल स्क्वार वाई ए अपउन 2 फैक्टोरियल प्लस U U माइनस 1 U माइनस 2 अपउन 3 फैक्टोरियल डेल क्यू वाई ए प्लस आगी टर्म चलती रहेंगे लिए आगी टर्म हमारे पास डेल 4 वाई निकालते हैं तो 0 हो जाएगा क्योंकि हमारे पास यहां पर 3 हमारे 4 वाई दीव ही तो हम 3 तक ही निकाल सकते हैं यह हो जाएगा तो फिरस यहां पर Y A प्लस U S अब आपर क्या था 3.62 था A प्लस U S तो Y 3.62 एक्वल टू अब Y A की वैलू क्या थी Y A की वैलू थे 36.598 यह हो जाएगा 36.598 प्लस U की वैलू क्या थी है मारे पास 0.4 U की वैलू 0.4 यह रही यहां पर तो यहां से यह हो जाएगा मारे पास 0.4 एंट 2 डेल वाई ए डेल वाई यह फर्ष्ट वाद डेल वाई यह क्या है 1.877 तो 1.877 प्लस अब यहां पर U U-1 तो 0.4 और 0.4-1 2 हो जाएगा 0.6 यह मल्टिप्लाई हो गया और तो डेल स्क्वाई यह तो यह क्या 0.095 0.095 0.095 का मल्टिप्लाई अपॉन फैक्टोरील तो 2 प्लस अगली टर्म में हो जाएगा 0.4 क्यों U U-1 हो जाएगा यह हो जाएगा यह हो जाएगा U-2 हो जाएगा 1.6 यह हो जाएगा अपॉन फैक्टोरील 3 यानिक 6 और डेल क्यों यह बरावर क्या है 0.007 अपर इसको solve करते हैं तो यहाद आएगा हमारे पास 3.62 के पर हम निकाल रहे हैं 6.598 प्लस 0.4 into 1.877 multiply किया तो यह आजाएगा 0.7508 यहाँ पर माइनस का साइन है तो माइनस का साइन हो जाएगा इसते और multiply किया तो यह हो जाएगा हमारे पास 0.0114 प्लस 0.00 0488 क्योंकि यहाँ पर 2 माइनस साइन है तो यह हो जाएगा अब फिर इसको सोब किया तो यह आजाएगा यहाँ पर इसमें calculator का भी यूज कर सकते हैं यह हो जाएगा 37.33 7 848 round off में इसको लिख सकते हैं 37.338 यहाँ के बाद 85 से बड़ा नमबर है तो 338 लिख सकते हैं यह फिर इसके solution हो गए हमारे पास